मैं निया नहीं हूँ, मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए निया नहीं हूँ, क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें, देखी रहें देखो लाज nimmt के गांगरस के वारे में पह向 पहले भी बहुत मज़बूत रही है और जो ठाणी गांगरस है जो कांगरस का वरकर है जो कांगरस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जानेशन कांगरस में है सौ साल से मेरा परवार कांगरस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कांगरस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी इसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस करोफ के साथ हूं, कहां हूं, मेरा एक ही Target होगा कि मैं Congress हूँ और Congress की सरकार तबारा हाँ, मैं Congress हूँ, सुचिंदर जी, अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मैरी बात जीत हो रहे थी कि आपसे भी PCC President रहे हैं, मेरे फादर प्रभारी भी रहती रहे हैं, All India Congress Committee के, इसलिए मेरे खून में Congress है, मेरे दिल में Congress है, मेरे दिमार में Congress है. लेकिन सुखजिंदर जी, देखिए, यहां राजस्थान में जो स्थिती है, उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी Congress के लिए बनी थी, और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे. देखे, अगर एगो छोड़ दे, तो पार्टी की बात करे, तो फिर कभी पार्टी की पीशे नहीं जाती, अगर एगो इस्ते के हैं हम, तो फिर पार्टी का नुक्सान होता है, मेरे खाल में ये अपनी एगो, अपना, जे, के मैं बड़ा हूँ, मैं चोटा हूँ, वो बाते छोड़कर कांगरस की बात करनी चाहिए, तो कांगरस कभी पीशे नहीं जाएगी, कांगरस को कभी, कांगरस का वरकर नहीं हराता, जब भी हराता है तो कांगरस को, लोग नहीं हराते, जब भी कोई हराता है तो कांगरस के लीडर ही, एक दूसरे की टांग खीच कर उसको बस वही तो इस्तिती राजस्थान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज ने हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कांगर्स के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और कांगर्स को मजबूत करेंगे ऐसी कोई बात नहीं है राजस्थान जी मुझे बात बताए कि आप जो नाम राजस्थान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं उनसे आप आपके पसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कांगर्स हैं और आज नहीं जे हमारे जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इंचार्ज थे हाँ तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिलेशन है जो और जेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आए थे उनके रमा जी हैं उनके मेसेज उनके मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सब हम रिजेश पाइलेट जी हम लोग जानते हैं कि संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल यह कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे यह यह मैं अपने अब तक के personal experience से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुग्जंदर जी यह लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं के बिना सामने वाले का कट देखें मैं मैं पार्टी का कॉंगर्स पार्टी का वर्कर दमाग से नहीं हूं मैं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूं जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूद पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कोमेंट चलानी है जा कोई घर चलाना है कोई फैमली की बात है स् कोई कुछ बोल सकता। तब आप बोलते थे में मजबूत होगी। तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे आभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज Tool में पता चैलेंगी. लेकिन वहांने सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है? ने चैलेंज मेरे को तो कोई कोई चैलेंजिनी पार्टी ने लेकिन देखिए चुकि आपके तो ब्लेड में कांग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वह नजर करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि सारी इलेकिन पोस्टों पर आर बैठ का लगाना पड़ेगा मेरी को बिस अंपड़ेगा करेंगे देखेत कि गुर्णानिक साहब की किरपा से हम करेंगे पर राजस्तान में जिस तरह के अलात हैं बहुत ज्यादा की ज़रूरत बढ़ेगी आप बिल्कुल कोई नहीं है अलात बिल्कुल ठीक है ऐसी कोई बात नहीं है पंजाब में बहुत थे तो ऐसे आते हैं अगर चैलिज को हो जाता है कोई ऐसी बात नहीं है तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे मैं मैं आऊंगा जी जो हमारे पहले परवारी रहे हैं उनसे बात कि एक कादी दिन में होगा चली सुगजंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाई लें और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बाचीत होगी अप तो इलेक्शन से मिलेंगे मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंग चली सुगजंदर जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फाजर राजस्तान में ही रही है तो हाल्या राजस्तान की कॉंग्रेस से जोड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें, देखी रहें नहीं जो प्राणी कॉंग्रस का वर्कर है क्योंकि मेरे 3rd जानेशन कॉंगरस में है सौ साल से मेरा परवार कांगरस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कांगरस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रुप के साथ हूं कहा हूं मेरा एक ही टार्गट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूं और कॉंग्रस की सरकार तबारा हूं पहले की बात है कि हम फूटर सीम से बात कर रहे हैं उन्हों ने कहा था कि नहीं आप कंगरेसी से बात कर रहे हैं हाँ बिलकुल मैंने बिलकुल मैं कॉंगर्स ही और मेरे फादर भी PCC प्रेजेंट रहे हैं मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं पॉल इंडिया कॉंगर्स कमेटी के इसलिए मेरे खून में कॉंगर्स है मेरे दिल में कॉंगर्स है मेरे दिमाज में कॉंगर्स है बूठि की बात करें तो फिर, कभी पार्टी की पीशे नी जाती अगर एग 息्म्द ते के हैं हम तो फिर, फिर पार्टी का नुक्सान होता ने अपनी accept मेरे क्याल में यह भी बाँ काउंगर्स की पात करनी चाहिए है, काउंगर्स का वरक कर नहीं हराता है। कांगरस को लोग नहीं हराते हैं जब भी कोई हराता है कांगरस के लीडर ये एक दूसरे की टांग खीच कर उसको वही तो इस्थिती राजस्थान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कांगर राजस्तान से सबसे ज़्यादा सामने रहते हैं उन से आपके पर्सनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉंगरेसी के तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए गैलोड साब जब जूट कॉंगरेस में थे तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इंचार्ज थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिली रिलेशन है तो रिज रिमा जी है उनके मेरे मज़र की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी हम लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल बिल्कुल यह कॉंगरस एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीडी जो ह हम चल रहे हैं हम कभी कॉंगरस का नुक्सान नहीं करेंगे यह एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूं तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान है यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपिरियंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुगजंदर जी यह लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले ज कि मैं पार्टी कॉ यह कॉंगरस पार्टी को चलाना चाहता हूं जो दमाग से चलाएगा वक उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सद्कार बना रहेए हैं यह मैं तो ऐससे चलूँगा ओगर कढाई की जुरवत पढ आइंगे? निक राड जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है, जा कोई घर चलाना है, कोई फैमिली की बात है, स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा. आपको तिस चली हमने खड़े होते देखा है, अमरेंदर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे. आप ने देखे, मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ, मैं सबसे बड़ा के अमरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था, जब मैंने देखा के अमरेंदर सिंग कॉंगर्स का नपसान कर रहा है, सबसे पहले मैंने उनके अगेंस्ट में मैंने उनको रिजाइन कर दिया था कि जी ल इसे जो यहां पे आने के बाद तो और भी चीज़ में पता चलेगी लेकिन लेकिन वहां से देखने में बड़ा चैलेंज क्या लगता है? उन आदमें के लिए चैलेंज होता है, जो कॉंग्रस के पदाशी ही है, उनके लिए कोई चैलेंज दी पार्टी. आपके तो ब्लड में कॉंग्रस है, आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है, तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पे पहुँच गए, कि लोग खुल कर बोल रहा है. तो आप समझाएंगे कैसे, अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है, वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे भर हैं लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है, नाम ही नहीं सामने आ रहा है. मेरे को मेने तो लगाना पड़े गा, मैरे को भी आकर तो देखना पड़े गा, करेंगे डेको वाही कुरौ करयगा, करेंगे करतार बैकर कर ऑदा करेंगे. यह पर राजस्तान में जिस तरह का अलावात हैं बहुत ज्यादा कारीपा की ज़रुदवत बढ़ेगी हैं? बिल्कुल कोई महलाद नहीं है, महलाद बिल्कुल ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, पंजाब में बहुत थे, तो ऐसे आते हैं, अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे? लिगें 2023 के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है, नहीं कोई बूरा समय है, ठीक करने के लिए तो यह नितास्तिन में ठीक हो जाता है, कोई ऐसी बात नहीं है, तो अभी जो राजस्थान में भारत जुड़ो यात्रा चल रही है, राहूल गांधी की, क्या हम यह एक्स क्या है, राजस्थान के नए प्रभारी सुखजिंदर सिंग रंधावाजी मेरे साथ फोन लाइन पर है, सुखजिंदर जी स्वागत है आपका न्यूसरेटिन एइंट राजस्थान पर, अब तो आपका राजस्थान आना जाना होता रहेगा, बदाईले सबसे पहले, त्य मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था हम तो इसके मतलब में राजस्थान के लिए नयाद नहीं हूं क्योंके मेरे ग्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंगरस से जुड़ी सारी ख़रें तो आप वैसे भी सुनी रहे हैं देख ही रहे हैं देखो राजस्थान के कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंगर्स का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मेरे में वो पार बात नहीं रहेगी कि मैं किस कुरूप के साथ हूं, कहां हूं मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं यह कांगर्सी हूं और कांगर्स की सरकार दबारा है कॉंग्रेसी सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रहे थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो उन्होंने का नहीं आपने कहा था कि नहीं आप कॉंग से मेरे लेकिन सुखजिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिती है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे तो देखिए अगर एगो शोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार जे मैं बड़ा हूं मैं चोटा हूं वो बाते हैं चोड़कर कोंग्रस की बात करनी चाईए relay बझे लोग को अठीक काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और कांगरस को मजबूत करेंगे, ऐसे कोई बात निया राजस्तान करेंगे आप जो नाम राजस्तान से सबसे जादा सामने रहते हैं उनसे आप आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कांगरसी की तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए नहीं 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 डेके गैलोड साब जब जूत कांगरस में थे तो मेरे फादर उस ताइम पीसी सी प्रेजिडेंट थे अचाहाँ हाँ मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है है और आज नहीं यह हमारे जब मेरे जो मेरे शादी में भी आए थे उनके दमा जी है, उनके मेसेज, उनके मेरे मज़र की, मेरे फादर, मुझे सबी हम, रिजेश पाइलेट जी, लोग जानते हैं कि संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल भी ये कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है ये पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं, हम कभी कॉंग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे ये एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है, जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा, क्योंकि आप किसान है मैं अपने अब तक के पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी, मैं आपसे एक सवाल सुक्जंदर जी ये लेना चाहता हूँ कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना, अजय माकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूँ और उससे पहले जो प्रभारी थे, उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं, इसलिए उनको हटाया गया अब एक नीट्रल परस्नेलिटी आई है जो दोनों को जानती है, लेकिन वो ऐसी परस्नेलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है, बिना जिचके, बिना सामने वाले का कट देखे मैं कॉंगर्स पार्टी का वर्करत दमाग से नहीं हूँ, मैं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूँ, जो दमाग से चलाएगा, वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं, जो दिल से बात करेगा, उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे, मैं तो ऐसे चलूँग लाने के लिए, चाहिए कॉर्मेंट चलानी है, जहाँ कोई घर चलाना है, कोई फैमडी की बात है, स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा. आपको तिस चली हमने खड़े होते दिखा है, अमरेंदर सिंह के खिलाफ कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे. आप के लिए सबसे बड़wang के वोलता हूं, अमरेंदर सिंह का तो ऐसी का अंगर्स को आगे लिए तर Imam के रिवाट्स का? और में राजियस्तां में मजबूत होगी. तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको आप फिलाल यहाँ पर आने के बाद और भी चीज़सी पता चलेंगी, लेकिन वहाँ से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है? उना आदमें के लिए चैलेंज उता है, जो कांग्रिस के पदाइशी ही है, उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी. आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहा है तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बने लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है पर राजस्तान में जो तरह के आलाच है बहुत ज्यादा करेगा बहुत ज़यदा करीपा की बढ़ए है अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे लेकिन दोज़ए तेईस के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय है ठीक करने के लिए तो यह नितास्तिम में ठीक हो जाता है कोई ऐसे बात नहीं है तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे जो हमारे पहले प्रभारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त है और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलिए सुगजिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बातचीत हो कि आप तो इलेक्शन से होगी हाँ मिलेंगे मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंगे चलिए कल राजु का मर्डर जाजस्थान के नए प्रभारी सुगजिंदर सिंग रंधावा जी मेरे साथ फोन लाइन पर है सुगजिंदर जी स्वागा थे आपका न्यूस 18 राजस्थान पर अब तो आपका राजस्थान आना जाना होता रहेगा बदा ही ले सब से पहले ने 21 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फाजर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंगरस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो दाजस्थान के कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कांगरस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कांगरस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस के साथ हूं, कहाँ हूँ, मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंगरसी हूँ और कॉंगरस की सरकार तबारा है, कॉंगर्सी सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रही थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो उन्होंने का नहीं आपने कहा था कि नहीं आप कॉंगर से मेरे लेकर सुखजिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिती है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे तो देखिए अगर एगो शोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार् मैं बड़ा हूँ मैं छोटा हूँ वो बाते छोड़ कर कॉंगरस की बात करनी चाहिए तो कॉंगरस कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगरस को कभी कॉंगरस का वर्कर नहीं हराता है जब भी हराता है तो कॉंगरस को लोग नहीं हराते जब भी कोई हराता है तो कॉंगरस के लीडर ही एक दूसरे की टांग खीच कर उसको बस वही तो इस्तिती राजस्थान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज ने हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कांगर्स के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलू हैं पहले से या सिर्फ एक कांगर्स के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए है नए ने ने देखे गैलोड साब जब जूद कांगर्स में थे तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे हैं मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं यह हमारे जब में 2017 की एलेक्शन हुई हम तो यह हमारे इन चार्ज थे हाँ तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिली डेशन है तो रिजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आए थे हम उनके रमा जी है उनके मेंसेज उनके मेरे मज़र की मेरे फादर मुझे सब हम पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल यह कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे यह यह एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूँ तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुक्जंदर जी यह लेना चाहता कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहे ना अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूँ और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया गया अब एक नीट्रल परसनलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परसनलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाले का कट देखें कॉंगर्स पार्टी का दमाग के नहीं हूं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूं जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टिड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उस का सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहा मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिस्प्लन लाने के लिए चाहे कोमेंट चलानी है जा कोई घर चलाना है कोई फैमली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तो इस चली हमने खड़े होते दिखा है आप अमरेंदर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं मैं पार्टी के लिए बोलता हूं मैं सबसे बड़ा कामरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था जब मैंने दे को आगे लिका जाएंगे और कांगर्स को पुछ ने गाजस्ता में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ में पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे पार्टी से अगर दूसरी पार्टी में आजए उन आदमें के लिए चैलेंज होता है जो जो कांगर्स के पदाशी हैं उनके लिए कोई चैलेंज भी पार्टी ने लेकिन देखिए चुकि कांगर्स आपके तो ब्लेड में कांगर्स है आप जानते हैं कि कई चीज़ों को प तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे भरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है देखे देखे टाइम तो लगाना पड़ेगा मे लेरबा बानानक से करतारपुर साब वहीं कोरीडर है और गुर्णानक साब की किरपा से हम पर राजस्तान में जुस तरह के रहा हैं बहुत ज्यादा क्रिपा की जबरत पढ़ेगी आप पिलकोल कोई ने कोई हलाप नहीं है ऐसी कोई बात नहीं है पंजाब में बहुत थे अगर चैलेज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी दोज़ए तरह के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय ठीक करने के लिए तो यह नितनास तरह में ठीक हो जाता है कोई ऐसे बात नहीं है तो अभी जो है और सभी से बाठ करकी एक कादी दिन में होगा चले सुक जिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बाचीत हो कि आप तो इलेक्शन से नहीं मिलेंगे हर रोज चले सुक जिंदर जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्थान की कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्रानी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जिनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंग्रस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रुप के साथ हूं कहा हूं मेरा एक ही टार्गट होगा कि मैं कॉंग्रसी भी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीते हो ती आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था कि कुछ समय पहले की बात है कि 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 क्या हम क् inefficient CM से बात कर रहे तो अनों ने कहा तहें आपने कहा थे कि नहीं आप Congress बात कर रहे हैं बिल्कुल मैं मैं बिल्कुल मैं Congress ही और मेरे फादर भी पी सिसी President रहें हैंPhар मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं मौल इंडिया Congress Committee के इसलिए मेरे मेरे खून में Congress है मेरे दिल में Congress है मेरे सुझजिंदर जी बिकिए यहां यहां राजस्थान में जो इस्थिति हैं उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे थे गेज़ीं है देखWest ूगर और अगरेजर को इगो शोड़ा दे तो पार्टी की बात करें तो फिर कभी पार्टी की में जो है पीशे नहीं जाती अगर एगोस्तिक हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में ये अपनी एगो अपना जे मैं बड़ा हूँ मैं चोटा हूँ वो बाते छोड़कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी पिरती राजस्थान में वणी होई है तो ये बड़ा चैलिंज नहीं हो जाएगा तेकिए देख्ये देख्ये ऐसी बात महीं है हम पर रहे पहले पर वारी हैं मैं उनसे भी मिनुगगा और जो लेडिया हैं उनकी मीटिंग करेंगे और पर मजबूत करेंगे ऐसी कोई बात है राजस्तान जी मुझे बहुत बताए कि आप जो नाम राजस्तान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं उन से आप आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉमरेसी के तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए नहीं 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 देखे गैलोड साब जब जूट कॉंगरस में थे तो मेरे फादर उस ताइम पीसी सी प्रेजिडेंट थे अचाहाँ हाँ मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं जब में टूट में तौजन सेमेंटीन की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इंचाहल थे तो इनके साथ मेरा बहुत फैमिली लेशन है जो रजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे उनके रमाजी है, के मेंसेज, उनके मेरे मदर की, मेरे फादर, मुझे सबी हम रजेश पाइलेट जी, लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा, बिल्कुल भी, ये कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है, ये पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं, हम कभी कॉंग्रस का नुकसान नहीं करेंगे, ये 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 हमरे इसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है, जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ, तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा, क्योंकि आप किसान है, ये मैं अपने अब तक के परसनल एक्स्पीरियंस से बता रहा हूँ, मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश, आपकी बातचीत में भी, मैं आप से एक सवाल सुकजंदर जी ये लेना चाहता हूँ, कि देखिये, इससे पहले जो दो प्रभारी रहना, अजय माकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूँ, और उससे पहले जो प्रभारी थे, उन पर या आरोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं, इसलि जो दमाग से चलाएगा, वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं, जो दिल से बात करेगा, उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं, मैं तो ऐसे चलूँगा, अगर कडाई की जुरूद पड़ेगी तो आप कडाई को भी अपनाएंगे, निक राड़, जो द हमने खड़े होते देखा है, आपमरेंदर सिंग के ख़ाप जब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे, आपने फिटे, मैं के लिए बोलता हoon, तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको एसे अभी फिलाल वहां से यहाँ पर आने के बाद तो और भी चीज़ें पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है ने चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता क्योंकि चैलेंज वह अदमी को लगता है जो निया पॉल्टक्स में हो चैलेंज उसको लगता है जो इसमें पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से अगर दूसरी पार्टी में आजाए उन आदमें के लिए चैलेंज होता है जो कॉंग्रस के पदाशी ही हैं उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहा है तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है करेंगे देखे वाई गुरौक करेगा शार्ठा करेगा पर राजस्थान में जैसे करिपा की जबस्त बढ़े हैं कोई नहीं है आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय करने के लिए तो अब जो राजस्तान में भारत जोड़ो यातरा चल रही है राहुल गांधी कि क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे जो हमारे पहले परबारी रहें उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी कादी दिन में आऊँगा चलि सुक जिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बातचीत होगी अप तो इलेक्शन सब्सक्राइब करेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंगे चली बहुत बहुत मेरे ग्रेंड फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे ग्रेंड फादर राजस्थान में ही रह तो च्छालियरा राजस्थान कांग्रेस से जुरी सारी ख़बरे तो आप वैसे भी सुनी रहें? देखी रहें? कॉंगर्स पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंगर्स है जो कॉंगर्स का वर्कर है जो कॉंगर्स की बैक पून है क्योंके मेरी थर्ड जनेशन कॉंगर्स में है सौ साल से मेरा परवार कांगरस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कांगरस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वह बात नहीं रहेगी कि मैं किस के साथ हूं, कहां हूँ, मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूँ और कॉंग्रस की सरकार तबारा हूँ कॉंग्रसी सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रही थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो उन्होंने का नहीं आपने कहा था कि नहीं आप कॉंग् से मेरे लेकर सुखजिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिती है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे तो देखिए अगर एगो शोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार् को अनुझे के मैं बढ़ा हूँ जोटा हूँ वो दाते हुड़ कर कंगरस की बात करनी चाहिए तो कंगर स कभी पीशे नहीं जायेगी कंगर beyond का सा वरकर already have Rat f 눌러 कांगरस को लोग नहीं हराते, जब भी कोई हराता है, कांगरस के लीडर ये एक दूसरे की टांग खीच कर उसको गेरिए. बस वही तो इस्थती राजस्थान में बनी होई है, तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा. देखे, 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 ऐसी बात नहीं है हम कांगर्स के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडरे हैं उनके मीटिंग करेंगे और कांगर्स को मजबूत करेंगे अशी कोई बात निया जिनल जी मुझे बात बताए क्या आप जो दो नाम राजस्तान से सबसे जादा सामने रहते हैं उनसे आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कांगर्स के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए नहीं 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 देखे गैलोड साब जब जूद कांगर्स में थे तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं यह हमारे जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इंचार्ज थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिली डेशन है उर इस पाइलेट थे तो मेरी शादी में भी आये थे उनके जमाजी है उनके मेंसेई उनके मेरे मजर की मेरे फादर मुझे सब हम दे और जैश पाइलेट जी जानते हैं के संतोक सिंगरंडावा और और जैश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिलक कॉंगर्स का नुकसान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं ये मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ मैंने दे प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया किया अब एक न्यूट्रल परसनलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परसनलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जि का उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो दिखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है जा कोई घर चलाना है कोई फैमली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तुस चली हमने खड़े होते दिखा है आप अमरेंदर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं मैं पार्टी के लिए बोलता हूं मैं सबसे तो ऐसी बार नहीं है जो दिल से कॉंगर्स के बात करेंगे कॉंगर्स को आगे लिका जाएंगे और कॉंगर्स को पुछ ने गाजस्ताम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ेंगे पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है उन आदमें के लिए चेलिज़ होता है, जो कांगरिस के पदाशी ही हैं, उनके लिए कोई चेलिज़ दी पार्टी. आपके तो ब्लेड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस स्थिदी पे पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहा है तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है देंगे ताइम तो लगाना पड़ेगा मेरे को भी देखना पड़ेगा करेंगे तुन लेडिकर करेगा करेगा मैं भी वहाँ से हूं यहां से कुर्णानिक साहर ब्थवर नहीं हैं अधरा बाबा नानिक से करतारोम हुर है और गुर्नानिक साथ की करफा से हम प्रण rachistan मे जिस तरह के हलात हैं बहुत ज़्यादा क्रिपा की ज़रुत पड़ेगी आगर चैलेजी को एक्सेट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी लेकिन दोज़ाइज के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है तो अभी जो राजस्थान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्थान आएंगे उससे जुड़ेंगे जो हमारे पहले प्रभारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलिए सुगजिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ा ही लें और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बाचीत हो कि आप तो इलेक्शन सब्सक्राइब जिलेंके मिलेंके हर रोज मिलेंके जब रहेंगे चलिए बहुत बहुत सुक्रिया कर आपका अब तेनक का अ आजास्तान के ने प्रभारी इस अद्धावाजी मेरे साथ फोन लाइन पर ने पीन अब है ने जो तो मेरे एव आदो ने कृटा अब मारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फादर राजस्तान में ही रही है तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रस से जूरी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्तान की कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जिनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कांगरस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कांगरस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस गुरुप के साथ हूँ, कहां हूँ, मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूँ और कॉंग्रस की सरकार तबारा हूँ मैं Kangresse कुझजिंदर जी अभी पसी एक rouction किमेटी है आप मैं कॉंगरसी और मेरे फार भी PCC प्रेज़ेंट रहे हैं मेरे लुट हॉन्ट कॉंगरस कमेटी के Alles हिलों के रूभी मेरे ख़्ून में कांगरस है मेरे दिल में कांगरस है मेरे लेकिन सुखजिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिति है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हाँ देखे अगर इगो छोर दे तो फिर कभी पार्टी पीशे नहीं जाती अगर एगो Bunny सिके हो तो फिर पार्टी का नुकसान होता है मेरे खाल में ये अपनी एगो अपना जे मैं बड़ा हूँ मैं चोटा हूँ वो बाते छोड़ कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वर्कर नहीं हराता जब भी हराता है तो कॉंगर्स को लोग नहीं हर और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और कांगरस को मजबूत करेंगे यह कोई बात नहीं है राजस्थान बताए क्या आप जो दो नाम राजस्थान से सबसे जादा सामने रहते हैं उनसे आप आपके पस्नल रिलेशन्स हैं पहले से यह सिर्फ एक कांगरसी के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए नहीं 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 देखे गैलोड साब जब जूट कांगरस में थे तो मेरे फादर उस ताइम पीसिसी प्रेजिडेंट थे हैं अचा हाँ हाँ जो रिजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे हूँ उनकी रुड़ मीरे मज़र की मेरे फादर मुझे सब भी हम रिजेश पाइलेट जी लोग जानतें के संतरोक सिंग्रंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल बिल्कुल ये कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है ये पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूं तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं ये मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आ उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहा है इसलिए उनको हटाया किया अब एक नीट्रल परसनलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परसनलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने व करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिस्प्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है जा आप ने देखें मैं मैं पार्टी के लिए बोलता हूं मैं सबसे बड़ा के सपोर्टर भी ता जब मैंने देखा कि मरेंदर सिंग कंगरस का निपसान कर रहा सबसे पहले मैंने उनको रिजान कर दिया था कि जी लो अपनी उठाऊ मैंनी आपका मिनिस्त कर दो तो ऐसी बार हैं जो दिल से कॉंगर्स के बात करेंगे कॉंगर्स को आगे लिका जाएंगे और कॉंगर्स को पुझने राजस्ताम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ मे लगता है यहां देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है पहली बात किसी पार्टी का दूसριं पार्टी से घूर दूसरी पार्टी में के आ जाए उन आद्मे लिए चैलेंज यह को भी पार्टी तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारे करता है वो चार साल से इंतिवारी कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे भनें लेकिन पोस्टों पर कोई आ कर कर बैठिब कर पर्राज़ साहरब देरबा बा बानानिक से कार्थास हब वहीं कोरीडर है और गुर्टनन्ग ऐसं गिर्पा से हम पुरेंगे पर राजस्तान में जुस तरह के बहुत जदा किर्पा की जरुब पड़ेगी पिल्कुल कोई बहुत नहीं है भी ओर फीक हैं तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे जो हमारे पहले प्रभारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जहांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलिए सुगजिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बातचीत हो कि आप तो इलेक्शन सब्सक्राइब कि रहां मिलेंगे मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब received जब रहेंगे आपका अपस for राजु का मर्डर जिए राजस्तान के नए प्रभारी सुखजिंदर सिंग रंधावा जी मेरे साथ फोन लाइन पर है। सुखजिंदर जी स्वागत है आपका न्यूसेटीन राजस्तान पर तेंक्यू जी हांजी। राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था। तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फाजर राजस्तान में ही रही है। तो राजस्तान शोड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें। देखो राजस्तान के कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वरकर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंके मेरी third generation Congress में है सौ साल से मेरा परवार Congress में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो Congress का Worker है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रुप के साथ हूँ कहां हूँ मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं Congress हूँ और Congress की सरकार तबारा मैं Congress हूँ सुचिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रहे थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम future CM से बात कर रहे है तो उन्होंने कहा था कि नहीं आप Congress ही से बात कर रहे है हाँ बिलकुल मैंने मैं Congress ही और मेरे फादर भी PCC President रहे है हाँ मेरे फादर परभारी भी रहती रहे है पॉल इंडिया Congress Committee के हाँ इसलिके मेरे खून में Congress है मेरे दिल में Congress है मेरे लिकान सुझिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो इस्थिती है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी Congress के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हाँ देखिए अगर एगो शोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी की जो है पीशे नहीं जाती अगर एगो इस्थिक है हम तो फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में ये अपनी एगो अपना जे मैं बड़ा हूँ मैं चोटा हूँ वो बाते छोड़कर Congress की बात करनी चाहिए तो Congress कभी पीशे नहीं जाएगी Congress को कभी Congress का वरकर नहीं हराता है जब भी हराता है थे Congress को लोग नहीं हराते जब भी कोई हराता है Congress के लीडर ये एक दूसरे की टांग खीच कर उसको गिए तो इस्तिती राजस्थान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम Congress के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और Congress को मजबूत करेंगे अच्छी कोई बात नहीं है जिन्मी जी मुझे बात बताए कि आप जो दो नाम राजस्तान से सबसे ज़्यादा सामने रहते हैं उनसे आपके पसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक Congress के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए नए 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 टेके गैलोड साब जब जूद कांगरस में थे तो मेरे फादर उस ताइम PCC प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराणा रिलेशन है और आज नहीं जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इन चाहल थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फेमिली रिलेशन है तो रिजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे उनके रिमा जी है उनके मेसेज उनके मेरे मज़र की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल भी ये कांग्रस एक परवार के रूप में चलती है ये पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कांग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे ये ये हमरे दुमार के एक ऐसा प्रभारी भी राजस्तान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान है ये मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपिरियंस से बता रहा हूँ मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बादचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुगजंदर जी ये लेना चाहता हूँ कि देखिये इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूँ और उससे पहले जो प्रभारी थे चलाना चाहता हूँ जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे ने कराड़ जो दिखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है जा कोई घर चलाना है कोई फेमली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तो इस चली हमने खड़े होते देखा है आप मरेंदर सिंग के खिलाफ जब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे करेंगे और यांँ तो आपको के लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ में पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है ने चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता क्योंकि चैलेंज वह सादमी को लगता है जो निया पॉलिटक्स में हो चै आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्तान में आज इस स्थिती पे पहुंच गए कि लोग खुल कर बोल रहा है अगर वो इंपार्शल होकर पार्टी नहीं करेगा तो वो सभी के साथ एक चैसा चरेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बहरें लेकिन पोस्टों पर कोई आ पर राजस्तान में जिस तरह के आलात हैं बहुत ज्यादा की जरूरत बढ़ेगी आप बिल्कुल ठीक हैं ऐसी कोई बात नहीं है पंजाब में बहुत थे तो ऐसे आप अगर चैलिज्ज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी लिए पूरा समय है ठीक करने के लिए तो यह नितास्ति में ठीक हो जाता है कोई ऐसी बात नहीं है तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे मैं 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 जो हमारे पहले परबारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चली सुड़ेंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बधाईल है और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी से कई बार बातचीत होगी अब तो इलेक्शन से मिलेंगे मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंगे चली सुड़ेंदर जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका कल राजु का मर्डर अल्टो राजस्थान के नए प्रभारी सुख जिंदर सिंग रंधावा जी मेरे साथ फोन लाइन पर है सुख जिंदर जी स्वागत है आपका न्यूस एटिंग राजस्थान पर तेंक्यों जी आप तो आपका राजस्थान आना जाना होता रहेगा तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नयाद नहीं हूं क्योंकि मेरे क्रेंट फाजर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्थान की कॉंग्रेस के बारे में कॉंग्रेस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रेस है जो कॉंग्रेस का वर्कर है जो कॉंग्रेस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जिनेशन कॉंग्रेस में है 100 سال سے मेरा परवार कंगरस में है पहला मेरा सबसे काम होगा के जो कंगरस का वरकर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सब ही को दिया जएगा हर लीडर, मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुने जाये गी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वह बात नहीं रहेगी कि मैं किस गुरुप के साथ हूं कहां हूं मेरा एक ही टार्गट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूं और कॉंग्रस की सरकार तबारा यहां मैं कॉंगरेसी और सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रहे थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो अन्होंने कहा नहीं आपने कहा था कि नहीं से मेरे सुखजिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिति है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंगरेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे देखे अगर एको फिर पिर की बड़ा हूं मैं चोटा हूं बातेश चोड़ कर कर क काण्भर की पीशे नहींगेगी कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वर्कर नहीं हराता जब भी हराता है कॉंगर्स को लोग नहीं हराते जब भी कोई हराता है कॉंगर्स के लीडर ये एक दूसरे की टांग खीच कर उसको वही तो इस्तिती राजस्थान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाए जो दो नाम राजस्तान से सबसे ज़्यादा सामने रहते हैं उनसे आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉंगरेसी के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए है नए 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 देखे गैलोड साब जब जूट कॉंगरेस में थे तो मेरे फादर उस टाइम पीसी सी प्रेजिडेंट थे हैं अचा हाँ हाँ तो इनके साथ भी मेरे बहुत फैमलेशन है जो गो रिजेश पायलेट थे मेरी शादी में भी आए थे उनके दमाजी है, उनके मेरे मज़र, मेरे फादर, सभी हम रिजे पाइलेट जी, लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और यह रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिलकुल बिलकुल यह कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है यह पीड़ी दर पीड़ी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे यह यह हमरे अशा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो य कहेगा कि मैं किसान हूँ तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आप से एक सवाल सुगजंद आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परसनलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाले का कट देखें कॉर्ट का वर्करत्माग से नहीं हूं मैं दिल से पाटी को चलाना चाता हूं जो दमाग से चलाएगा वो उसके वैस्ट्टड इंटरस्ट होते हैं जो दिल करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूद पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिस्प्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है जा क कोई घर चलाना है कोई फैमली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा जो तो आपको तुस्ट्रिक हमने खड़े होते देखा है आप अपरदर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ आपको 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 तो आपको अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ें पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है ने चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता क्योंकि चैलेंज वह सादमी को लगता है जो निया पॉल्टक्स में हो चैलेंज उसको लगता है जो इसमें पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से अगर दूसरी पार्टी में आजाए उन आदमें के लिए चैलेंज होता है जो कॉंग्रस के पदाशी ही हैं उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहे है जो परभारी होते है अगर वो इंपार्शल होकर पार्श्यलटी नहीं करेगा तो वो सभी के साथ एक चैसा चरेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे ब यहां से कुरुनानिक साहब 18 साल रहे हैं डेरव बबा नानिक से कर्तारपर साफ वहीं कोरीडर है और गुरुनानिक साहब की करपा से हम करेंगे तो आप राजस्तान में जस तरह के अलाथ हैं बहुत ज्यादा करिपा की ज़ुरत पढ़ेगी है कोई नहीं है अलाथ तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे मैं आउंगा जो हमारे पहले प्रभारी रहें उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त है और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलिए सुगजिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बातचीत होगी अप तो इलेक्शन सब्सक्राइन के नए प्रभारी सुगजिंदर सिंग रंधावाजी मेरे राजस्तान पर अब तो आपका राजस्तान आना जाना होता रहेगा बढ़ा ही ले सबसे पहले मेरे ग्रेंड फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंड फादर राजस्तान में ही रही है तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्तान की कॉंग्रेस के बारे में कॉंग्रेस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्रानी कॉंग्रेस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जिनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंग्रस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रुप के साथ हूं कहा हूं मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी ह पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम future CM से बात कर रहे हैं तो उन्होंने कहा था कि नहीं आप Congress से बात कर रहे हैं बिलकुल मैंने बिलकुल मैं Congress ही और मेरे फादर भी PCC President रहे हैं मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं All India Congress Committee के इसलिए मेरे खून में Congress है मेरे दिल में Congress है मेरे सुझिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिति है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी Congress के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक पीशे नहीं जाती अगर एग्वेस्ति के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में यह अपनी एगो अपना जे मैं बड़ा हूं मैं चोटा हूं वो बाते छोड़कर की बात करनी चाहिए तो Congress कभी पीशे नहीं जाएगी Congress को कभी Congress का वरकर नहीं हरा जब भी कोई हराता है ते Congress के लीडर ही एक दूसरे की टांग खीच कर उसको वही तो इस्तिती राजस्तान में बनी हुई है तो यह बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा देखे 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 जेप ऐसी बात नहीं है हम Congress के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और Congress को मुझबूत करेंगे ऐसी कोई बात नहीं है जिनर जी मुझे बहुत बताए कि आप जो नाम राजस्तान से सबसे जादा सामने रहते हैं उनसे आप आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कामरेसी के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए नहीं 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 देखे गैलोड साब जब जूट कांगरस में थे तो मेरे फादर उस टाइम पीसिसी प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराणा रिलेशन है और आज नहीं जब मैं टूट तौजन्ट सेमिंटीन की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इनचाल थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिली लेशन है जो रिजज पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे उनके रमा जी ह मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी हम लोग जानते हैं कि संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल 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 ये कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है ये पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी किसान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूं तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं ये मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में व ये आरोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहा है इसलिए उनको हटाया किया अब एक न्यूटरल परसनलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परसनलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाल मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कडाई की जुरूद पड़ेगी तो आप कडाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है जा कोई घर चलाना है कोई फेमली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा जो तुस्ट्रिक हमने खड़े होते देखा है आप अमरेंदर सिंग के खिलाफ जब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आपने देखे मैं पार्टी के लिए बोलता हूं मैं सबसे बड़ा का मरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था जब मैंने कांगर्स के बात करेंगे कांगर्स को आगे लिका जाएंगे और कांगर्स को पुछ में राजस्ताम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पे आने के बाद तो और भी चीज़े पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है ने चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता क्योंकि चैलेंज वहां सादमी को लगता है जो निया पॉल्टक्स में हो चैलेंज उसको लगता है जो इसमें पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से अगर दूसरी पार्टी में आजए, उन आदमें के लिए चैलेंज होता है, जो कॉंग्रिस के पदाइशी ही है, उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी. आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है, आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है, तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए, कि लोग खुल कर बोल रहा है तो आप समझाएंगे कैसे, अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है, वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है, नाम ही नहीं सामने आ रहा है देखें देखें टाइम तो लगाना पड़ेगा, मेरे को भी आपड़ेगा, करेंगे देखें वाई गुरू करेगा, किर्पा करेगा मैं भी वहां से हूँ, जहां से खुर्धनानिक साहब 18 साल रहे हैं, डेरभा बाबा नानिक से कर्तारपूर सहब वहीं tackारीडर है और गुर्णानिक साहब की किरपा से हम पर राजस्तान में जिस तरह के हलात हैं बहुत ज्यादा की ज़रूरत बढ़ेगी आपको कोई हलात नहीं है, हलात बिल्कुल ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, पंजाब में बहुत थे, तो ऐसे आते हैं, अगर चैलिज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी, लेकिं दोज़ए तेईस के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है, नहीं कोई पूरा समय है, ठीक करने के लिए, तो यह नहीं नहीं है, तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यातरा चल रही है, जिन में आऊँगा, चले सुखजिंदर जी, एक बार फिर आप मेरी तरफ से बधाईल है, और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए, आगे भी आपसे कई बार बातचीत होगी, अब तो इलेक्शन समय नहीं मिलेंगे, हर रोज मिलेंगे, जब रहेंगे, चले सुखजिंदर जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, कल राजु का मर्डर, और राजस्थान के नए प्रभारी सुखजिंदर सिंग, रंधावा जी मेरे साथ फोन लाइन पर है, सुखजिंदर जी, स्वागा थे आपका निउस 18 राजस्थान पर, अब तो आपका रा कि 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था, तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूँ, क्योंकि मेरे क्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है, तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी नहीं देखी रहे है राजस्थान के कंग्रेस के बारे में कंग्रेस पहले भी पहुआरी रहीrob कंग्रेस का वšकर है, जो कॉंगर्स की बैक पून है क्योंके मेरी थर्ड जिनेशन कॉंगर्स में है सौ साल से मेरा परवार कॉंगर्स में है पहला मेरा सबसे काम होगा के जो कॉंगर्स का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वह उन्सबी को दिया जाएगा मेरे लिए वह बहु है और हर आजमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मरे में वह बात नहीं रहएगी कि मैं किस क्रुफ रान कर्फ के साथ हूं, कहां हूं मेरा एक ही कि मैं कॉंगरेट होगा सिक्राइए कि मेरे बातकिते हुझे मेरे फादर पिक्राइए मेरे stocks group प्रेसेंट मैरे प्रभारी भी रहती रहे हैं पॉल इंडिया कॉंगर्स के मेटी के इसलिए मेरे खून में कॉंगर्स है, मेरे दिल में कॉंगर्स है, मेरे दिमार सुखजिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिति हैं उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंगर्स के लिए बनी थी और उसमें आप भी कि जो है पीशे नहीं जाती अगर एग्वेस्तिक हैं हम तो फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में यह अपनी एगो अपना यह के मैं बड़ा हूं मैं चोटा हूं वह बाते छोड़कर कॉंगरस की बात करनी चाहिए तो कॉंगरस कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंग देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कॉंगर्स के लिए कखे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और कॉंगर्स को मजबूत करेंगे ऐसी कोई बात नहीं है जिनल जी मुझे बात बताए कि आप जो नाम राजस्तान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं उन से आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉंगरेसी के तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए जब जूद कॉंगरेस में थे तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो ये हमारे इंचार्ज थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिली लेशन है तो रिजेश पाइलेट जो मेरी शादी में भी आय थे उनके रिजमा जी नके मेसेज नके नकी मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक सिंग्रनावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्याता बिल गुल गई ये कॉंगरस एक परवार के जाल रहे हैं हम कभी कॉंगर्स का नुकसान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूं तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपिरेंस से बता र हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर या रोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया किया अब एक न्यूट्रल परसनालिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वह ऐसी परसनालिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो व वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो की निक है अब जाड़ेगी तो इस इंटरस्ट पर सिर्ट देखा रयाहरेगी तो ऑगे लिए कर जाएंगे और का आगे इसमें राजस्तान में मजबूत होगी. तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको? ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ेंगे पता चलेंगी. लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है? ने चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता. क्योंकि चैलेंज वहां सादमी को लगता है जो निया पॉल्टक्स में हो. चैलेंज उसको लगता है जो इसमें पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से अगर दूसरी पार्टी में आ जाए उन आदमें के लिए चैलेंज होता है जो जो कॉंग्रस के पदाशी हैं उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी लेकिन देखिये चुकि कॉंग्रिस आपके तो ब्लड में कॉंग्रिस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पर पहुंच गए कि लोग खु जार ही कर रहा कि भाई सारही पोस्टर भरेएं लेकिन पोस्टों पर कोई कॉई आकर बैठी नाम ही नहीं सामने आ रह रहे हैं ल कॉieurनानर हो हमाँ मैं भी वहाँ से हूँ यहासे कुर्णानेक साब नहीं साथ रहे हैं तेरह बाबर माननेक क्रितार पूर्साभ वहीं करीडॉर है और गुर्णानेक साब की किरपा से हम करेंगे पर राजस्तान में जुस तरह का हलात हैं बहुत ज्यादा की ज़रूरत बढ़े फिल्कुल कोई हलाप नहीं है, हलाप बिल्कुल ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, पंजाब में बहुत थे, तो ऐसे आते हैं, अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे? लेकिन 2023 के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है, नहीं कोई पूरा समय है, ठीक करने के लिए तो यह नितास्तिन में ठीक हो जाता है, कोई ऐसी बात नहीं है, तो अभी जो राजस्तान में भारत जुड़ो यात्रा चल रही है, राहूल गांधी की, क्या हम यह एक्सप सुखजिंदर जी, एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाई ही लें और बहुत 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 शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए, आगे भी आपसे कई बार बाचीत होगी, आप तो इलेक्शन से निकालने के लिए, हाई मिलेंगे, हर रोज मिलेंगे, जब रहेंग चलिए सुखजिंदर जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था, तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूँ, क्योंकि मेरे क्रेंट फाजर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें, देखी रहें देखो, राजस्थान की कॉंग्रेस के बारे में, कॉंग्रेस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्रानी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जिजनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंग्रस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रुप के साथ हूं कहा हूं मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी ह पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम future CM से बात कर रहे हैं तो उन्होंने कहा था कि नहीं आप Congress से बात कर रहे हैं बिलकुल मैंने बिलकुल मैं Congress और मेरे फादर भी PCC President रहे हैं मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं All India Congress Committee के इसलिए मेरे खून में Congress है मेरे दिल में Congress है मेरे सुझिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिति है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी Congress के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक पीशे नहीं जाती अगर एग्वेस्ति के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में यह अपनी एगो अपना जे मैं बड़ा हूं मैं चोटा हूं वो बाते छोड़कर की बात करनी चाहिए तो Congress कभी पीशे नहीं जाएगी Congress को कभी Congress का वरकर नहीं हरा जब भी कोई हराता है कांगरस के लीडर ही एक दूसरे की टांग खीच कर उसको बस वही तो इस्तिती राजस्थान में बनी हुई है तो यह बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम Congress के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूंगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और Congress को मजबूत करेंगे ऐसी कोई बात नहीं है आप जो नाम राजस्तान से सबसे ज़्यादा सामने रहते हैं उन से आपके पसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉमरेसी के तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए नहीं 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 देखे गैलोड साब जब जूट कांगरस में थे तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे अचाहाँ हाँ मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं जब में टूट में तौजन्ट सेमेंटीन की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इन चाहल थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिली लेशन है जो रजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आए थे उनके रमा मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सबी हम रजेश पाइलेट जी हम लोग जानते हैं कि संत्रोक सिंगरंदावा और रजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल यह कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंग्र करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपिरियंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बादचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुगजंदर जी यह लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले ज कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाले का कट देखें जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड जो दिखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट च चलाना है, कोई फैमडी की बात है, स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा. आपको तो इस चली हमने खड़े होते देखा है, मरेंदर सिंग के खिलाब जब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे. आपने देखे, मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ, मैं सबसे बड नहीं है, जो दिल से कॉंगर्स के बात करेंगे, कॉंगर्स को आगे लिका जाएंगे और कॉंगर्स के गाजस्ताम में मजबूत होगी. तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको? ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पे आने के बाद तो और भी चीज़ से पता चलेंगी, लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है? नहीं चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता, क्योंकि चैलेंज वह सादमी को लगता है, जो निया पॉलिक्स में हो, चैलेंज उसको लगता है, जो इसने पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से आकर दूसरी पार्टी में आजाए, उन आदमें के लिए चैलेंज होता, जो कॉंग्रिस के पदाशी ही है, उनके लिए कोई चैलेंज दी पार्टी. आपके तो ब्लेड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पे पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहा है तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है देखे देखे टाइम तो लगाना पड़ेगा मेरे को भी देखना पड़ेगा और देखना पड़ेगा करेंगे देखे वाई गुरू करेगा करेगा मैं भी वहां से हूँ यहां से कुरुनानिक साहब 18 साल रहे हैं डेरबा बाबा नानिक से करतारपुर साहब वहीं कोरीडर है और गुर्णानिक साहब की किरपा से हम पर राजस्तान में जिस तरह के अलात हैं बहुत ज्यादा की ज़रुपा की ज़रुत बढ़ेगी आपको कोई नहीं है अला बिल्कुल ठीक है ऐसी कोई बात नहीं है पंजाब में बहुत थे तो ऐसे आते हैं अगर चैलिज को एक्से हो जाता है कोई ऐसी बात नहीं है तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे मैं आऊंगा जो हमारे पहले परवारी रहे हैं उनसे बात करूंगा जो जांके चीमनिस्त हैं और सभी से बाठ करकी एक कादी दिन में आऊंगा चली सुड़ेंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बातचीत होगी अब तो इलेक्शन से जांगे हैं मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंगे चली सुड़ेंदर जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका कल राजु का मुर्डर और राजस्थान के नए प्रभारी सुखजिंदर सिंग रंधावाजी मेरे साथ फोन लाइन पर हैं सुखजिंदर जी स्वागत आपका निउस एटीन राजस्थान पर तेंक्यू जी हांजी अब तो आपका राजस्थान आना जाना होता रहेगा 21 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो दाजस्थान के कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंके मेरी थर्ड जनेशन कॉंगर्स में है सौ साल से मेरा परवार कॉंगर्स में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंगर्स का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रुप के साथ हूँ कहा हूँ मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूँ और कॉंग्रस की सरकार तबारा मैं कॉंग्रसी ह से बात कर रहे हैं तो उन्होंने का आपने कहा था कि नहीं. आप कंग्रेसी से बात कर रहेraphy आँफ कॉंगरसी और मेरे फाधर भूंगरसी प्रजिजेंट रहे हैं मेरे फाधर परभारी भी रहती रहे हैं ऑर रिंडिया कंगरस का मेटी के इसलिगे मेरे खiым में Congress है, मेरे दिल में Congress है, मेरे दिमार सुखजिंदर जी देखिए, यहां राजस्थान में जो स्थिती है, उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी Congress के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हाँ, देखे अगर एगो शोड़ दे, तो पार्टी की बात करें, तो फिर कभी पार्टी की पीशे नहीं जाती है, अगर एगोस्तिक हैं हम, तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है, मेरे खाल में यह अपनी एगो, अपना जे, मैं बड़ा हूँ, मैं चोटा हूँ, वो वरकर नहीं हराता, जब भी हराता है, कॉंगरस को, लोग नहीं हराते, जब भी कोई हराता है, कॉंगरस के लीडर ही, एक दूसरे की टांक हीच कर उसको, बस वही तो इस्तिती राजस्थान में वनी हुई है, तो यह बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा, देखे, देखे, ऐसी बात नहीं है, हम कांगर्स के लिए कठे काम करेंगे, और जो पहले परबारी हैं, मैं उनसे भी मिलूँगा, और जो लेडर हैं, उनके मीटिंग करेंगे, और कांगर्स को मजबूत करेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है. जिनल जी मुझे बात बताएं, क्या आप जो नाम राजस्तान से सबसे ज़्यादा सामने रहते हैं, उनसे आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से, या सिर्फ एक कांगर्स के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए है? तो नहीं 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 डेके, गैलोड साब जब जूद कांगर्स में थे, तो मेरे फादर उस टाइम पी से सी प्रेजिडेंट थे, मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है, और आज नहीं यह हमारे जब में टूट में टूट में टूजन सेविंटीन की एलेक्शन उनके अब्दमा जी है, उनके मेसेज, उनके मेरे मदर की, मेरे फादर, मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी, लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा। बिल्कुल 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 यह कॉंग्रस एक परवार के जिस्थान को मिला है, जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूँ, तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा, क्योंकि आप किसान हैं, यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्स्पिरेंस से बता रहा हूँ, मैंने देखा आप में वो किसानी वाला अंश, आपकी बातचीत म मैं आप से एक सवाल सुगजंदर जी यह लेना चाहता हूँ कि इससे पहले जो दो प्रभारी रहना, अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूँ, और उससे पहले जो प्रभारी थे, उन पर या आरोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहा है, इसलिए उनको हटाया किया, अब एक नीट्रल पर्सनेलिटी आई है, जो दोनों को जानती है, लेकिन वो ऐसी पर्सनेलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है, तो वो बोल भी देती है, बिना जिचके, बिना सामने वाले का कट देखे है, जो दिल से बात करेगा, उसका सभी क के लिए प्यार और सदकार बना रहे, मैं तो ऐसे चलूँगा, अगर कडाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कडाई को भी अपनाएंगे, निक राड़, जो देखे, स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए, चाहे कॉमेंट चलानी है, जा कोई घर चलाना है कोई फैमडी की बात है, स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा. आपको तुस चली हमने खड़े होते दिखा है, आप अमरेंदर सिंग के खिलाब जब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे. आप ने दिखे, मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ, मैं सबसे बड़ा का मरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था, जब मैंने देखा कि मरेंदर सिंग का नफसान करा है, सबसे पहले मैंने उनके गेंस्ट में मैंने उनको रिजाइन कर दिया था कि जी लो आपनी उठाओ, मैंनी आपका मिनिस्टर रहूंगा. तो ऐसी बात नहीं है, जो दिल से करने के बाद तो और भी चीज़ें पता चलेंगी, लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है? ने, चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता है, जो निया पॉलिटक्स में हो, चैलेंज उसको लगता है, जो इसने पहली बात किसी पार्टी का दूसर में कॉंग्रेस है, आप जानते हैं कि कई चीज़ों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है, तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पे पहुँच गए, कि लोग खुल कर बोल रहा है? जो परभारी होते हैं, अग आज़ा से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टें बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकरों कोई आपि नहीं रहां, नहीं नहीं सामने आ रहा है? देखे तेके ताइम को लगा नपड़ेगा देखना पड़ेगा, करेंगे तन comunic call है नहीं है करेंगे. पर राजस्तान में जुस तरह के अलाइत हैं बहुत जादा क्रिपा की जुरूरत पड़ेगी है फिसकोल कोई हलाइत नहीं है अलाइत ठीक है ऐसी कोई बात नहीं है पंजाम में बहुत थे अगर चैलिज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी यह जो राजस्तान में भारत जुड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे जो हमारे पहले परवारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त है और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलिए सुगजेंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाई ले और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बाचीत हो कि अप तो इलेक्शन से निकालने के लिए हैं मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंगे चलिए सुगजेंदर सिंग रंधावाजी मेरे साथ फोन लाइन पर हैं सुगजेंदर जी स्वागत है आपका न्यूस एडिन राजस्तान पर अब तो आपका राजस्तान आना जाना होता रहेगा बदा ही ले सबसे पहले थैंक्यू मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमार पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फादर राजस्तान में ही रही है तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहे हैं देखी रहे देखो राजस्तान की कॉंग्रेस के बारे में कॉंग्रेस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रेस है जो कॉंग्रेस का वरकर है जो का वरक कर रहे उस को उसका जो मिलना चाहीए जो सदकार मिलना चाहीए हम वो उन सबी को दिया जए गा हर लीडर हम मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस कुरुप के साथ हूँ, कहां हूँ, मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूँ और कॉंग्रस की सरकार तबारा हूँ मैं कॉंगर्सीजिंदर अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्डर से मेरी बात जीत हो रही थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो उन्होंने आप ने कहा था कि नहीं आप कॉंगर्सी से बात कर में जो स्थिति हैं उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे के अगर हई लेटर इगो छोड़ दे तो पार्टी की बात करें तो फिर कभी कपर की पॉर्प करनी चाहिए को काईगरस कभी Z का वर्कर नहीं हिरता, जब भी हराता है कैसी कांगर्स को लोग नहीं हराते है, जब भी कोई हराता है की कांगर्स के लीडर की टांग खिज़ कर उसको तो इस्तिती राजस्तान में बनी हुई है, तो यह बड़ा बात नहीं है राजस्तान जी मुझे बात बताए कि आप यह दो नाम राजस्तान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं उन से आप आपके पर्सनल रिलेशन्स हैं पहले से यह सिर्फ एक कॉमरेसी के तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए है नहीं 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 देखे गैलोड साब जब जूट कॉंगरस में थे तो मेरे फादर उस टाइम पीसी सी प्रेजिडेंट थे अचा हाँ हाँ मेरा इनके साथ भी बहुत पराणा रिलेशन है और आज नहीं यह हमारे जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इंचार्ज थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिलेशन है जो रिजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आए थे उनके रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल बिल्कुल यह कांग्रस एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कांग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे यह एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूँ तो इसको लोगों को बिली आपसे एक सवाल सुकजंदर जी यह लेना चाहता हूँ कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूँ और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उ जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी डिसिप्लन लाने के लिए कोमेंट चलानी है जा है कोई घर चलाना है फैमली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तिस चुछी हमने खड़े होते देखा है, आप अमरेंदर सिंग के खिलाफ कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप नहीं तेखे, मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ, मैं सबसे बड़ा के अमरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था जब मैंने देखा के अमरेंदर सिंग का नफ्सान कर रहा है, सबसे पहले मैंने उनको रिजाइन कर दिया था कि जी लो आपनी उठाओ, मैंनी आप का मिनस्त साम में मजबूत होगी. तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको? अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद और भी चीज़ेंगी, लेकिन वहां से बड़ा चैलेंज क्या लगता है? ने, चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता. क्योंकि जो इसको लगता है जो इसमें पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से अगर दूसरी पार्टी में आजाए उन आदमियों के लिए चैलेंज होता है जो जो कॉंग्रस के पदाशी ही है उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहा है तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है बैठी डेकर ताइम तो लगाना पड़ेगा मेरे को भी लगाना पड़ेगा और में बहुत थे तो ऐसे आते हैं तो अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे लेकिन 2023 के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय है ठीक करने के लिए तो यह तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे म जो हमारे पहले प्रभारी रहें उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त है और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलिए सुग जिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बधाईल है और बहुत बहुत शुक्रे अपना समय निकालने के लिए आगे भी मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंगे चलिए सुग जिंदर जी बहुत बहुत शुक्रे आपका राजु का मर्डर जी मेरे साथ फोन लाइन पर है सुग जिंदर जी स्वागा थे आपका न्यूस एटीन राजस्थान पर तेंक्यू जी हांजी अब तो आपका राजस्थान आना जाना होता रहेगा बदा ही ले सबसे पहले मेरे ग्रेंड फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे ग्रेंड फादर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी ख़बने तो आप वैसे भी सुनी रहे देखी रहे देखो राजस्थान की कॉंग्रेस के बा कॉंगर्स में है सौ साल से मेरा परवार कॉंगर्स में है पहला मेरा सबसे काम होगा के जो कॉंगर्स का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएग कि मैं मेरे में वह बात नहीं रहेगी कि मैं किज्ग मेरा एक आरीक होगा कि में कांग्रोसी हूं सुखिंदर बठेеспर्शन जी. अभी मैंने बताया कि हमारे रिपोर्टर के मैंने बात जीत हो Bellaci कि आप से एक replaced DOJ कि मीडिया ने לצैसे29 मंहींंने ने अ peng with you ICC प्रेजिएंट रहे हैं, मेरे फादर प्रभारी भी रहती रही है, पॉलिणिया कॉंगरस कमैटी के, इसलिए मेरे खून में गॉंगरस में कॉंगरस थे. लेकिन सुखजिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिति हैं उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हां देखेझ अगर एगो फ्र रीडर को यगो छोड़े फ्र वो पार्टी की बात करें तो फिर कभी पार्टी की ने जो है पीशे नियाती है अगर एगोिस्तिक हैं हम वह फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में ये अपनी एगो अपना ये मैं बड़ा हूं मैं चोटा हूं वो बाते छोड़ कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वरकर नहीं हराता है जब भी हराता है तो कॉंगर्स के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उन से भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और कांगरस को मजबूत करेंगे यह कोई बात निया है जिनमें जी मुझे बात बताए कि आप जो दो नाम राजस्तान से सबसे जादा सामने रहते हैं उन से आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से यह सिर्फ एक कांगरस के तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए नए ने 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 देखे गैलोड साब जब जूद कांगरस में थे तो मेरे फादर उस ताइम पी सिसी प्रेजेंट थे हैं अचा हाँ हाँ तो रिजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे उनके रिजमा जी हैं उनके मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिलकुल भी यह कांगरस एक प प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूँ तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान है यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरेंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बात किसी एक गुट के साथ हो रहा है इसलिए उनको हटाया किया अब एक न्यूट्रल परसनलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परसनलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाले का कट देखे मैं मैं का पार्टी का वर्करत दमाग से नहीं हूं मैं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूं जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई क जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है जहां कोई घर चलाना है कोई फैमिली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तुस चली हमने खड़े होते दिखा है आप अमरेंदर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आपने देखे मैं पार्टी के लिए बोलता हूं मैं सबसे बड़ा क्या है अमरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था जब मैंने देखा कि मरेंद के अगेंस्ट में मैंने उनको रिजाइन कर दिया था कि जी लो आपनी उठाओ मैंनी आपका मिरस्तर रहूँगा तो ऐसी बार नहीं है जो दिल से कॉंगर्स के बात करेंगे कॉंगर्स को आगे लिए कर जाएंगे और कॉंगर्स को पुछ्छ में मजबूत होगी तो आपक क्योंकि चैलेंज वसा आदमी को लगता है जो निया पॉल्टक्स में हो चैलेंज उसको लगता है जो इसमें पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से आकर दूसरी पार्टी में आ जाए उन आदमें के लिए चैलेंज होता है जो जो कॉंगरस के पदाशी हैं उनके ल तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं सामने आ रहा है देखी देखी टाइम तो लगाना पड़ेगा मेरी को भी ले भी करेगा किर्फा करेगा मैं बहां से अब बहाई बहुत ज्यादा करूद्म सयवजाब कारीडर ही तक रहा है ब्ल yay राज़ने में चुन कोई ने कृतार कोई थी क है है, ऐसी कोई बात नहीं है, पंजाब में बहुत थे, तो ऐसे आते हैं, अगर चैलेज को एक्सेट नहीं करेंगे, तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे? लिकिन दोज़ए तेईस के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है? तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, राहूल गांधी की, क्या हम ये एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे, उससे जुड़ेंगे? मैं आउंगा जी, जो हमारे पहले प्रवारी रहे हैं, उनसे बात करूँगा, जो जांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी, एक आदे दिन में आउगा. चलिए सुगजिंदर जी, एक बार फिर आप मेरी तरफ से बधाईल है और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए, आगे भी आपसे कई बार बाचीत हो कि आप तो इलेक्शन से निकालने के लिए, आप मिलेंगे, मिलेंगे, हर रोज मिलेंगे, जब रहें चलिए सुगजिंदर जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कल राजु का मर्डर राजस्थान के नए प्रभारी सुगजिंदर सिंग रंधावा जी मेरे साथ फोन लाइन पर है, सुगजिंदर जी स्वागत है आपका न्यूस 18 राजस्थान पर अब तो आपका राजस्थान आना जाना होता रहेगा, बढ़ा ही लें सबसे पहले मैं नया नहीं हूँ, मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए लिए नया नहीं हूँ, क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी ख़बरे तो आप वैसे भी सुणी रहें, देख ही रहें देखो दाजस्थान के कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है जो सतकार मिलना चाहिए, वो उन सबी को दिया जाएगा, हर लीडर, मेरे लिए वो मेरा भाई है, और हर आदमी की सुनी जाएगी, ऐसा नहीं होगा कि मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस गुरूप किस के साथ हूँ कहा हूँ मेरा एक ही ही है कि मैं Congressy हूँ और Congress की सरकार अब हूँ है कोंग्रेसी उसुजेंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मारी बात जीत हो रहे थी, कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ सामय पहले की बात है कि कि हम future CM से बात कर रहे हैं तो उन्होंने का नहीं आप ने कहा था कि नहीं आप Congress से बात कर रहे हैं हां बिल्कुल उलिध सिजी और मेरे फादर भी PCC प्रेजेंट रहे हैं मेरे फादर परभारी भी रोह और ओल इंडिया कंगर्श कमेटी के उसलिगे मेरे खून में कंगर्फ है कि मेरे दिल में कंगर्ष है मेरे दिमार्ट के सुखिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो इस्थिती है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हाँ देखे अगर इङो शोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी की जो है पीशे नी जाती अगर इग्वेस्थिक हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता इमेरे कहाल में यह अपनी इगो अपना जिए के मैं बड़ा हूँ, मैं छोटा हूँ, वो बातें छोड़कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए, तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी, कॉंगर्स को कभी, कॉंगर्स का वरकर नहीं हराता है, जब भी हराता है, कॉंगर्स को लोग नहीं हराते है, जब भी कोई हराता है, कॉंग करेंगे और कांगरस को मजबूत करेंगे, ऐसे कोई बात नहीं है. आप जो नाम राजस्तान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं, उनसे आप आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से? या सिर्फ एक कांगरसी की तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए? नहीं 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 देखे, गैलोड साब जब जूट कांगरस में थे, तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे, मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है, और आज नहीं जब में टूट में 2017 की एलेक्शन हुई, तो ये हमारे इंचार्ज थे, तो इनके साथ भी म जामा जी है, उनके मेंसेज, उनके मेरे मदर की, मेरे फादर, मुझे सबी हम, रिजेश पाइलेट जी, लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा, बिल्कुल बिल्कुल, ये कांगरस एक परवार के रूप में चलती है, ये पी किसान हूँ, तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा, क्योंकि आप किसान है, ये मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपिरियंस से बता रहा हूँ, मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश, आपकी बातचीत में भी, मैं आप से एक सवाल सुखजंदर जी ये लेना चाहता हूँ कि देखिये, इससे पहले जो दो प्रभारी रहना, अजय माकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूँ, और उससे पहले जो प्रभारी थे, उन पर या आरोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे है, इसलिए उनको हटाया गया, अब एक वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं, जो दिल से बात करेगा, उसका सभी के लिए प्यार और सतकार बना रहे हैं, मैं तो ऐसे चलूँगा, अगर कड़ाई की जूरुत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे, निक राड़, जो दिखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए, चाहे कोमेंट चलानी है, जहाँ कोई घर चलाना है, कोई फेमडी की बात है, स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा. आपको तिस चली हमने खड़े होते देखा है, अमरेंदर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था, तब आप बोलते थे. आपके लिए हैं, सबसे बड़ा के आमरेंदर सिंग का सपोर्टर भी था, जब मैंने देखा कि अमरेंदर सिंग का नफा fund कर था कि मैंने लेगा आको ने आपट रहोगा। तो ऐसी बार नहीं है जो दिल से कॉंगर्स के बात करेंगे कॉंगर्स को आगे लिका जाएंगे और कॉंगर्स को पुझने गाजसाम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ेंगे लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है और आदमें लिए चैलेंज होता है जो कॉंगर्स के पदाशी है उनके लिए कोई चैलेंज दी पार्टी ने लेकिन देखिए चुकि आपके तो ब्लड में कॉंगर्स है आप जानते हैं कि कई चीज़ों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस्तिती पे पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहा है जो परभारी होते हैं अगर वो इंपार्शल होकर पार्शेलिटी नहीं करेगा तो वो सभी के साथ एक कैसा चरेगा तो कोई प्राउलम नही करेगा और देखना पड़ेगा करेंगे करेगा हमएं मैं भी वहाँ से हूँ यहां से करुनानिक साहब ऐठारा साल रहें हैं हाँ हां नहीं कर्दाब्र में यहाँ साब कर ता chi क्रिपा से हम Карेउलम में पर्राज्शतान में जस तरह क्या अहलात हैं बहुत यह ज्यादा की श हम अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी लिगे दोज़ए तेईस के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय है ठीक करने के लिए तो यह नहीं ठीक हो जाता है अगे आप से कई बार बाचीत होगी अब तो इलेक्शन से मिलेंगे मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंगे चली जी बहुत बहुत शुक्रिए आपका कल राजु का मर्डर और जास्तान के नए प्रभारी सुक्जिंदर सिंग रंधावा जी मेरे साथ फोन लाइन पर है सुक्जिंदर जी स्वागा थे आपका न्यूस एडिंग राजस्तान पर तेंक्यू जी हांजी और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फादर राजस्तान में ही रही है तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्तान की कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंग्रस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सित्कार मिलना चाहिए. वहुँन उन रिषभी को दिया जाएगा. हर लीडर. मेरे लिए वहुँना भाई है. हर आदमी की सुनी जाएगी. ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी. कि मैं किस कृप के साथ हूं, कहा हूँ. मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूँ और कॉंग्रस की सरकार तबारा हुआ सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रही थी अब से एक մीडिया ने पूछा था फरे खि कि हम總 Isso से बात कर रहे का रहा है तो इन्हों ने और लिए आपने तक कघ्रिशी से बात कर रहे है कि अधिन कॉंग्रोशी मेरे मेरे लोगर्स के अंषसी मेर सुख सी जी यह यहां राजस्थान में जो स्थिति हैं उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हाँ देखे अगर अगर लीडर कोई फ्मिश फ्मिश वी शूड़ दे तो पार्टी की बात करे तो पिर कभी पार्टी की पीशे ने जाती अगर एगोस्ते के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में ये अपनी एगो अपना जे मैं बड़ा हूँ मैं चोटा हूँ वो बाते छोड़ कर कॉंगरस की बात करनी चाहिए तो कॉंगरस कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगरस को कभी कॉंगरस का वर हम कॉंगरस के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी है मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेज़ रहे हूं उनकी मीटिंग करेंगे और कॉंगरस को मुझभूत करेंगे अश्क कोई बात नहीं है राजस्तान जी मुझे बात बताए कि आप जो दो नाम राजस्तान से सबसे जादा सामने रहते हैं उन से आप आपके पस्नल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉंगरेसी के तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए है नए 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 डेके गैलोड साब जब जूट कॉंगरेस में थे तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे हैं अचा हाँ हाँ तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमले रिलेशन है तो रिडेष पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आए थे हंँ उंकी Ohio घिया है उनके मिसिजर मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सब भी हम रिडेष पाइलेट जी है लोग जानते हैं कि संतोक सिंग रंदावा रहे हैं हम कभी कॉंगर्स का नुक्सान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूं तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया किया अब एक नूट्रल परसनलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परसनलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाले का कट देखें मैं मैं पार्टी का कॉंगर्स पार्टी का वरकर दमाग से नहीं हूं मैं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूं जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिस्प्लन लाने के लिए चाहे कोमेंट चलानी है जा कोई घर चलाना है मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ मैं सबसे बड़ा क्या मनेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था जब मैंने देखा कि हम्रेंदर सिंग का नक्सान कर रहा है सबसे पहले मैंने उनके मैं कर दिया था कि जी लो आपनी उठाओ मैंनी आपका मिनेस्ट तो ऐसी बार नहीं है जो तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ में पता चलेंगी, लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है? ने चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता, क्योंकि चैलेंज वहां सादमी को लगता है, जो निया पॉल्टक्स में हो, चैलेंज उसको लगता है, जो इसमें पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से आगर दूसरी पार्टी में आजाए, उन आदमें के लिए चैलें भी पार्टी ने लेकिन देखिए चुकि कॉंग्रिस आपके तो ब्लेड में कॉंग्रिस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बने लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है किवाई देखे ने भी कर राज can jam one go करेंगे किरुडका करेगा करइग है मैं भी हैं वहां से हुँ यहां से कुर्णानिक सौह वह टाृथारा साल रहे हैं रहे मिरभा बनानिक 12 साथम कर तार भाई साह goose in और इंगे पर राजस्तान में जिस तरह के हलात हैं बहुत ज्यादा क्रिपा की ज़रुत पड़ेगी आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे जो हमारे पहले परबारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आँगा चलि सुग्जिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाई लें और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बातचीत हो कि अब तो इलेक्शन से मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंगे चली सुग्जिंदर जी बहुत शुक्रिया आपका तो आपका राजस्तान आना जाना होता रहेगा बढ़ा ही लें सबसे पहले मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए निया नहीं हूँ क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी ख़बने तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें कैसे मेरी third generation congress में है, सौ साल से मेरा परवार कंगर्स में है, पहला मेरा सब से काम होगा, कि कंगर्स का worker है, उसको उसका जो मिलना चाहिए, जो सतकार मिलना चाहिए, वो उन सबी को दिया जाएगा, हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है, और हर आदमी की सुने जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मेरे में वो बात नहीं रहेगी किस के सात हूं कहा हूं मेडा एक ukि ही होगा कि मैं कॉंग्डसी हूं और कॉंग्रस की सरकार तबारा रहा हूं सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रहे थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो उन्होंने का नहीं आप कॉंग्रेसी से बात कर रहे हैं हां बिल्कुल मैंने बिल्कुल मैं कॉंग्रसी और मेरे फादर भी पी से सी प्रेजेंट रहे हैं मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं और इंडिया कॉंग्रस कमेटी के इसलिए मेरे खून में कॉंग्रस है मेरे दिल में कॉंग्रस है मेरे दिमार सुखजिंदर जी देख छोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी की पीशे नहीं जाती, अगर एगर इगोस्ति के हैं हम, तो फिर पार्टी का नुक्सान होता है, मेरे खाल में ये अपनी एगो, अपना, जे, कि मैं बड़ा हूं, मैं चोटा हूँ, वो बातें छोड़कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए, तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी, कॉंगर्स को कभी, कॉंगर्स का वर्कर नहीं हराता, जब भी हराता है तो कॉंगर्स को लोग नहीं हराते, जब भी कोई हराता है तो कॉंगर्स के लीडर कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और कांगरस को मजबूत करेंगे अशी कोई बात नहीं है जिनर जी मुझे बात बताए क्या आप जो नाम राजस्तान से सबसे जादा सामने रहते हैं उनसे आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कांगरस की तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए नहीं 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 देखे गैलोड साब जब जूत कांगरस में थे तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजेंट थे हैं अचाहाँ हाँ तो इनके साथ भी मेरा बहुत फेमली लेशन है तो रियेश पाइलə्ट्ट थे ठी जो मेरी शादी में भी आये थे उनके ज्रमा जी हैं उनके मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सब हम रियेश पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक संगर्णाबावा और यह रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिलकुल बिलकुल यह कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंग्रस का नुकसान नहीं करेंगे यह एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि म मैं किसान हूँ तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान है यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरेंस से बता रहा हूं मैंने देखा आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आप से एक सवाल सुगजंदर जी यह लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर या रोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया गया अब एक न्यूट्रल परसन वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो दिखे स्ट्रिक्ट तो अगरेगी कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने तिके मैं पार्टी के लिए बोलता हूं मैं सबसे बड़ा करें का स्पोर्टर भी था जब मैंने देखा कि अमरेंदर सिंग कांगरस का निकान करा रहे हैं सबसे पहले मैंने उनके अगेंस्ट में मैंन गाजस्ताम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहाँ से यहाँ पर आने के बाद तो और भी चीज़ें पता चलेंगी लेकिन वहाँ से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है ने चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता क्योंकि चैलेंज वोसा आदमी को लगता है जो निया पॉल्टक्स में हो चैलेंज उसको लगता है जो इसने पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से आकर दूसरी पार्टी में आजाए उन आदमें के लिए चैलेंज होता ह तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पे पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहा है जो परभारी होते हैं अगर वो इंपार्शल होकर पार्शालिटी नहीं करेगा तो वो सबी के साथ एक कैसा चरेगा तो कोई प्रॉब्ल पढ़ेगा और देखना पढ़ेगा करेंगे तो य गृुब्ल करेगा जासे हो यह से गृर्णानेक साफ थारा साल रहे हैं अहां गरभा बाबा लानिक से कर्टारपुर वहीं क़रीडूर है और गृर्णानेक साफ की करपा से हम पर नाजस्तान में जस तरह के ओलाट हैं ब अगर चैलेजी को एक्सेट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे लिकिन 2023 के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय ठीक करने के लिए तो यह नितास्तिन में ठीक हो जाता है कोई ऐसे बात नहीं है तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे मैं मैं आउंगा जी जो हमारे पहले परवारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस ने हैं और सभी से बाठ करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलिए सुगजिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है और बहुत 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 शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए राजस्तान आना जाना होता रहेगा बढ़ाईले सबसे पहले मैं निया नहीं हूँ मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और नाइंटिन क्विटी वान में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसक तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो दाजस्तान के कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जो नेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कांगरस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कांगरस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस गुरुप के साथ हूं कहा हूं मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूं और कॉंग्रस की सरकार तबारा हूं मैं कॉंग्रेसी और सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रहे थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो उन्होंने कहा था कि नहीं आप कॉंग्रेसी से बात कर रहे हैं हाँ बिलकुल मैंने बिलकुल मैं कॉंग्रेसी और मेरे फादर भी पी से सी प्रेजेंट रहे हैं मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं पॉल इंडिया कॉंग्रेस के मेटी के इसलिए मेरे खून में कॉंग्रेस है मेरे दिल में कॉंग्रेस है मेरे दिमा कोई एगो छोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी की जो है पीशे नहीं जाती अगर एगो इस्ते के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में यह अपनी एगो अपना जे के मैं बड़ा हूं मैं चोटा हूं वो बाते छोड़ कर कॉ तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी। का बड़ा वरकर नहीं हराता है। जब भी कोई हराता है।ba कॉंगर्स के लीडर ये उसको के ली मुझे बहुति तो इस्थितिी बड़ा चैलेंज नहीं हो जिनर जी मुझे बहुत बताए कि आप जो दो नाम राजस्तान से सबसे जादा सामने रहते हैं उनसे आपके पसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉमरेसी के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए नए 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 देखे गैलोड साब जब जूट कांगरस में थे तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं यह हमारे जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इंचार्ज थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत family liation है नो रिजेश पायलेट थे जो जो मेरी शादी में भी आए थे उनके जमा जी हैं उनके मेसेज उनके मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पायलेट जी झी लोग जानते हैं कि संतुक सिंगरंदावा और रिजेश पायलेट जी का कितना प्यादा ता बिलक उसका नुक्सान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान है ये मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आ सानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुखजंदर जी ये लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजयमाकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो क कॉंग्रस पार्टी का वर्कर दमाग से नहीं हूं मैं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूं जो दमाग दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सतकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कडाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कडाई का को भी अपनाएंगे निक राड जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन ला सब्सक्राइब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आपनी इपर्टाओ के लिए बोलता हूं मैं सबसे बड़ा समक्रेंदर सिंग का अमरेंडर सिंग का निकार यह सबसे परहले मैंने उनके तनर के कमिलेट्ट में मैंने मैंने उनको रजय कर दिया था ज。」 फ सिल्इटाइम मुझबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेन्च क्या लगता है आपको अभी वह से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज में पता चलेंगी लेकिन वहां से देक्ने हैं सबसे पार्टी से आगर दूसरी पार्टी में आजाए, वो आदमियों के लिए चैलिज होता है, जो कॉंग्रस के परदाशी ही है, उनके लिए कोई चैलिज भी पार्टी. लेकिन देखिए, चुकि कॉंग्रस आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है, आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है, तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्थान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए, कि लोग खुल कर बोल रहा है, जो परभारी होते हैं अगर वो इंपार्शल होकर पार्श्यलिटी नहीं करेगा, तो वो सभी के साथ एक चैसा चरेगा, तो कोई प्राउल्म नहीं आएगी तो आप समझाएंगे कैसे, अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है, वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे भरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है, नाम ही नहीं सामने आ रहा है दॉर्यशन देखें, तो लगाना पढ़िएगा तो लगाना पढ़ेगा, मेरे को भी तो देकना पढ़ेगा, करेंगे, वा neutrome करitta करेंगे कर गर्फा करेगा पर राजस्तान में जिस तरह के अलात हैं बहुत जादा क्रिपा की ज़रुत बढ़ेगी आगर चैलिजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे जो हमारे पहले परबारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलि सुग्जिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाई लें और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बातचीत हो कि अप तो इलेक्शन से मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंगे चलिया सुग्जिंदर जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका कल राजु का मर्डर जी मेरे साथ फोन लाइन पर है सुग्जिंदर जी स्वागत है आपका न्यू सेटिंग राजस्थान पर तो आपका राजस्थान आना जाना होता रहेगा बदा ही लें सबसे पहले मैं निया नहीं हूं मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसका मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूं क्योंकि मेरे क्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुरी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्तान के कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंके मेरी थर्ड जनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है पहला म सब्सदगार मिलना चाहिए, हम्म। वो उन सबी को दिया जएगा और हर लिडर हम्म। मेरे लिए वो मेरा भाई है हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहे गी कि मैं समय पहले की बात है कि क्या हम future CM से बात कर रहे हैं तो उन्होंने कहा नहीं आपने कहा था कि नहीं आप Congress से बात कर रहे हैं आप बिलकुल मैंने बिलकुल मैं Congress और मेरे फादर भी PCC President रहे हैं मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं All India Congress Committee के इसलिए मेरे खून में Congress है, मेरे दिल में Congress है, मेरे दिल में Congress है लेकिन सुखजिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिति हैं उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी Congress के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे अगर इगो एगो शोड़ दे तो वो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी की पीशे नहीं जाती अगर एगो इसतिक हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में ये अपनी एगो अपना जे मैं बड़ा हूँ मैं चोटा हूँ वो बाते छोड़ कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वर्कर नहीं हराता जब भी हराता है तो कॉंगर्स को लोग नहीं हर परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और कांगरस को मजबूत करेंगे यह कोई बात निया राजस्तान बताए कि आप जो नाम राजस्तान से सबसे जादा सामने रहते हैं उनसे आप आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से यह सिर्फ एक कांगरसी की तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए नए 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 देखे गैलोड साब जब जूट कांगरस में थे तो मेरे फादर उस ताइम पीसिसी प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं यह हमारे जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इंचार्ज थे तो इनके साथ मेरा बहुत फयाली देशन है तो रिजेश पालेट थे तो नो मेरी शादी में भी आए थे उनके दमा जी है उनके मेसिज उनके मेरे मज़र की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं कि संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिलकुल भी एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंगरस का नुक उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुगजंदर जी यह लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया किया अब एक नीट्रल परसनलिटी आई है जो द उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी लाने के लिए चाहे कौमेंट चलानी है जहां कोई घर चलाना है कोई फैमडी की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तुस चली हमने खड़े होते दिखा है आप अमरेंदर सिंग कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं पार्ट तो ऐसी बात नहीं है जो दिल से कॉंगर्स के बात करेंगे कॉंगर्स को आगे लिका जाएंगे और कॉंगर्स के वाजस्ताम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ में पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपके तो बलड में कॉंग्रेस है, आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है, तो वो नजर अंदास करने का नतीजा है, यह रहा की राजस्तान में, इस इस इस्तिवी पहुँच गए, परभारी होते हैं, अगर वो इंपार्शल होकर, तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है कोई नहीं है आप बिल्कुल ठीक है ऐसी कोई बात नहीं पर गान है में बहुत थे तो ऐसे आते हैं अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे दोज़ाइज के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय ठीक करने के लिए तो यह नितास्तिम में ठीक हो जाता है कोई ऐसे बा बारी रहें उनसे बात करूँगा जो जहांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक कादी दिन में आऊँगा चले सुक जिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बधाईल है और बहुत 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 शुक्रे अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार ब अंधावाजी मेरे साथ फोन लाइन पर हैं सुक जिंदर जी स्वागत है आपका न्यू सेटीन राजस्थान पर अब तो आपका राजस्थान आना जाना होता रहेगा बदा ही ले सबसे पहले मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद ही हूँ क्योंकि मेरे किरेंट फादर राजस्थान में ही रहे हैं तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रस से जुरी सारी खबले तो आप वैसे भी सुनी रहें, देखी रहें? उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रुप के साथ हूं कहा हूं मेरा एक ही कॉंगरस की सरकार तबारा सुखिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रही थी कि आप से एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो उन्होंने का नहीं है आपने कहा था कि नहीं आप कॉंग्रेसी से बात कर रहे हैं। देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिती हैं उस तरह की स्थितीयां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थे और उसमें आप भी एक सेनटर नेम थे। हाँ देखे अगर एगो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में यह अपनी एगो अपना इजे मैं बड़ा हूं मैं चोटा हूं वो बाते छोड़ कर कांगर्स की बात करनी चाहिए तो कंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी कंगर्स को कभी का वरकर नहीं हराता है जब भी हराता है तो कंगर्स को लोग नहीं हराते जब भी कोई हराता है तो कंगर्स के लीडर ये एक दूसरे की टांग हीच कर उसको बस वही तो इस्तिती राजस्थान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात है हम Congress के लिए कठे काम करेंगे अर जो पहले परबारी है मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और Congress को मजबूत करेंगे ऐसे कोई बात नहीं है जिन्य जी मुझे बात बताए कि आप जो नाम राजस्तान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं उनसे आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉंगरेसी के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए जब जूद कॉंगरेस में थे तो मेरे फादर उस ताइम PCC प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराणा रिलेशन है और आज नहीं जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो ये हमारे इंचार्ज थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिली रिलेशन है तो रिजेश पाइ थे. न के दमा जी है, उनके मेसे down के मेरे मजर की मेरे फादर, सबी हम लोग जानते है के संतोगerer कितना पियासा । ये परवार C रूप में चलती है ये पीड़ी दर पीडी जो हम चल रहे हैं. हम कभी कोंग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूं तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान है ये मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुगजंदर जी ये लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर या रोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया किया अब एक नीट्रल परसनेलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परसनेलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाले का कट देखे ने में कौंगर्स पार्टी का वर्करc दमाग से नहीं हो मैं दिल से पार्टी को को चलाना चाहता हूं हम जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं 왜flu को दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हमांぎ तो एसे लाने के लिए चाहिए कोमेंट चलानी है जा कोई घर चलाना है कोई फैमिली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तुश्ची कि अमने खड़े होते देखा है आप अमरेंदर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे हाँ ने देखें मैं मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ हमाँ मैं सबसे बड़ा के अमरेंदर सिंग का सपोर्टर भी था जब मैंने देखा के मेरेंदर सिंग क्वाघर देख्ट का निपसान कर रहा है सबसे पहले मैंने के अईच्ट मैं उनको रिजइन कर द forecasting कर दिया था अभी फिलाल वहां से यहां पे आने के बाद तो और भी चीज़ में पता चलेंगी, लेकिन वहां से देखने में सबसके बड़ा चैलेंज कैया लगता है? उन आदमें के लिए चैलेंज होता है, जो कॉंगर्स के पदाशी ही हैं, उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी. तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारे करता है वह चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टें भराई कि ब 친히 नाम साल रहे हैं हाँ हाँ डेरा बाबा नानक से कर्तारपुर साहब वहीं कोरीडर है और गुर्णानक साहब की किरपा से हम पर राजस्तान में जुस तरह के हलात हैं बहुत ज्यादा क्रिपा की जुरूरत पढ़ेगी आपको कोई कोई हलात नहीं है हलात बिलकुल ठीक है ऐसी बात नहीं है पंजाब में बहुत थे तो ऐसे आते हैं अगर चैलेजी को एक्सेट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी दोज़ए तेरीस के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय है ठीक करने के लिए तो यह नितास्तिन में ठीक हो जाता है कोई ऐसे बात नहीं है तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे मैं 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 आऊंगा जी मैं जो हमारे पहले परवारी रहे हैं उ आप रहेंगे चलिए सुग जिंदर जी बहुत बहुत शुक्रिए आपका हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए नयाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फाजर राजस्तान में ही रही है तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्तान की कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्रानी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जो नेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंग्रस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लिडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुने जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रूप के साथ हूं कहा हूं मेरा एक ही target होगा कि मैं Congress हूँ और कॉंगर्स की सरकार तो बारा है आपने कहा था कि नहीं आप कॉंगर्सी से बात कर रहे हैं हाँ मैं बिल्कुल मैं कॉंगर्सी और मेरे फादर भी पी सेशिए सी प्रेज़ेंट रहे हैं मेरे फादर परवारी भी रहती हैं। दोड़ दे, हूं, हूं, ठो पार्टी की बात करे, तो फिर कभी पार्टी की जो पीशे नहीं जाती में, अगर एगोइसति ay हοιπόν, तो फिर पार्टी का नुकसान होता है, मेरे खाल में यह अपनी ऐगो, अपना, जे, क्फिर मैं लड़ा हूँ मैं छोढ़ा हूँ वो बाते चोड़कर का इ Vamos कर दो दूसरी को पीर स्टिरी खिरने होई हिरने मेरे दो चै ते देखी देखे पर बारी हैं, मैं उनसे भी मिलूँगा, और जो लेडर हैं, उनकी मीटिंग करेंगे, और कांगरस को मजबूत करेंगे, ऐसे कोई बात नहीं है, राजस्तान जी मुझे बात बताए, क्या आप जो दो नाम राजस्तान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं, उनसे आप आपके प इसी सी प्रेजिडेंट थे, मेरा इनके साथ भी बहुत पराणा रेलेशन है, और आज नहीं यह हमारी जब में टूट में टूजन सेमेंटीन की एलेक्शन हुई, तो यह हमारे इंचार्ज थे, तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमली लेशन है, तो रजेश पाइलेट थे, वो मेरी शादी में भी आये थे, उनके रजमा जी है, उनके मेसेज, उनके मेरे मदर की, मेरे फादर, मुझे सबी हम, रजेश पाइलेट जी, लोग जानते हैं कि संतोक सिंगरंदावा और रजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा, बिल्कुल भी, यह कॉंग्रस एक परवा के रूप में चलती है, यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं, हम कभी कॉंग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे, यह हमरे दुमार के हैं, एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है, जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूँ, तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़े हूँ कि देखिए, इससे पहले जो दो प्रभारी रहना, अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूँ, और उससे पहले जो प्रभारी थे, उन पर या आरोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं, इसलिए उनको हटाया किया, अब एक नूट्रल परस लाना चाता हूँ, जो दमाग से चलाएगा, वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं, जो दिल से बात करेगा, उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं, मैं तो ऐसे चलूँगा, अगर कड़ाई की जुरूद पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी जो तिस चली हमने खड़े होते देखा है, अमरेंदर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे हाँ, ने देखे, मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ, मैं सबसे बड़ा के अमरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था, जब मैंने देखा के अमरेंदर सिंग कॉंगर्स का निपसान का रहा है, सबसे पहले मैंने उनको रिजान कर दिया था कि जी लो आपनी उठाओ, मैंनी आपको, ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़े पता चलेंगी, लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है? ने, चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता है, जो निया पॉल्टक्स में हो, चैलेंज उसको लगता है, जो इसने पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से अगर दूसरी पार्टी में आजए, उन आदमेंगे लिए चैलेंज होता है, जो कॉंगरस के पदाशी हैं, उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी. आपके तो ब्लड में कॉंगरस है, आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है, तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए, कि लोग खुल कर बोल रहा है. तो आप समझाएंगे कैसे, अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है, वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है, नाम ही नहीं सामने आ रहा है. गरणानक, कर नांक सारी रहे हैं. और राजस्तान में जिस तरह के अलात हैं बहुत ज़्ड़ा की ज़रोत बढ़े गैगा है। बिल्कुल कोई नहीं है, बिल्कुल ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, पंजाब में बहुत थे, तो ऐसे आते हैं, अगर चैलिज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे? लिगें 2023 के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है? नहीं कोई बूरा समय है, ठीक करने के लिए तो यह नहीं ठीक हो जाता है, कोई ऐसी बात नहीं है, तो अभी जो राजस्थान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, राहूल गांधी की, क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्थान आएंगे, उससे जुड़ेंगे, मैं आउंगा, जो हमारे पहले प्रभारी रहे हैं, उससे बात करूँगा, जो जांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी, एक राज दिन में आऊँगा, चलिए सुग जिंदर जी, एक बार फिर आप मेरी तरफ से बधाईल है, और बहुत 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 शुक्रे अपना सम सुगजिंदर सिंग, रंधावाजी मेरे साथ फोन लाइन पर है, सुगजिंदर जी, स्वागा थे आपका न्यूस 18 राजस्थान पर, तेंक्यू जी हांजी, अब तो आपका राजस्थान आना जाना होता रहेगा, बदा ही ले सबसे पहले, तेंक्यू मेरे बानी, मैं नया राजस्थान के लिए नियाद गही हूँ, क्योंकि मेरे grandfather राजस्थान में ही रहे हैं तो हालिया राजस्थान की Congress दूड़ी सारी खबने तो आप वैसे भी सुनी रहें, देखी रहें देखो लाजेस्थान के कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वरकर है जो कॉंग्रस की बेकपून है क्योंके मेरी थर्ड जनेशन कॉंगर्स में है सौ साल से मेरा परवार कॉंगर्स में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंगर्स का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा मेरे लिए वह मेरा भाई है और हर आदमी तरियसा नहीं होगा कि मैं मेरे में studying मेरा कि साहला कि मैं said कंगर्सी हूं और चीजुए सब कर शेले की भावाल सुख़िआ smiled रहे हैं आपने कहा था कि नहीं आप कॉंग्रेसी से बात कर रहे हैं हाँ बिलकुल मैंने बिलकुल मैं कॉंग्रसी और मेरे फादर भी PCC प्रेजेंट रहे हैं मेरे फादर प्रभारी भी रहती रहे हैं पॉल इंडिया कॉंग्रस कमेटी के इसलिगे मेरे खून में कॉंग्रस है मेरे दिल में Congress है मेरे लेकिन सुखजिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिति है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी Congress के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक इंटर नेम थे तो देखे अगर एगो फिर फिर पार्टी का नुकसान होता है मेरे खाल में यह अपनी इगो अपना जे मैं बड़ा हूं मैं चोटा हूं वह बाते चोड़कर का बात करनी चाहिए तो Congress कभी पीशे नहीं जाएगी Congress को कभी Congress का वरकर नहीं हराता जब भी हराता का गॉंकर को लोग नहीं हराते जब भी कोई हराता है काउंगर्स के लीडर एक दूसरे की ठांक खीचकर उसको बबस वही तो इस्तिति राजस्टान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंच नहीं हो जो दो नाम राजस्तान से सबसे ज़्यादा सामने रहते हैं, उनसे आपके पर्सनल रिलेशन्स हैं पहले से, यह सिर्फ एक कॉंग्रेसी के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए है. तो नए ने ने डेके गेलोड साब जब जूद कॉंग्रेस में थे, तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे, मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है, और आज नहीं यह हमारे जब में टूट में 2017 की एलेक्शन हुई, तो यह हमारे इंचार्ज थे, तो इनके स हमा जी है, उनके मेंसेज, उनके मेरे मदर की, मेरे फादर, मुझे सबी हम, रिजेश पाइलेट जी, लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा, बिल्कुल भी, यह कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है, यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं, हम कभी कॉंग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे, यह यह हमरे दुमार के, एक ऐसा प्रभारी भी राजस्तान को मिला है, जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूँ, तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा, क्योंकि आप किसान है, यह मैं पहले जो दो प्रभारी रहना, अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूँ, और उससे पहले जो प्रभारी थे, उन पर या रोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे है, इसलिए उनको हटाया गया, अब एक नूट्रल परस्नालिटी आई है, जो दोनो वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं, जो दिल से बात करेगा, उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे है, मैं तो ऐसे चलूँगा, अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे, निक राड़, जो देखे, स्ट्रिक्ट तो पार्टी discipline लाने के लिए, चाहिए comment चलानी है, जहाँ कोई घर चलाना है, कोई family की बात है, strict तो होना पड़ेगा, आपको तो इस चली हमने खड़े होते देखा है, आप अमरेंदर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे, आप ने देखे, मैं पार्टी आपका मरेंदर रहूंगा, तो ऐसी बात नहीं है, जो दिल से कांगरस के बात करेंगे, कांगरस को आगे लिका जाएंगे और कांगरस के गाजस्तान में मजबूत होगी, तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको, ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां प पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से आगर दूसरी पार्टी में आजाए, उन आदमें के लिए चैलेंज होता है, जो कांगरस के पदाशी हैं, उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारे करता है वो चार साल से इंतजारी कर रहा है कि सारी पोस्टे भरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठ ही नाम ही नहीं सामने आ रहे हैं मेरे को भी जिखना पते देखना पड़ेगा मैं भी वह मैं भी वहल करेगा करेगा कर तो अभी जो राजस्तान में भारेज जो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे मैं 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 आऊंगा जी मैं जो हमारे पहले परवारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलिए सुगजंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाई लें और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बाचीत हो कि आप तो सुग्जंदर जी स्वागत है आपका न्यूस एडिन राजस्तान पर अब तो आपका राजस्तान आना जाना होता रहेगा बदा ही ले सबसे पहले थैंकियो मैजबानी मैं नया नहीं हूं मेरे ग्रेंड फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाؤंँ पंजाब आना पड़ा था ह।ो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए नहीं नहीं हूं कके मेरे grandfather Rajasthan में ही रहे हैं. तो हालिया राजश्थान की Congress से जुड़ी सारी ख़रे तो आप वैसे भी सुनी रहे हैं, देख ही रहे हैं? देखो, राजश्थान की Congress के बारे में, Congress पहले भी बहुत मजबूत रही है. और जो पानी Congress है, जो Congress का worker है, जो कॉंगरस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जनेशन कॉंगरस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंगरस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंगरस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सभी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस कुरुप के साथ हूं कहा हूं मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूँ और कॉंग्रस की सरकार तबारा है मैं कॉंग्रेसी सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रही थी कि आपसे एक मीडिया ने पूब आपंदे कार तकि आप कोंग्रेसी बात करता सब्सक्राइब बिल्कुल मैंने बिल्कुल मैं कॉंगरस ही और मेरे फादर भी PCC प्रेजेंट रहे हैं, मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं, All India Congress Committee के, इसलिए मेरे खून में कॉंगरस है, मेरे दिल में कॉंगरस है, मेरे दिमार सुझिंदर जी देखिए, यहां राजस्थान में जो इस कोड़ दे, तो पार्टी की बात करे, तो फिर कभी पार्टी की जो है पीशे नहीं जाती, अगर एगोस्ते के हैं हम, तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है, मेरे खाल में यह अपनी एगो, अपना, जे, के मैं बड़ा हूँ, मैं चोटा हूँ, वो बाते छोड़कर, कॉंगर्स की बात करनी चाहिए, तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी, कॉंगर्स को कभी, कॉंगर्स का वरकर नहीं हराता है, जब भी हराता है, कॉंगर्स को, लोग नहीं हराते, जब भी कोई हराता है, कॉंगर्स के लीडर ही, एक दूसरे की टांग खीच कर उसको, बस वही तो इस्थिती राजस्थान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कांगर्स के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और कांगर्स को मजबूत करेंगे यह कोई बात नहीं है राजस्थान आप जो नाम राजस्थान से सबसे ज़्यादा सामने रहते हैं तो उनसे आपके पसनल रिलेशन्स हैं पहले से यह सिर्फ एक कांगर्स के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए नए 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 टेके गैलोड साब जब जूट कांगर्स में थे तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं जब में टूट में 2017 की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इन चाहल थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिली रिलेशन है जो रजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे उनके जमा जी है उनके मेसेज उनके मेरे मज़र की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं कि संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल भी यह कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर प लोगों का नुकसान नहीं करेंगे यह एक ऐसा प्रभारी भी राजस्तान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूं तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान है यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपिरियंस से बता रहा हूं मैंने प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहा है इसलिए उनको हटाया किया अब एक न्यूट्रल परसनलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वह ऐसी परसनलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वह बोल भी देती है बिना इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जूरत पड़ेगी तो आप कड़ाई का को भी अपनाएंगे निक राड़ जो दिखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने क यह चाहे कॉर्मेंट चलानी है जहां कोई घर चलाना है कोई फेमडी की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा तो आपको तो इस चली हमने खड़े होते देखा है आप अमरेंदर सिंग कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं मैं पार्ट तो ऐसी बात नहीं है जो दिल से कॉंगर्स के बात करेंगे कॉंगर्स को आगे लिका जाएंगे और कॉंगर्स को पुछ ने गाजस्ताम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ेंगे लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है अन आदमें के लिए चैलेंज होता है जो कॉंगर्स के पदाइशी हैं उनके लिए कोई चैलेंज दी पार्टी आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पे पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहे है जो परभारी होते ह हैं अगर वो इंपार्शल होकर पार्शेलिटी नहीं करेगा तो वो सभी के साथ एक चैसा चरेगा तो कोई प्रावल्म नहीं आएगी तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे हूं जहां से कुर्णानिक साथ वठारा साल रहे हैं डेरबा बाबा नानिक से करतारपुर साथ वहीं कारीडर है और गुर्णानिक साथ की किरपा से हम पर राजस्तान में जिस तरह के आलात हैं बहुत ज्यादा करीपा की जरुरत बढ़ेगी आप बिल्कुल कोई नहीं है बिल्कुल ठीक हैं ऐसी कोई बात नहीं है पंजाब में बहुत थे तो ऐसे आते हैं अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी दोज़ए तेईस के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई बूरा समय है ठीक करने लिए तो यह नितास्ति में ठीक हो जाता है कोई ऐसी बात नहीं है तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जूड़ेंगे मैं आऊंगा जो हमारे पहले परबा होगी है मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जाप रहेंगे चली सभ्ष्णे जी बहुत शुक्रें आपका कि अजयस्तान के नए प्रभारी सुक्जिंदर सिंग रंधावा जी मेरे फोन लाइन पार है सुक्जिंदर जी स्वागत है आपका निव सेटीन राजस्थान पर तें क्यों अपका राजस्थान आ जाना होता रहेगा बदा ही ले सबसे पहले मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए निया नहीं हूँ क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी ख़बने तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें क्योंके मेरी थर्ड जनेशन कांग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कांग्रस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कांग्रस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और ह आग कार आदमी की सुनी जाएगी, ऐसा नहीं होगा कि मेरे में वो बात नहीं रहेगी, कि मैं किस गृप के साथ हूँ, कहां हूँ, मेरा एक ही टार्केट होगा कि मैं कॉंगरेसी हूँ और कॉंगरेस की सरकार तबाहराभएगी कॉंग्रेसी सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रही थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था अभी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो उन्होंने कहा था कि नहीं आप कॉंग्रेसी से बात सब्सक्राइब कर रहे हैं अबिल्कुल मेंने बिलकुल मैं इंक तरह की स्थितिया पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेनटर नेम थे हाँ तो देखे अगर अगर एगो शोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी की जो है पीशे नहीं जाती अगर एगो इस्टे के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में यह अपनी एगो अपना यह के मैं बड़ा हूं मैं चोटा हूं वो बातें छोड़कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वरकर नहीं हराता जब भी हराता है तो कॉंगर्स को लोग नहीं हराते जब भी कोई हराता है तो कॉंगर्स के लीडर ये एक दूसरे की टांग ह कर उसको बस वही तो इस्थती राजस्थान में बनी हुई है तो यह बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कांगर्स के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले बरबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीट चांड जितनी होनी चाहिए है नहीं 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 देखे गेलोड साब जब जूद कांगर्स में थे तो मेरे फादर उस टाइम पी सिसी प्रेजिडेंट थे हैंचा हाँ हाँ मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं यह हमारे जब में टूट में थाउजन सेवैंटिन की ऐलेक्शन हुई तो यह हमारे इन थे हाँ तो इनके साथ की मेरा बहुत फैमिली लेशन है जो रजेश पाइलेट थे जो मेरी ELK zei में भी आये थे उनक रफ्दमाईज GIS हैं उनके मेंसेज उनकी मूत की मेरे नचा मेरे फादर मूझे सब हम रजेश पाइलेट जी, लोग जानते हैं कि संतोक संगरनदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा. बिल्गल. ये कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है. ये पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं, हम कभी कॉंग्रस का नुकसान नहीं करेंगे. ये ये हम ये हमरे द तक के personal experience से बता रहा हूं मैंने देखा आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आप से एक सवाल सुखजंदर जी ये लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे प कोंगर्स पार्टी का वरकर दमाग से नहीं हमार दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूं जो दमाग से चलाएगा उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं हम जो دिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे गो मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो दिखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कोमेट चलानी है जा कोई घर चलाना है कोई फैमली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तुस चली हमने खड़े होते देखा है आप अमरेंदर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ मैं सबसे बड़ा का मरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था जब मैंने दे तो आगे लिए कर जाएंगे और कांगर्स के पुछ ने गाजस्ताम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ में पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में अगर दूसरी पार्टी में आजए उन आदमियों के लिए चैलेंज होता है जो जो कांगर्स के पदाशी हैं उनके लिए कोई चैलेंज दी पार्टी आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पर पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहा है तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है मैं देखे टाउम तो लगाना पड़ेगा में और बहाइक करेंगे करपा करेंगे आपी तो वहां से हुँ यहाँ से जाथ बहुत ज्यादा की जरुद्छ पढ़ेगे बिल्कुल कोई हलाप नहीं है, हलाप बिल्कुल ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, पंजाब में बहुत थे, तो ऐसे आते हैं, अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे? लिकिन 2023 के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है, नहीं कोई पूरा समय है, ठीक करने के लिए तो यह नितास दिन में ठीक हो जाता है, कोई ऐसी बात नहीं है, तो अभी जो राजस्तान में भारत जुड़ो यात्रा चल रही है, राहूल गांधी की, क्या हम यह एक्सप सुगजिंदर जी, एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है, और बहुत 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 शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए, आगे भी आपसे कई बार बाचीत होगी, अब तो इलेक्शन से निकालने के लिए, हाँ मिलेंगे, हर रोज मिलेंगे, जब प्रहेंग मैं निया नहीं हूँ, मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था, तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए निया नहीं हूँ, क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर र रही है, तो हालिया राजस्तान की कॉंगरेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें, देख ही रहें। है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी किस के साथ हूं, कहां हूँ, मेरा एक ही टार्गट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूँ और कॉंग्रस की सरकार दबारा हुआ मैं कॉंग्रसी हूँ, सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रही थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था अभी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो उन्होंने कहा था कि नहीं आप कॉंग्रस तो अथी और मेरे फादर भी PCC част стать है मेरे फादर प्रभारी भी रहते रहे हैं और इंडिया कॉंग्रस कमेटी के इसलिए मेरे खून में कॉंग्रस है मेरे दिल में Congress है, मेरे दिमार सुक्जिंदर जी देखिए, यहां राजस्थान में जो स्थिति है, उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी Congress के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे अगर इगो शोड़ दे तो पार्टी की बात करें तो फिर कभी पार्टी की पीशे नहीं जाती हैं अगर एक्वेस्टिक हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में यह अपनी इगो अपना यह मैं बड़ा हूं मैं चोटा हूं वो बातें छोड़कर Congress की कक्रिस को कौन झाराते हैं के लीडर यह दूसरे की ठांग कीज कर उसको बस वही तो ऐस्थिरा राजस्थान में बनी हुई है तो यह बड़ा challenge नहीं हो करेंगए और जो पेले ब agreements को म्जबूत करेंगे का आप यह यह कोई सामने रहते हैं उन से आप आपके पर्सनल रिलेशन्स हैं पहले से यह सिर्फ एक कॉंगरेसिं के तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए नए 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 देखे गैलोड साब जब जूद कॉंगरेस में थी तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं जब में टूद में डूट में दौढ़न सेवेंटीन की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इन चाहल थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिली डेशन है जो रजेश पाइलेट थे नो मेरी शादी में भी आये थे उन कि अब्दमा जी है, उनके मेसेज, उनके मेरे मदर की, मेरे फादर, मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी, लोग जानते हैं कि संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा. बिल्कुल. ये कॉंगरस एक परवार के रूप में चलती है. ये पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं, हम कभी कॉंगरस का नुकसान नहीं करेंगे. ये एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है, जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ, तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा, क्योंकि आप किसान हैं. ये मैं अपने अब तक के परसन है, माकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूँ. और उससे पहले जो प्रभारी थे, उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं, इसलिए उनको हटाया गया. अब एक न्यूट्रल परसनेलिटी आई है, जो दोनों को जानती है, लेकिन वो ऐसी प दिल से बात करेगा, उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे है. मैं तो ऐसे चलूँगा. अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे? निक राड़, जो दिखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए, चाहे कॉम ली ते आपके रहे हैंगे के मैं रहे ह about हैं मेंही जुरूत तो तो असये बात नहीं हैं जो दिल से कउग्रस के बात करेंगे को आगे ली कर जांगे और कंगरिस प्रूंच में मजबूत होगी. तो आपके लिए संब बड़ा चैलंज क्या लगता है? आपको ऐसे अभी फिलाल वहाँ से यहाँ पर आने के बाद तो और भी चीज़ेंगी लेकिन वहाँ से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है? उन आदमें के लिए चैलेंज होता है जो कांगरस के पदाइशी हैं उनके लिए कोई चैलेंज दी पार्टी. आपके तो ब्लेड में कांगरस है आप जानते हैं कि कई चीज़ों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पर पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहे हैं जो परभारी होते हैं अगर वो इंपार्शल होकर पार्श्यलटी नहीं करेगा तो वो सबी के साथ एक चैसा चरेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्ट हो जहां से कुर्णानिक साब अठारा साल रहे हैं हाँ हाँ डेरा बाबा बानानिक से करतारपुर साब वहीं करीडर है और गुर्णानिक साब की करपा से हम पर राजस्तान में जुस तरह का हलात हैं बहुत ज्यादा करिपा की जरुरत पढ़ेगा तो कोई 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 हलात न नहीं मिल रहा है? नहीं कोई पूरा समय है. ठीक करने के लिए तो यह नितास्तिन में ठीक हो जाता है, कोई ऐसे बात नहीं है. तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, राहूल गांधी की, क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे, उससे जुड़ेंगे, उससे जुड़ेंगे, मैं मैं आऊँगा जी, जो हमारे पहले परवारी रहे हैं, उससे बात कादी दिन में आऊँगा, चलिए सुड़ेंदर जी, एक बार फिर आप मेरी तरफ से बधाईल है, और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए, आगे भी आपसे कई बार बाचीत होगी, आप तो इलेक्शन से निकालने के लिए, हाई मिलेंगे, हर रोज मि आपका, कल राजु का मर्डर, और राजस्थान के नए प्रभारी सुक्जिंदर सिंग रंधावा जी मेरे साथ फोन लाइन पर है, सुक्जिंदर जी, स्वागा थे आपका न्यू सेटीन राजस्थान पर, तेंक्यू जी हांजी, अब तो आपका राजस्थान आना जाना हो रहेगा, बढ़ा ही ले सबसे पहले, तेंक्यू मेरे बानी, मैं नया नहीं हूँ, मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में, हमारे पहले जमीन भी थी, और नाइंटीन ने, कॉट्टी वान में, हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नया नहीं हूँ, क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी ख़बने तो आप वैसे भी सुनी रहे हैं, देखी रहे हैं देखो राजस्थान की कॉंग्रेस के बारे में कॉंग्रेस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रेस है, जो कॉंग्रेस का वर्कर है, जो कॉंग्रेस की बैक पून है क्योंकि मेरी third generation congress में है सौ साल से मेरा प्रवार congress में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो congress का worker है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस गूक के साथ हूँ वह तो अमयरे बात जीदो रहे थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूचा था अभी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सी Kevin से बात कर हाँ, बिल्कुल, मैंने, बिल्कुल, मैं कong şu और मेरे फादर भी PCC प्रेजेंट रहे हैं, मेरे फादर प्रभारी भी रहती रहे हैं, वाल इंडिया कongress की मेटी के, इसलिके मेरे खून में कongress है, मेरे दिल में कongress है, मेरे निमार सुक्जिंदर जी, देखिए, यहां राजस् ego छोड़ दे वह पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी की जो है पीशे नहीं जाती अगर egoist के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुकसान होता है मेरे खाल में यह अपनी ego अपना यह के मैं बड़ा हूँ मैं चोटा हूँ वो बाते छोड़कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वरकर नहीं हराता जब भी हराता है तो कॉंगर्स को लोग नहीं हराते जब भी कोई हराता है तो कॉंगर्स के लीडर ये एक दूसरे की टांग ही कर उसको बस वही तो इस्थती राजस्थान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कांगर्स के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले बरबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीट चान जितनी होनी चाहिए नहीं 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 देखे गेलोड साब जब जूद कांगर्स में थे तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे हैं मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं यह हमारे जब में टूट में 2017 की एलेक्शन हुई हम तो साथ भी मेरा बहुत फेमली लेशन है हुई रिजज पाइलिट थे ढो मेरी शादी में भी आए थे हम zittenोक शंग्रनावा और रिजज़ पाइलिट जी का कितना प्यासा तो यह कॉंगर्स पर में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंगर्स का नुक्सान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूँ तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान है यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपिरेंस से बता रहा हूँ मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुगजंदर जी यह लेना चाहता हूँ कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूँ और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर या रोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे है इसलिए उनको हटाया किया अब एक नीट्रल परस्नालिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परस्नालिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाले का कट देखे कि मैं ने पार्टी का वरकर्ट दमाग से नहीं हूं मैं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूं जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे है तो ऐसे चलूँगा अगर कडाई की जुरूद पड़ेगी तो आप कडाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो दिखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिस्प्लन लाने के लिए चाहे कॉमेट चलानी है जा कोई घर चलाना है कोई फैमली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तुस्ट्रिक हमने खड़े होते दिखा है आप अमरेंदर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे की फैने कांगरस के बात करेंगे क को आगे तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे जिए fuckin here a resting can we have a चैलेंज यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ें पता चलेंगी लें वहां से देखने में सबस्व बड़ा चैलेंज क्या लगता है halten में को धनलगता क्यूंकि चैलेंज वसा आदमी को लगता है जो निया पॉल्टक्स में हो चैलेंज उसको लगता है जो इसमें पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से आगर दूसरी पार्टी में आ जाए उन आदमें के लिए चैलेंज होता है जो जो कॉंग्रस के पदाशी ही है उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी ने लेकिन देखिए चुकि कॉंग्रेस आपके तो ब्लेड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पे पहुंच गए कि लोग इस अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारेकरता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि बहुक्ति पॉस्ट लेकिन पोस्टों पर पर कोई आकर बैठी नी राया नाम ही नहीं सामने आ रहे है मेरे को भी अधिकना पड़ेगा नेधे को भी हुक्रध Сам करेगा करेगा मैं भी वहां से हूँ यहां से कुरुनानिक साहब रहे हैं हाँ हाँ ले रहे बाबा बनानिक से कर्दार्पूर साहब वहीं कोरीडौर है और गुरुनानिक साहब की करपा से हम पर राजस्थान में जुस तरह का ऐलाद हैं बहुत जादा की ज़रत पढ़े फिसकुल कोई हलाप नहीं है, हलाप बिल्कुल ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, पंजाब में बहुत थे, तो ऐसे आते हैं, अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे? लेकिन 2023 के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है, नहीं कोई पूरा समय है, ठीक करने के लिए तो यह नितास्तिम में ठीक हो जाता है, कोई ऐसी बात नहीं है, तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, राहूल गांधी की, क्या हम यह एक्सपे सुकजिंदर जी, एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाई ही लें और बहुत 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 शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए, आगे भी आपसे कई बार बाचीत हो कि आप तो इलेक्शन से नहीं होगी हाए, मिलेंगे, हर रोज मिलेंगे, जब रहेंगे, चलिए सुकजिंदर जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कल राजु का मर्डर राजस्थान के नए प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा जी मेरे साथ फोन लाइन पर है, सुकजिंदर जी, स्वागा थे आपका न्यूस 18 राजस्थान पर अब तो आपका राजस्थान आना जाना होता रहेगा, बढ़ा ही लें सबसे पहले मेरे निया नहीं हूँ, मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था, तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूँ, क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी ख़बने तो आप वैसे भी सुनी रहें, देखी रहें देखो, राजस्थान की कॉंग्रेस के बारे में, कॉंग्रेस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंके मेरी थर्ड जनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है पहला मेरा सबसे काम होगा के जो कॉंग्रस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए चैनल के जो स्थकार मिलना चाहीए वह उने सभी को दिया जएगा और हर लीडर मेरे लिए वह मेरा भाई है हरוכर्स हूँ और कॉंग्रेस की सरकार तबारा है मैं कॉंग्रेसी हूँ सुझिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रही थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो उन्ह मेरे खून में कॉंग्रेस है मेरे दिल में कॉंग्रेस है मेरे दिमार सुझिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिति है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हां तो देखिए अगर अग होता है मेरे खाल में ये अपनी एगो अपना ये मैं बड़ा हूँ मैं चोटा हूँ वो बाते छोड़ कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वर्कर नहीं हराता है जब भी हराता है तो कॉंगर्स को और जो पहले परबारी हैं, मैं उनसे भी मिलूँगा, और जो लेडर हैं, उनके मीटिंग करेंगे, और कॉंगरस को मजबूत करेंगे, यह कोई बात नहीं है, राजस्तान जी मुझे बात बताएं, क्या आप जो दो नाम राजस्तान से सबसे जादा सामने रहते हैं, उनसे आ बात पराना रेलेशन है, और आज नहीं, यह हमारी जब में टूट में डौजन सेमेंटीन की एलेक्शन हुई, तो यह हमारे इंचार्ज थे, तो इनके साथ मेरा बहुत फेमिली डेशन है, और जेश पाइलेट थे, जो मेरी शादी में भी आये थे, उनके रमा जी है, उनक मेंसेज, उनके मेरे मदर की, मेरे फादर, मुझे सबी हम, रजेश पाइलेट जी, लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा, बिल्कुल, बिल्कुल, यह कॉंगरस एक परवार के रूप में चलती है, यह पीडी दर पीडी जो ह हम चल रहे हैं, हम कभी कॉंगरस का नुक्सान नहीं करेंगे, यह हम एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है, जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूँ, तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा, क्योंकि आप किसान हैं, यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्स चुक हूँ, और उससे पहले जो प्रभारी थे, उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं, इसलिए उनको हटाया गया, अब एक न्यूट्रल परसनलिटी आई है, जो दोनों को जानती है, लेकिन वो ऐसी परसनलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ हो होते हैं, जो दिल से बात करेगा, उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं, मैं तो ऐसे चलूँगा, अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे, निक राड़, जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिस्प्लन लाने के लि आप बोलते थे? आप ने, देखे, मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ, मैं सबसे बड़ा के अमरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था, जब मैंने देखा कि हमरेंदर सिंग का नक्सान करा है, सबसे पहले मैंने, उनके अगेंस्ट में मैंने उनको रिजान कर दिया था कि जी, सब्सक्रामस की क्या लगता आपको अभी फिलाल वहाँ से यहां पर आने के बाद तो और भी मी चैलेंज के लगता मेरी को तो कोई ने लगता कि document सा लगता है जो निया-पॉ stuk में भी पहली बात किसी पार्टी का दूसंजी पार्टी का दूसरी ये पार्टी में आजै उन आदमेँ के लिए चैल gaatा हो जो पंगरस के पधाईशी है उनके लिए कोई चैलन्ज्ज नी पार्टी देखें जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है लो नजर नजर अंदास करने एक चाहसा चरेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी तो आप समझाएंगे कैसे अब जो से ग्राउंड लेवल का कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे भरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रह हैं हाँ हाँ डेरा बाबा नानक से करतारपूर साब वहीं कारीडर है और गुर्णानक साब की करपा से हम पर राजस्तान में जुस तरह का हलात हैं बहुत ज्यादा करिपा की ज़रूरत पढ़ेगी आश्कुल कोई कोई बहुत नहीं है अला बिलकुल ठीक हैं ऐसी कोई बा समय है ठीक करने के लिए तो यह नितास दिन में ठीक हो जाता है कोई ऐसी बात नहीं है तो अभी जो राजस्तान में भारत जुड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी कि क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे मैं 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 आँगा जी मैं जो हमारे पहले प्रवारी रहें उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आँगा चलिए सुड़ेंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बधाईल है और बहुत बहुत शुक्रे अपना समय निकालने के प्रभारी सुक्जिंदर सिंग रंधावाजी मेरे साथ फोन लाइन पर है सुक्जिंदर जी स्वागत है आपका न्यूसेटीन राजस्थान पर अब तो आपका राजस्थान आना जाना होता रहेगा बदा ही ले सबसे पहले मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्थान की कॉंग्रेस के बार है क्योंके मेरी थर्ड जिशन कांग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कांग्रस में है पहला मेरा सबसे काम होगा के जो कांग्रस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रूप के साथ हूँ कहा हूँ मेरा एक ही टार्गट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूँ और कॉंग्रस की सरकार तबारा है मैं कॉंगरेसी जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रहे थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था अभी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो उन्होंने का आपने कहा था कि नहीं आप कॉंगरेसी से बात कर हाँ बिलकुल मैंने बिलकुल मैं कॉंगरेसी और मेरे फादर भी PCC प्रेजेंट रहे हैं मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं पॉल इंडिया कॉंगरेस के मेटी के इसलिए मेरे खून में कॉंगरेस है मेरे दिल में कॉंगरेस है मेरे दिमार जी देखिए यहां राज कोई एगो छोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी की में जो है पीशे नहीं जाती अगर एग्वेस्ते के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में यह अपनी एगो अपना इजे के मैं बड़ा हूं मैं चोटा हूं वो बाते लोग नहीं हराते, जब भी हराते है दे गाथे कांग्रस को लोग नहीं हराते है, जब भी कोई हराते है तो कांग्रस के लीडर ये एक दूसरे की ठांग खीच कर उसको वही को बुह तो एक कांग्रिस को में इन दुए तो यह बरा चैलेंज कर दो traveling ऊजाएगा! जिन्मीर जी मुझे बात बताए कि आप जो नाम राजस्तान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं उन से आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉंडरिसी की तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए नए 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 डेके गैलोड साब जब जूद कांगरस में थे तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराणा रिलेशन है और आज नहीं जब में टूट में तौजन्ट सेविंटीन की एलेक्शन हुई तो ये हमारे इंचार्ज थे तो इन के साथ भी मेरा बहुत फैमिलेशन है जो रिजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे उनके रिजमा जी है उनके मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प् हम कभी कॉंगर्स का नुक्सान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं ये मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपिरियंस से बता रहा हूं मै ने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुगजंदर जी ये लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे है इसलिए उनको हटाया किया अब एक न्यूटरल परस्नेलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परस्नेलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना स इसे बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जूरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो दिखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कोमेंट चला है कोई फैमडी की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा है आपको तुस चली हमने खड़े होते देखा है आप अब अधर सेंग के खिलाब जब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं मैं पार्टी के लिए बोलता हूं मैं सबसे बड़ा कर दा क्या हूं अब ही भी फिलाल वहाँ से यहां पर आने के बाद तो और भी चीजें पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है ने चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता क्योंकि चैलेंज वह सादमी को लगता है जो निया पॉलिटक्स में हो चैलेंज उसको लगता है जो इसने पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से अगर दूसरी पार्टी में आ जाए उन आदमें के लिए चैलेंज होता है जो कॉंग्रस के पदाशी हैं उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पर पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहा है तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है कि भी तुर्णानिक साब साथ, रहे हैं धेर बाबाबा नानिक से करतारपुर छी वही और ही व्हारी वकारीडर है करनानिक है पर राजस्तान में जो तरह के अलात हैं बहुत जादा कर्रिपा की जरुदस पढ़े हैं कोईलात नहीं है अगर चैलिज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय ठीक करने के लिए तो यह नितास्तिन में ठीक हो जाता है तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे मैं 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 आऊंगा जी मैं जो हमारे पहले परवारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जहांके चीमनिस्त है और सभी से बाठ करके एक कादी दिन में आऊंगा चलिए सुगजिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बधाईल है और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए राजस्तान आना जाना होता रहेगा बदाईले सबसे पहले मैं निया नहीं हूँ मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और नाइंटिन ने कॉइंटी वान में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इस तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्थान के कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंके मेरी third generation Congress में है 100 साल से मेरा परवार कांगरस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो Congress का वरकर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस कुरॉप के साथ हूं कहां हूं मेरा एक ही टार्गेट होगा कि में कॉंग्रसी हूँ सुक्जिंदर जी Стथ creep अभी मैंने बताया हमारे reporter से मेरी बात जीत हो रही थी कि आपसे एक बार media ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम future CM से बात कर रहे हैं तो उन्होंने कहा नहीं आपने कहा था कि नहीं आप Congress से बात कर रहे हैं आप बिलकुल मैंने बिलकुल मैं Congress और मेरे फादर भी PCC President रहे हैं मेरे फादर प्रभारी भी रहती रहे हैं All India Congress Committee के इसलिए मेरे खून में Congress है मेरे दिल में Congress है मेरे लेकिन सुक्जिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिती है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी Congress के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे देखिए अगर इगो छोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी की पीशे नहीं जाती अगर इगो इस्ते के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में कॉंगर्स को कभी Congress का वर्कर नहीं हराता जब भी हराता है Congress को लोग नहीं हराते जब भी कोई हराता है Congress के लीडर ही एक दूसरे की टांग खीच कर उसको वही तो इस्तिती राजस्थान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा देखे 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 जे ऐसी बात नहीं है हम Congress के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले बर्बारी है मैं उनसे भी मिलूंगा और जो लेडर हैं उनकी meeting करेंगे और Congress को मजबूत करेंगे ऐसी कोई बात नहीं है जिन्म जी मुझे बात बताए कि आप जो नाम राजस्तान से सबसे जादा सामने रहते हैं उनसे आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉंगरेसी के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए नए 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 देखे गैलोड साब जब जो तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराणा रिलेशन है और आज नहीं यह हमारे जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इंचार्ज थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमली रिलेशन है जो रिजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे उनके रिजमा जी है उनके मेंसेज उनके मेरे मज़र की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिलकुल बहु में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंगर्स का नुक्सान नहीं करेंगे यह एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूँ तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान है यह मैं अपन उससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया किया अब एक नीट्रल परसनेलिटी आई है जो दोनों को चानती है लेकिन वो ऐसी परसनेलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाले का कट देखें दमाग से नहीं हूँ मैं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूँ जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टर्ड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे है जो एसे चलूंगा अगर कड़ाई की जुरूद पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिस्प्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है जा कोई घर चलाना है कोई फैमिली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तुस्ट्रिक्ट हमने खड़े होते दिखा है आप अमरेंदर सिंग के खिलाफ जब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं पार्टी के लिए बोलता हूं मैं सबसे बड़ा का अमरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था जब मैंने देखा क मरेंदर सिंग का नफसान कर रहा है सबसे पहले मैंने उनके गेंस्ट में मैंने उनको रिजान कर दिया था कि जी लो आपनी उठाओ मैंनी आपका मिनस्तर रहूंगा तो ऐसी बात नहीं है जो दिल से कांगर्स के बात करेंगे कांगर्स को आगे लिका जाएंगे और कांगर मेरे को तो कोई नहीं लगता क्योंकि चैलेंज वसा आदमी को लगता है जो निया पॉल्टक्स में हो चैलेंज उसको लगता है जो इसमें पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से आगर दूसरी पार्टी में आ जाए उन आदमें के लिए चैलेंज होता जो जो आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है, आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है, तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पे पहुँच गए, कि लोग खुल कर बोल रहा है, जो परभारी होत है वो चार साल से उन्तजार क कार रहा है कि भाई सारी पोस्टर भर एं लेकिन पोस्टों पर कोई आकर offense नहीं रही है, नामी नहीं सामने आ रहा है देखे देखे टाइम तो लगाना पड़ेगा मेरे को भी देखना पड़ेगा और देखना पड़ेगा करेंगे देखे वाई गुरू करेगा करेगा मैं भी वहां से हूँ जहाँ से कुरू नारिक साथ 18 से रहे हैं अदिर बाबा नारिक से कर्थार नारिकसाथQuovर साब वह ब्रॉर नारिक तरिफा क गर्टार्पॉरम यहां से कर्पासे हम ठाएगे औरॉर्छ Walkis अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे लिकिन 2023 के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय है ठीक करने के लिए तो यह नितास्तिन में ठीक हो जाता है कोई ऐसी बात नहीं है तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे जो हमारे पहले प्रभारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलिए सुगजिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बातचीत हो कि आप तो इलेक्शन सब्सक्राइब हाई मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंगे चलिए सुखिंदर जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका कल राजु का मर्डर रजस्तान के नए प्रभारी सुक जिंदर सिंग रंधावा जी मेरे साथ फोन राइन पर है। सुक जिंदर जी स्वागत है आपका न्यू सेटीन राजस्तान पर। अब तो आपका राजस्तान आना जाना होता रहेगा, बढ़ा ही ले सबसे पहले मेरे निया नहीं हूँ, मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए निया नहीं हूँ, क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर राजस्तान में ही रही है तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें, देखी रहें देखो राज्सस्थान की कॉंगरस के बारे में, कॉंगरस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंगर्स है जो कॉंगर्स का वर्कर है जो कॉंगर्स की बैक पून है क्योंके मेरी थर्ड जिनेशन कॉंगर्स में है सौ साल से मेरा परवार कॉंगर्स में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंगर्स का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सभी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रुप के साथ हूं कहां हूं मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूँ और कॉंगर्स की सरकार तबारा है मैं कॉंग्रेसी हूँ सुझिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रहे थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो उन्हो यहां राजस्थान में जो स्थिति है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हां देखे अगर इगो शोर दे तो पार्टी की बात करे थो फिर कभी पॉट्टी की पीशे नी जाती अगर एग्वेस्सके हैं हम तो फिर पार्टी का नुकसान होता है मेरे खाल में ये अपनी एगो अपना जे मैं बड़ा हूँ मैं छोटा हूँ वो बाते छोड़कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कांगर्स के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूंगा और जो लेड़ रहा हैं उनके मीटिंग करेंगे और कांगर्स को मजबूत करेंगे ऐसी कोई बात नहीं है जिनमें जी मुझे बात बताए कि आप जो नाम राजस्तान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं उन से आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉंगरेसी के तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए नहीं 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 डेके गैलोड साब जब जूट कॉंगरेस में थे तो मेरे फादर उस ताइम पीसिसी प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराणा रिलेशन हैं और आज नहीं जब में टूट में तौजन्ट सेविंटीन की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इंचा जमा जी हैं उनके मेंसेज उनके मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी हम लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल बिल्कुल यह कॉंगरस एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीरी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंगर्स का नुकसान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं ये मैं अपने अब तक के पर्सनल एक्सपिर जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूँ और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया किया अब एक न्यूट्रल पर्सनलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वह ऐसी पर्सनलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाले का कट देखे जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँग अगर कड़ाई की जुरूद पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कोमेंट चलानी है जा कोई घर चलाना है कोई फैमडी की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तुस्टि ली हमने खड़े होते देखा है आप अन्दर सिंग के खिलाप कोई कुछ बोल नहीं शक्ता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं पार्टी के लिए बोलता हूं मैं सबसे बड़ा कर अमरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था जब मैंने देखा कि अमर के बात करेंगे कॉंगर्स को आगे लिका जाएंगे और कॉंगर्स को पुछ में राजस्ताम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ें पता चलेंगी लेकिन व उसी पार्टी में आजए उन आदमेंवेंश के लिए चैलेंज होता है जो zooming के पदाशई ही हैं उनके लिए कोई चेलेंज दी पार्टी ब forg вторuber आज़े और वो इंअ पार्शल होकर पार्शयल तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे भरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है देखे देखे टाइम तो लगाना पड़ेगा मे पर राजस्तान में जिस तरह के आलादें बहुत ज्यादा की जरुरत बढ़ेगा कोई नहीं है इसकोई बात नहीं है पंजाब में बहुत थे तो ऐसे आते हैं अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी दोज़एट तेईस के आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय है ठीक करने के लिए तो यह नितास्तिन में ठीक हो जाता है कोई ऐसी बात नहीं है तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप आपको आपका राजस्तान के नए प्रभारी सुखजंदर सिंग रंधावा जी मेरे साथ फोन लाइन पर है सुखजंदर जी स्वागत है आपका न्यूस एटिं राजस्तान पर अपका राजस्तान आना जाना होता रहेगा बदाईल है सबसे पहले तेंक यू मैं निया नहीं हूँ मेरे ग्रेंड फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए निया नहीं हूँ क्योंकि मेरे ग्रेंड फादर राजस्तान में ही रही है तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जूरी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्थान के कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जिनेशन कॉंग्रस में है سو سال سے میرا پروار کانگرس میں है पहला मेरा सबसे काम होगा के जो کانگرس का वर्क कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सभी को दिया जाएगा हर लिडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस करो सबुशन ws नहीं हो गाना कि मेरा कि कांु Championship की है कि Kab点 qué सब्सकें मैं कॉर्प हूं नहीं है। आपने कहा था कि नहीं आप में कांग्रिसी से बात कर्रें भी PCC प्रेजेंट रहे हैं, मेरे फादर प्रभारी भी रहती रहे हैं, All India Congress Committee के, इसलिए मेरे खून में Congress है, मेरे दिल में Congress है, मेरे दिल में Congress है. लेकिन सुखजिंदर जी, देखिए, यहां राजस्थान में जो इस्थिती है, उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी Congress के लिए बनी थी, और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे. देखे, अगर एगो छोड़ दे, तो पार्टी की बात करे, तो फिर कभी पार्टी की पीशे नहीं जाती, अगर एगो इस्थित के हैं हम, तो फिर पार्टी का नुकसान होता है, मेरे खाल में यह अपनी एगो, अपना, जे, मैं बड़ा हूँ, मैं चोटा हूँ, वो बाते छोड़ कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए, तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी, कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वरकर नहीं हराता, जब भी हराता है तो कॉंगर्स को, लोग नहीं हराते, जब भी कोई हराता है तो कॉंगर्स के लीडर ही एक दूसरे की टांग हीच कर उसको बस वही तो इस्तिती राजस्थान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कांगर्स के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और कांगर्स को मजबूत करेंगे यह कोई बात नहीं है जिन्म जी मुझे बात बताए कि आप जो दो नाम राजस्थान से सबसे ज़्यादा सामने रहते हैं उनसे आपके पसनल रिलेशन्स हैं पहले से यह सिर्फ एक कांगर्स के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए नए ने ने देखे गैलोड साब जब जूट कांगर्स में थे तो मेरे फादर उस टाइम पीसी सी प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इन चाहल थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमली लेशन है तो रिजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे उनके रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल बिल्कुल यह कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे यह यह हमरे अशा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूँ तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुखजंदर जी यह लेना चाहता हूँ कि देखिए इ ऐसी परसनलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाले का कड़ देखे मैं मैं पार्टी को कॉंगर्स पार्टी का वरकर दमाग से नहीं हूँ मैं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूँ जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सतकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्ट आप दिया हैं जब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आपने पार्टी के लिए बोलता हूं मैं सबसे बड़ा सिंग का सपोर्टर भी ता जब मैंने देखा किमरेंदर सिंग का कांगर्स का नप्सान कर रहा है जबसे पहले ने उनके गेंस्ट में केमिने मे तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको, इसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने केबाद तो और भी चीजसे पता चलेंगी, लेकिन वहां से देखने addressed मेया सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है Kenneth मेरे को तो कोई नहीं लगता क्योंकि चैलिंज उसा अदमी को लगता है जो निया पॉल्टक्स में हो चैलिंज उसको लगता है जो इसमें पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से अगर दूसरी पार्टी में आजाए उन आदमें के लिए चैलिंज होता है जो जो कॉंगरस के पदाशी हैं उनके कोई चैलिजनी पार्टी ने लेकिन देखिए चुकि आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वह नजर थे था इंतसार करता है वह चार सौ से अंतजार कर रहा कि सारी प्स वां फेलेन लेकिन पोस्टों में पर आ आकर बैठी निए रहा मीना मीनी सामने आ रहे दिए ओर टाइम तो हो अकुआ बहुत ज्यादा क्रिपा की ज़रुत पड़ेगी आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय करने के लिए तो अभी जो राजस्तान में भारत जुड़ो यातरा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आपको राजस्तान आएंगे जो हमारे पहले परवारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलिए सुगजिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है और बहुत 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 शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बातचीत होगी आप तो इलेक्शन सब्सक्राइब करेंगे मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसका मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है तो आप वैसे भी सुनी रहे देख ही रहे देखो राजस्थान के गाउंग्रस के बारे में पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्रानी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जिनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है पहला मेरा सबसे काम होगा के जो कॉंग्रस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रुप के साथ हूं कहा हूं मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी ह पूछा था भी कुछ सामय पहले की बात है कि क्या हम future CM से बात कर रहें तो उन्होंने कहा नहीं, आप काहा था कि नहीं, आप Congress से बात कर रहें हां बिल्कुल मैंने मैं बिल्कुल मैं कॉंगरस जी और मेरे फादर भी PCC प्रेजिजिन्ट रहे हैं, मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं, All India Congress Committee के, इसलिए मेरे खून में कॉंगरस है, मेरे दिल में कॉंगरस है, मेरे दिमार सुखजिंदर जी देखिए, यहां राजस् इगो छोड़ दे तो फिर कभी पार्टी की जो है पीशे नहीं जाती है अगर आगउ स स veel फिर पार्टी का नखसान होता है मेरे खैल में इपनई यइगो अपना के मैं बड़ा हों मैं चोटा हो वा बाते चोड़कर कांगरस की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वर्कर नहीं हराता है जब भी हराता है दे कॉंगर्स को लोग नहीं हराते जब भी कोई हराता है दे कॉंगर्स के लीडर ही एक दूसरे की टांग खीच कर उसको बस वही तो इस्तिती राजस करेंगे हैं कोई बात नहीं है आप जो नाम राजस्तान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं उन से आप आपके पर्सनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉमरेसिं के तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए है नहीं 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 देखे गैलोड साब जब जूट कॉंगरस में थे तो मेरे फादर उस टाइम पी से सी प्रेजिडेंट थे हैं अचा हाँ जी है उनके मेंसेज उनके मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी हम लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिलकुल बिलकुल ये कॉंगरस एक परवार के रूप में चलती है ये पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंगरस का नुक्सान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं ये मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपिरियंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुखजंदर जी ये लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया किया अब एक न्यूटरल परस्नेलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परस्नेलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है ब यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूद पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है जा कोई घर चलाना है कोई फैम पार्टी के लिए बोलता हूँ मैं सबसे बड़ा के अमरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था जब मैंने देखा के मरेंदर सिंग कॉंगर्स का नपसान करा है सबसे पहले मैंने उनको रिजान कर दिया था कि जी लो आपनी उठाओ मैंनी आपका मिनिस्तर रहूंगा तो ऐसी यहाँ पे आने के बाद दो और भी चीजसें पता चलेंगी लेकिन वहाँ से देखने में सबसे बड़ा चेलेंज क्या लगता उनाद्में के लिए चेलेंज होता है, जो जो कांग्रेस के पदाइशी ही हैं, उनके लिए कोई चेलेंज निए पार्टी. आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहे है जो परभारी होते है अगर वो इंपार्शल होकर पार्श्यलिटी नहीं करेगा तो वो सभी के साथ एक चैसा चरेगा तो कोई प्रावल्म नहीं आएगी तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे ब यहां से कुर्णानिक साथ 18 साल रहे हैं डेरबा बाबा नानिक से करतारपुर साथ वहीं कारीडर है और गुर्णानिक साथ की करपा से हम पर राजस्तान में जिस तरह के अलात हैं बहुत जादा करीपा की ज़रुद पढ़ेगी आप पिल्कुल कोई ने कोई अलात नहीं है अला बिल्कुल ठीक हैं ऐसी कोई बात नहीं है पंजाब में बहुत थे तो ऐसे आते हैं अगर चैलिज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय है ठीक करने के लिए तो यह अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे मैं मैं आऊंगा जो हमारे पहले परवारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जांकि चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक कादी दिन में आऊंगा चलिए सुक जिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है और बहुत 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 शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे आपसे कई बार बातचीत होगी अब तो इलेक्शन से मिलेंगे हर रोज मिलेंगे बता ही लें सबसे पहले मैं निया नहीं हूँ मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और नाइंटिन क्विटी वान में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए निया नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फादर राजस्तान में ही रही है तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्तान की कॉंग्रेस के बारे में कॉंग्रेस पहले भी बहुत मजबूत रही है औ और जो प्रानी कॉंग्रस है, जो कॉंग्रस का वर्कर है, जो कॉंग्रस की बैक पून है, क्योंकि मेरी थर्ड जिनेशन कॉंग्रस में है, सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है, पहला मेरा सबसे काम होगा, के जो कॉंग्रस का वर्कर है, उसको उसका जो मिलना चाहिए, जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सभी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रुप किस के साथ हूं कहा हूं मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्र की सरकार तबारा मैं कॉंग्रेसी से बात कर रहे हैं आपने कहा था कि नहीं आप कॉंग्रेसी से बात कर रहे हैं बिलकुल मैंने बिलकुल मैं कॉंग्रेसी और मेरे फादर भी PCC प्रेजेंट रहे हैं मेरे फादर प्रभारी भी रहती रहे हैं वाल इंडिया कॉंग्रेस देखिए यहां राजस्थान में जो इस्थिति हैं उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हाँ देहे अगर इगो धो एगो खोर दे झार्ण में हम्हें एपनी-गो अपना ने में बड़ा ऑउँ मैं छोटा हूं वो बाते छोड़कर कोंगर्स की की बात करनी चाहिए तो कंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगा जब भी हराता है लीडर ही इसी बात नहीं हम कंगर्स के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं, मैं उनसे भी मिलूँगा, और जो लेडर हैं, उनके मीटिंग करेंगे, और कांगरस को मजबूत करेंगे, ऐसे कोई बात नहीं है, राजस्तान जी मुझे बात बताए, क्या आप जो दो नाम राजस्तान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं, उनसे आप आपके प इसी सी प्रेजिडेंट थे, मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रेलेशन है, और आज नहीं यह हमारी जब में टूट में टूजन सेमेंटीन की एलेक्शन हुई, तो यह हमारे इंचार्ज थे, तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमली लेशन है, जो रजेश पाइलेट थे, जो मेरी शादी में भी आये थे, उनके रजमा जी है, उनके मेसेज, उनके मेरे मज़र की, मेरे फादर, मुझे सबी हम, रजेश पाइलेट जी, लोग जानते हैं कि संतोक सिंगरंदावा और रजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा, बिल्कुल भी, यह कॉंग्रस एक एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है, जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूँ, तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा, क्योंकि आप किसान हैं, यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, मैंने देखा है आप में वो किसानी वाल हो रहे हैं, इसलिए उनको हटाया किया, अब एक न्यूटरल परसनलिटी आई है, जो दोनों को जानती है, लेकिन वो ऐसी परसनलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है, तो वो बोल भी देती है, बिना जिचके, बिना सामने वाले का कट देखे हैं, जो दिल से बात क करेगा, उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे है, मैं तो ऐसे चलूँगा. अगर कड़ाई की जुरूद पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे? निक राड़, जो दिखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिस्प्लन लाने के लिए, चाहे कॉमेंट चलान है, कोई फेमडी की बात है, स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा. आपको तुस्ट्रिक हमने खड़े होते देखा है, अमरेंदर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे. आप ने देखे, मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ, मैं सबसे बड़ा के तो ऐसी बात नहीं है, जो दिल से कॉंगर्स के बात करेंगे, कॉंगर्स को आगे लिका जाएंगे और कॉंगर्स को पूंगर्स में मजबूत होगी. तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको? अभी फिलाल वहां से देखे, यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ेंगे पता चलेंगी, लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है? उन आदमेंगे लिए चैलेंज होता है, जो कॉंगर्स के पदाइशी हैं, उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी. लेकिन देखे, चुकी कॉंगर्स, आपके तो ब्लड में कॉंगर्स है, आप जानते हैं कि कई चीज़ों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है, तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गये, कि लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं नहीं सामने आ रहे हैं, देखे, देखे टाइम तो लगाना पड़ेगा, मेरी को भी लगाना पड़ेगा, करेंगे, देखे, वाई कुरू करेगा, किरपा करेगा, मैं भी वहां से हूँ, यहां से कुरुनानिक साहब 18 साल रहे ह हाँ हाँ डेरबा बाबा नानक से कर्तारपुर साहब वहीं कोरीडर है और गुर्णानक साहब की किरपा से हम पर राजस्तान में जिस तरह के आलात हैं बहुत ज्यादा की ज़रुपा की ज़रुद पढ़ेगी आप पिसकुल कोई ने कोई अलात नहीं है अला बिलकुल ठीक है है ऐसी कोई बात नहीं है पंजाब में बहुत थे तो ऐसे आते हैं अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी लेकिन दोज़ए थेईस के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय ठीक करने के लिए तो तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे मैं मैं आऊंगा जो हमारे पहले परवारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जहांके चीमनिस्त हैं और रोज मिलेगे जब रहेंगे चलिए सुगजिंदर जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फाजर राजस्तान में ही रही है तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी ख़बने तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो दाजस्थान के कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंगर्स में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंगर्स का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रुप के साथ हूँ, कहां हूँ, मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूँ और कॉंग्रस की सरकार तबारा हूँ मैं कॉंग्रेसी और सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रही थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो उन्होंने का नहीं आप ने कहा था कि नहीं सुखजिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिती है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हाँ तो देखे अगर अगर एगो शोड़ दे तो पार्टी की बात करें तो फिर कभी पार्टी की में जो है पीशे नहीं जाती अगर एगो इस्ते के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में यह अपनी एगो अपना जे मैं बड़ा हूं मैं चोटा ह की कोंगर्स काुच का वर्कर नहीं हराता है कंगर्स को लो का कि पालता है क्पूच को सरफ हो आए diabetic का फिर था कड़ी ने चाओक उड़क हाँ कि नविगगे तो यह टानक खिज कर ऊ Sat तो इस्थी रास-स्तान में वनी हूई है तो यह बड़ा चैलेंज ने 나 रहेंगे और कॉंग्रस को मजबूत करेंगे, ऐसे कोई बात नहीं है, राजस्तान. जिन्म जी मुझे बात बताएं, क्या आप जो दो नाम राजस्तान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं, उन से आप आपके पर्सनल रिलेशन्स हैं पहले से? या सिर्फ एक कॉंग्रस के तौ पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए है? नहीं, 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 देखे, गैलोड साब जब जूद कॉंग्रस में थे, तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे, मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है, और आज नहीं, यह हमारे जब में टूट में टू जानते हैं कि संतोक सिंगर नावा और रिजएश पाइलेट जी का कितना प्यासा, यह कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है, यह पीड़ी दर पीड़ी जो हम चल रहे हैं, वहम कभी कॉंग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे, यह यह हमरे जबार प्रवार राजस्तान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान है ये मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरेंस से बता रहा हूं मैंने देखा आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आप से एक सव हो रहे है इसलिए उनको हटाया किया अब एक नीट्रल परसनालिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परसनालिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाले का कट देखें रख़ग नहीं में नियों दिल से बार्टी को चलाना चाता हूं मैं जो दमाग से चलाएगा उसके इंट्रस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिस्प्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है जहां कोई घर चलाना है कोई फेमली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तुस चली हमने खड़े होते दिखा है आप अमरेंदर सिंग कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने दिखे मैं मैं पार्टी के लिए बोलता हूं मैं तो ऐसी बात नहीं है जो दिल से कॉंगर्स के बात करेंगे कॉंगर्स को आगे लिए कर जाएंगे और कॉंगर्स को पुछ ने गाजस्ताम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज का लगता है आपको ैसे अभी फिलाल वहाँ से देग्गी यहाँ पर आने के बाद तो और भी चीज़ेंगे पता चेलेंगी लेकिन वहां से देकने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है ने, चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता, क्योंकि चैलेंज वसा आदमी को लगता है, जो निया पॉल्टक्स में हो, चैलेंज उसको लगता है, जो इसने पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से आकर दूसरी पार्टी में आ जाए, उन आदमें के लिए चैलेंज होता है जो कॉंग्रस के पदाइशी है उनके लिए कोई चैलेंज़री पार्टी अजे लें लेकिर आ इछ बढ़ की कांग्रस कर आपके तो ब्लड में कांग्रस है आप जानते है कि कॉइ हूआ चीज़ों को पार्टी सोच समझ़ कर भी नजर अंदास करती है, तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए, कि लोग खुल कर बोल रहा है, जो परभारी होते हैं, अगर वो इंपार्शल होकर, पार्शेलिटी नहीं करेगा, तो वो सबी के साथ एक सब्सक्राइब करेगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, तो आप समझाएंगे कैसे, अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है, वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है, नाम ही न रॉणानिक साथ की करपा से हम करेंगे. पर राजस्तान में जिस तरह का हलात हैं बहुत ज्यादा करिपा की जरुद पढ़ेगी. फिसकोल कोई नहीं है, फिसकोल ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, पंजाब में बहुत थे, तो ऐसे आते हैं, अगर चैलिज्ज को एक्सेप् फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी. लेकिन दोज़ए थे इस के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है? नहीं कोई पूरा समय है. ठीक करने के लिए तो यह नितास दिन में ठीक हो जाता है, कोई ऐसे बात नहीं है. तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात फिर आप मेरी तरफ से बढ़ा ही लें और बहुत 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 शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बाचीत हो कि आप तो इलेक्शन सही नहीं मिलेंगे, हर रोज मिलेंगे, जब रहेंगे. चलिए सुक्जिंदर जी, बहुत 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 सबसे पहले? मैं निया नहीं हूँ. मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और नाइंटिन क्विटी वन में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था. तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए निया नहीं हू क्योंकि मेरे क्रेंट फादर राजस्तान में ही रही है. तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें? देखो राजस्तान की कॉंग्रेस के बारे में कॉंग्रेस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्र हुरार कांग्रस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कावर्क है उस को उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वह उन सबी दिया जाय है हर लीड़ ं मेरे लिए वो मेरा बाय है और हर आदमी की सुनीdır जाए Walore कि मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस ग्रॉप के साथ हूँ कहा हूँ मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूँ और कॉंग्रस की सरकार तबारा मैं कॉंग्रेसी से बात कर रहे हैं बिलकुल मैं कॉंग्रेसी और मेरे फादर भी PCC प्रेजेंट रहे हैं मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं और इंडिया कॉंगर्स कमेटी के मेरे खून में कॉंग्रेसी मेरे दिल में कॉंग्रेसी और इस तरह की इस्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेसी के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हाँ देखे अगर एगो शोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी की जो है पीशे नहीं जाती अगर एगो इस्ते के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में यह अपनी एगो अपना जे मैं बड़ा हूं मैं चोटा हूं वो बाते छो कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वर्कर नहीं हराता जब भी हराता है कॉंगर्स को लोग नहीं हराते जब भी कोई हराता है कॉंगर्स के लीडर ये एक दूसरे की टांग खीच कर उसको बस वही तो इस्तिती राजस्तान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज नहों जाएगा तेखिए देखिए देखिए ऐसी बात नहीं है हम कांगरस के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी है मैं उन्से भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और कांगरस को मजबूत करेंगे, अच्छी कोई बात नहीं है जिन्म जी मुझे बात बताए कि आप जो दो नाम राजस्थान से सबसे जादा सामने रहते हैं उनसे आपके पसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिफ एक कांगरस के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए नए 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 देखे गैलोड साब जब जूट कांगरस में थे तो मेरे फादर उस टाइम पीसिसी प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं यह हमारे जब में टूट में थाउजन्ट सेविंटीन की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इन चाल थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फेमिलेशन है तो रिजेश पाइलेट थे वह मेरी शादी में भी आये थे उनके रमाजी है उनके मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सब्शे पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक शेगरंडा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बि पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंगर्स का नुक्सान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान है ये मैं अपने अब तक के परसनल से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुगजंदर जी ये लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया गया अब एक न्यूटरल परस्नेलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परस्नेलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है ब का सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जूरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है जा कोई घर चला मैं मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ मैं सबसे बड़ा के अमरेंदव सिंग का सपोर्टर भी था जब मैंने देखा कि हमरेंदर सिंग काशawy का नमसान करा है सबसे पहले मैंने उनको बैसानी कोई तो जी लो आपनी उठाओ मैंनी आप कामरेस से रहूंगा तो ऐसी बार नहीं है जो दिल से कॉंगर्स के बात करेंगे कॉंगर्स को आगे लिका जाएंगे और कॉंगर्स को पुझने गाजस्ताम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ेंगे लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है अना आदमें के लिए चैलेंज होता है जो कांग्रस के पदाशी है उनके लिए कोई चैलेंज दी पार्टी आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहा है तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है करेंगे यक खुरुफ करेंगे मैं भी वहां से हूं यहां से कुर्णानिक साभ थारा शाल रहे हैं तो कोई नहीं है कोई कोई पी ठीक है ऐसी कोई बात में है पंजाब में बहुत थे तो ऐसे आते हैं अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे करने के लिए तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यातरा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जूड़ेंगे जो हमारे पहले परबारी रहें उनसे बात करूंगा जो जांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलि सुक जिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाई लें और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बातचीत होगी अप तो इलेक्शन से निकालने के लिए आए मिलेंगे मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंगे चलि सुक जिंदर जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका में 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाओं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फाजर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्थान की कॉंग्रेस के बारे में कॉंग्रेस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रेस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंग्रस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस कुरुप के साथ हूं कहा हूं मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूं और कॉंग्रस की सरक मैं CONGRESSI से मेरी बात जीत हो रही थी, मैं से एक बार मेडिया ने पूछा था है, क्या हम FUTUR C.M से बात कर रहRहे हैं, आपने कहा था कि नहीं, आप कONGRESSI से बात कर रहे हैं हाँ बिलकुल मैंने बिलकुल मैं कॉंगर्स ही और मेरे फादर भी PCC प्रेजेंट रहे हैं मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं और इंडिया कॉंगर्स कमेटी के इसलिए मेरे खून में कॉंगर्स है मेरे दिल में कॉंगर्स है मेरे लेकिन सुखजिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो इस्थिति है उस तरह की इस्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे जाओगर worship के हैं हम तो फिर पार्टी की रहुता हनुखान अपनी आपना इगो में बढ़ा हूं चोटा हूं वो बातें खोड़ कर कंगरस की बात करनी चाहिए तो कंगरस कभी पीशे नी जाएगी कंगरस को कभी कंगरस का वरकर नहीं हराता, जब भी हराता है दे कॉंगर्स को, लोग नहीं हराते, जब भी कोई हराता है दे कॉंगर्स के लीडर, यह एक दूसरे की टांग खीच कर उसको. बबस वही तो स्थिती राजस्तान में बनी हुई है, तो यह बड़ा चैलेंज नहों जाएगा. देखे देखे देखे। ऐसी बात नहीं है। हम कॉंगर्स के लिए कठे काम करेंगे. और जो पहले पर्बारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा. और जो लेद रहे हैं, उनकी मीटिंग करेंगे और कॉंगर्स को मुझबूत करेंगे. पर चुम्हें कोई बात नहीं ہے. आप जो नाम राजस्तान से सबसे जादा सामने रहते हैं उन से आप आपके पस्नल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉंगरेसी की तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए ने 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 देखे गैलोड साब जब जूट कॉंगरेस में थे तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज ने यह हमारे जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इंचार्ज थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैम जी है उनके मेंसेज उनके मेरे मज़र की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिलकुल बिलकुल यह कॉंगरस एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी का नुकसान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूं तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया किया अब एक नूट्रल परसनलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परसनलिटी है कि अगर उसके दिल में उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है जा कोई घ घर चलाना है कोई फेमडी की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तुस चली हमने खड़े होते देखा है आप अमरेंदर सिंग कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं मैं पार्टी के लिए बोलता हूं मैं सबसे बड़ा के अमर तो ऐसी बात नहीं है जो दिल से कॉंगर्स के बात करेंगे कॉंगर्स को आगे लिका जाएंगे और कॉंगर्स के गाजस्ताम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है कि चैलेंज 최 brush सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो नाजर अंदास करने का तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं सामने आ रहा है मैं और किर्पा करें हैं मैं भी और केंसे ओड़ाउन कारी लाजसान कोईब्सक्राइस हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, पंजाब में बहुत थे, तो ऐसे आते हैं, अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे? लेकिन दोज़ाइट थेईस के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है? तो अभी जो राजस्थान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, राहूल गांधी की, क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्थान आएंगे, उससे जुड़ेंगे? मैं आँगा जी, जो हमारे पहले प्रभारी रहे हैं, उनसे बात करूँगा, जो जहांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी, एक आदे दिन में आँगा. चलिए सुगजिंदर जी, एक बार फिर आप मेरी तरफ से बधाईल हैं, और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए, आगे भी आपसे कई बार बातचीत हो कि आप तो इलेक्शन से निकालने के लिए, हाँ मिलेंगे, हर रोज मिलेंगे, जब प्रहेंगे. चलिए सुगजिंदर जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका. हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था. तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूँ, क्योंकि मेरे क्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है. तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी ख़बने तो आप वैसे भी सुनी रहें, देखी रहें? देखो राजस्थान की कॉंग्रेस के बारे में कॉंग्रेस पहले भी में बहुत मजबूत रही है। और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंके मेरी थर्ड जो नेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंगर्स में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंगर्स का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी, ऐसा नहीं होगा कि मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस group के साथ हूँ, कहा हूँ, मेरा एक ही target होगा कि मैं congresy हूँ और congres की सरकार तपरा हूँ हाँ, मैं congresy हूँ, सुक्जिंदर जी, अभी मैंने बताया हमारे reporters से मेरी बात जüt हो रही थी कि आप एक बार media ने पूछा था आभी कुछ सवय की बात है कि हम future CM से बात कर रहे है तो उन्होंने कहा नहीं आप Congress से बात कर रहे हैं सोख puppies मेरे खौन मेरे काउन्प में मेरे दिल में कॉंग्रेस है मेरे लेकिन सुखजिंदर जी देखिए यहां राजस्थान में जो स्थिती है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हाwn व हो देखे देखे अगर एगो शो लेड़ को एगो छोड़ को लोग नहीं हराते हैं को लीडर की एक दूसरे की टांग खीच कर उसको बस वही तो इस्थती राजस्थान में बनी हुई है तो यह बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कांगरस के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले सबसे ज़्यादा सामने रहते हैं उन से आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से यह सिर्फ एक कांगरस के तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए है नहीं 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 डेके गैलोड साब जब जूद कांगरस में थे तो मेरे फादर उस टाइम प्रेजिडेंट थे हैं अचा हाँ हाँ तो इनके साथ ही मेरे बोहत है यह जो मेरी शादी में भी आए थे ह। ना उस मेरे मजर की मेरे फादर नहीं सबी हम आपालेट जी लूग जानते हैं कि चुन्तोर सिंगरनदावार जी का कितना प्यासा लेक कंगरस से एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंगर्स का नुकसान नहीं करेंगे यह एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूँ तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि मैं अपने अब तक के personal experience से बता रहा हूँ मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंच आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुगजंदर जी यह लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं के बिना सामने वाले का कड़ देखें मैं यह मैं आइका पाटी का वरकत दमाग से नहीं हूं मैं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूँ हम जो माग से चलाएगा गा वो उसके वेस्टेड़ इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा, उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं, मैं तो ऐसे चलूँगा। अगर कडाई की जुरूद पड़ेगी तो आप कडाई को भी अपनाएंगे। जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है, जहाँ कोई घर चलाना है, कोई फैमली की बात है, स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा। आपको तिस चली हमने खड़े होते देखा है, आप अमरेंदर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे। हाँ, ने देखे, मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ, मैं सबसे बड़ा के अमरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था, जब मैंने देखा के अमरेंदर सिंग कॉंगर्स का निपसान का रहा है, सबसे पहले मैंने उनको रिजान कर दिया था कि जी लो आपनी उठाओ, मैंनी आपको, ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़े पता चलेंगी, लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है? ने, चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता है, जो निया पॉल्टक्स में हो, चैलेंज उसको लगता है, जो इसने पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से अगर दूसरी पार्टी में आजए, उन आदमेंगे लिए चैलेंज होता है, जो कॉंगरस के पदाशी हैं, उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी. आपके तो ब्लड में कॉंगरस है, आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है, तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए, कि लोग खुल कर बोल रहा है. तो आप समझाएंगे कैसे, अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है, वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है, नाम ही नहीं सामने आ रहा है. देखे, देखे, टाइम तो लगाना पड़ेगा, मेरे को भी देखना पड़ेगा, और देखना पड़ेगा, करेंगे, देखे, वाई गुरू करेगा, किरपा करेगा, मैं भी वहां से हूँ, यहां से कुरुनानिक साहब 18 साल रहे हैं, डेरा बाबा नानिक से करतारपूर सा है, ऐसी कोई बात नहीं है, पंजाब में बहुत थे, तो ऐसे आते हैं, अगर चैलिज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे? लेकिन दोज़ए तेरीस के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है? तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, राहूल गांधी की, क्या हम ये एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे, उससे जुड़ेंगे? मैं आँगा, जो हमारे पहले प्रभारी रहे हैं, उससे बात करूँगा, जो जांके चीमनिस्त हैं, और सभी से बात करकी, एक राज दिन में आँगा. चलिए सुगजिंदर जी, एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल हैं, और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए, आगे भी आपसे कई बार बातचीत होगी, आप तो इलेक्शन समय निकालने के लिए, हाँ मिलेंगे, हर रोज मिलेंगे, जब चलिए सुगजिंदर जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फाजर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्थान की कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्रानी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जिजनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंग्रस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रुप के साथ हूं कहा हूं मेरा एक ही टार्गट होगा कि मैं कॉंग्रसी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रही थी कि आपसे एक बार उर मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय की बात है क्ला मुणिया से स्ब्सक्राइबेंप कॉंगर्सी से बात कर रहा है उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे। तो कॉंग्रेस कभी पीशे नहीं जाएगी, कॉंग्रेस को कभी कॉंग्रेस का वर्कर नहीं हराता है, जब भी कोई हराता है, कॉंग्रेस के लीडर ही एक दूसरे की टांग खीच कर उसको गिर देए। आप जो दो नाम राजस्तान से सबसे जादा सामने रहते हैं, उनसे आपके पसनल रिलेशन्स हैं पहले से? या सिफ एक कॉंग्रेस के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए? नहीं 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 देखे, गैलोड साब जब जूसरे कांग्रेस में थे तो मेरे फादर उस टाइम पीसिसी प्रेजिडेंट थे। मेरा इनके साथ भी बहुत पराणा रिलेशन है और आज नहीं जब मेरे 2017 की इलेक्शन की हुई vida की अजिए हमारे इन चाहुँ थे लोग जानते हैं कि संतोक सिंगरनावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल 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 ये कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है ये पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्तान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूं तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं ये मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर या आरोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया गया अब एक न्यूट्रल परस चलाना चाहता हूं जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सतकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जूरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई का को भी अपनाएंगे नि आपको तुसटिक हमने खड़े होते देखा है आप अपको अमरेंदर सिंग के खिलाफ जब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं पार्टी के लिए बोलता हूं मैं सबसे बड़ा का मरेंदर सिंग का सपोर्टर भी था जब मैंने देखा कि मेरेंदर सीन कांगर्स का नफसान कर impresion का रहा है. a असी बाद नहीं है जो दिल से कॉंगर्स कांगर्स का पुम fracture करें गे। कांगर्स को आगे लिए कर जाएंगे 하고 in part mental का के लिए मजबूत होगी. आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिला अवां से यहां प्रिया आने के बाद तो और भी चीज़ेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैल्रेंज के लगता है ने चैलिंज मेरे को तो कोई ने लगता क्योंकि चैलर इस आदमी को पदाइशी है, उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी. ने लेकिन देखिए, चुकि कॉंग्रिस, आपके तो ब्लेड में कॉंग्रिस है, आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है, तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि आप समझाएंगे कैसे, अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है, वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि सारी पोस्टे भरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है, नाम ही नहीं सामने आ रहा है, देखे, देखे, टाइम तो लगाना पड़ेगा, म करें देखे, वाई गुरू करें गा करेगा, मैं भी वहाँ से हूँ, यहां से खुरूनानक सहर्व ऩाहरा साल रहें हैं, देराबा बाबानानक से करतारपूर साब वहीं कोरीडर है, और गुरूनानक सहर्व की करपा से हम करेंगी. भी पर राजस्तान में जिस तरह कर Сाव Podcast क्रिपा की ज़रुद पढ़ेगी आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय करने के लिए तो यह नितास्ति में ठीक हो जाता है कोई ऐसे बात नहीं तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे जो हमारे पहले परबारी रहें उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त है और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलि सुग जिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बातचीत होगी आप तो इलेक्शन से निगे मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंगे चलि सुग जिंदर जी बह ही ने सबसे पहले मैं निया नहीं हूं कि मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और नाइंटिन कौटी वान में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए नहीं हूं क्य ही रही है तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जूरी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्तान की कॉंग्रेस के बारे में कॉंग्रेस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रेस है जो कॉंग्रेस का वर्कर है जो कॉंगरस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जिनेशन कॉंगरस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंगरस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंगरस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वह उन सभी को दिया जैगा हर लीडर मेरे लिए वह मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा के मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रुफ के साथ हूँ कहां हूं हूँ मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंगरसी हूँ और कॉंगरस की सरकार्थ सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रही थी कि आपसे एक मेरे दिल में गॉंग्रस है मेरे दिमार सुक जिंदर जी नहीं देखे यहां राजस्थान में जो स्थितिय हैं उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हाँ देखे अगर एगो शोर तो पार्टी की बात करें तो पर्टी की पीशे नहीं जाती, अगर एगोस्तिक ह undert के हैं हम तो फिर पर्टी की नुकसान होता है ये अपने इगो आपना के मैं बड़ा हूं मैं चोटा हूँ वो बाते छोड़ कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वर्कर नहीं हराता है जब भी हराता है तो कॉंगर्स को लोग नहीं हराते, जब भी कोई हराता है, कॉंगर्स के लीडर ही एक दूसरे की टांग खीच कर उसको बस वही तो इस्तिती राजस्तान में बनी हुई है, तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा नहीं आप जब शूसरे को ज़तों बनादा दूसरे के लाजस्तान में एक प्रवारी है नहीं है उसक्यूस जिनीड जी, मुझा बात बताएंजू के आप लुद से जादा सामने रहतें उन से आपके personal relations हैं पहले से या सिर्फ एक कांगरेसी के तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए नए ने ने देखे गेलोड साब जब जूद कांगरेस में थे तो मेरे फादर उस ताइम PCC प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराना relation है और आज नहीं यह हमारे जब में 2017 की election हुई तो यह हमारे इंचार्ज थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत family relation है तो रिजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे उनके रिजमा जी है उनके मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिलकुल भी यह कांगरस एक पर प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूं तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान है यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बात किसी एक गुट के साथ हो रहा है इसलिए उनको हटाया गया अब एक न्यूट्रल परसनलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परसनलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाले का कट देखे मैं मैं का पार्टी का वर्करत दमाग से नहीं हो मैं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूं जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिस्प्लन लाने के लिए चाहे कोमेट चलानी है जहां कोई घर चलाना है कोई फैम्ली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा हम् हम आपको तो स्ट्रिक्ट अमने खड़े होते दिखा है आप अमधर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं मैं पार्टी के लिए बोलता हूं मैं सबसे बड़ा का तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ में पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता क्योंकि चैलेंज वहां सादमी को लगता है जो निया पॉल्टक्स में हो, चैलेंज उसको लगता है, जो इसमें पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से आगर दूसरी पार्टी में आ जाए, उन आदमें के लिए चैलेंज होता है, जो कॉंग्रस के पदाशी ही हैं, उनके लिए कोई चैलेंज दी पार्टी. आपके तो ब्लेड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहे है जो परभारी होत करता है वो चार साल से इंता зар कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बढ़ें लेकिन पोश्टों पर आकर तो लगाना पड़ेगा मेरे को बिश्या पड़ेगा करेंगे दे कि करफा करेंगे मैं भी वहां से हूँ जहां से कुर्णानिक त्भाठारा साल रहे हैं डेरा बाबानान क्रिपा की ज़ुरत पड़ेगी आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय ठीक करने के लिए तो अभी जो राजस्तान में भारत जुड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी कि क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे मैं मैं आऊंगा जी जो हमारे पहले परवारी रहे हैं उनसे बात करूंगा जो जहांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलिए सुगिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बधाईल है और राजस्तान के नए प्रभारी सुग जिंदर सिंग रंधावा जी मेरे साथ फोन लाइन पर हैं सुग जिंदर जी स्वागा ते आपका अलिईसेडिम राजस्तान पर तर चैनक्यों जी,. राजस्तान शोड़कर अपने गाउँं sentiment पड़ा था तो इसका मतलब मैं राजस्तान के लिए नयाद नहीं हूं क्योंकि मेरे केरेंट फादर राजस्तान में ही रही है. तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें, देखी रहें? देखो राजस्थान के कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है सदकार मिलना चाहिए उन सभी को दिया जएका और हार लीडर मेरे लिए मिरा भाई है हर आद्म की सुनी जाए Suzuki ऐसा नहीं होगा kung किस क्रोप के इसाथ हूं कहां हूं मेरा एक ही कार्गट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूं और कॉंगरस की सरकारत भारा हूं मैं कॉंग्रेसी सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रहे थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं उन्होंने का नहीं, आपने कहा था कि नहीं, आप कॉंग्रेसी से बात कर रहा है। और मेरे फादर भी प्रेजेंटर रहे हैं, मेरे फादर पर्भारी भी रहती रहे हैं, और इंडलिय काॉंग्रेस कमेटی के, इसलिए मेरे फूर मेरे दिल में कांगरेस है, अग। लीडर को एगो छोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी की जो है पीशे नहीं जाती अगर एगो इस्ते के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में यह अपनी एगो अपना जे मैं बड़ा हूं मैं छोटा हूं वो बाते छोड़ कर क लिए पर्वारी हैं मैंने से मिलूंगा और जो लेडरे हैं के मीटिंग करेंगे और कांगरस को मजबूत करेंगे अशी कोई बात निया राजस्तान जी मुझे बात बताए कि आप यह जो दो नाम राजस्तान से सबसे जादा सामने रहते हैं उन से आप आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से यह सिर्फ एक कांगरसी के तौर पर उन से भी बहुत पराना रिलेशन हैं और आज नहीं यह हमारे जब में टूट में डौजन सेवन्टीन की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इंचार्ज थे हां तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिली लेशन है जो रजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आए थे उनके रमा ज जानते हैं के संत्रोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यारता बिल्कुल बिल्कुल यह कॉंगरस एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंगरस का नुक्सान नहीं करेंगे यह एक ऐसा प्रभारी भी रा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुग्जंदर जी यह लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर या कर दमाग से नहीं हूं मैं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूं जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जूरत पड़ेगी तो आप कडाई को भी अपनाएंगे निक कराड़ जो प्रक इस ट्रिक्ट तो पार्टी लाने के लिए चाहे कोशा इचाना नहीं है जा कोई घर चलाना है कोई फेमडी की पात है स्क्रिक्ट तो होना पड़ेगा अर्थी कि हमने खड़े होते देखा आप अब आम आप और स तो ऐसी बात नहीं है, जो दिल से कॉंगर्स के बात करेंगे, कॉंगर्स को आगे लिका जाएंगे और कंगर्स को पुझने राजस्ताम में मजबूत होगी. तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ में पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है उन आदमियों के लिए चैलेंज होता है, जो कॉंग्रिस के पदाशी ही है, उनके लिए कोई चैलेंज नी पार्टी. आपके तो ब्लेड में कॉंग्रिस है, आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है, तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए, कि लोग खुल कर बोल रहा है. तो आप समझाएंगे कैसे, अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है, वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है, नाम ही नहीं सामने आ रहा है. देखे, देखे, टाइम तो लगाना पड़ेगा, मेरे को भी लगाना पड़ेगा, और देखना पड़ेगा, करेंगे, देखे, वाई गुरू करेगा, किरपा करेगा, मैं भी वहाँ से हूँ, यहां से कुर्णानिक साहब 18 साल रहे हैं, डेरा बाबा बाबा नानिक से कृता आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं को पूरा समय प्रीक करने के लिए तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे जो हमारे पहले प्रवारी रहें उनसे बात करूँगा जो जहांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलिए सुगजिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बातचीत होगी आप तो इलेक्शन सब्सक्राइब जी घाय मिलेंगे मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंगे चलिए सुग जिंदर जी बहुत शुक्रिया आपका एक कल राजू का मर्डर और उल्टेस्तान के नए प्रभारी सुक्जिंदर सिंग रंधावा जी मेरे साथ फोन लाइन पर रहें जुआगा ते आपका न्यूस एटिन राजस्थान पर तेंक जी हां जिए का राजस्तान आना जाना होता रहेगा बदा ही ले सबसे पहले मेरे ग्रेंड फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे ग्रेंड फादर राजस्तान में ही रही है तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रस से जूरी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्तान की कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंकि मेरी थर्ड जनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंग्रस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए हम वह उन सबही को दिया जैगा हर लिडिर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आन मी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वह बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रफ के साथ हूं कIGHT हूं मेरा एक ही टॉर्ड हो समय पहले की बात है कि क्या हम future CM से बात कर रहे है तो उन्होंने का नहीं आपने कहा था कि नहीं आप Congress से बात कर रहे हैं में सुकजिंदर जी देखे यहां राजस्थान में जो स्थिती हैं सितिया आप भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे तो देखे अगर एगो फिर पार्टी की बात करें तो फिर कभी पार्टी की पीशे नहीं जाती अगर एगो इस्ते के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नक्सान होता है मेरे खाल में ये अपनी एगो अपना ये मैं बड़ा हूँ मैं चोटा हूँ वो बाते छोड़ कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कॉंगर्स के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेड़ रहा हैं उनके मीटिंग करेंगे और कॉंगर्स को मजबूत करेंगे ऐसी कोई बात नहीं है आप जो नाम राजस्तान से सबसे जादा सामने रहते हैं उन से आपके परसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉंगरेसी के तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए गैलोड साब जब जो तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं यह हमारे जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इंचार्ज थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिली लेशन है तो रिजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे उनके रिजमा जी है उनके मेसेज उनके मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिलकुल भी यह कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे यह एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूं तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं यह मैं अपने अब तक के personal experience से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुग्जंदर जी यह लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं के बिना सम bench 관े का कट देखे हैं है मैं पाउका पार्टी का दमाग से नहीं हूं मैं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूं जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड होती है जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सथकार बना रही गा मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिस्प्लन लाने के लिए चाहे कोमेंट चलानी है जा कोई घर चलाना है कोई फैमली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तो इस चली हमने खड़े होते दिखा है आप अमरेंदर सिंग के खिलाफ जब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ मैं सबसे बड़ा कामरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था जब मैं रिगर्ट में मैंने उनको रूर्जिंग कर दिया था कि जिलो आपकी उठाओ मैंनी आपका मैंने सुरहूंगा, तो ऐसी बार नहीं है जो दिल से कॉंग्रस बात करेंगे, कॉंग्रस को आगे लिखा जाएंगे, और कॉंग्रस बजास्ताम में मजबूत खोगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो आर भी चीज ow को लगता है पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से आगर दूसरी पार्टी में आजाए उन आदमें के लिए चैलेंज होता है जो जो कॉंग्रिस के पदाशी ही है उनके लिए कोई चैलेंज दी पार्टी ने लेकिन देखिए चुकि कॉंग्रिस आपके तो ब्लड में कॉंग्रिस है आप जानते हैं कि तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है देखे देखे टाइम तो लगाना पढ़ेगा मेरे को भी पداपेगा आप देखना पड़ेगा और देखना पड़ेगा करेंगे देखे वाई करुडू करेगा क्रिपा करेगा मैं भी वह से हूं यहां से कुर्भ Knandik साब 18 साल रहे हैं तो अभी जो राजस्तान में भारे जो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे मैं मैं आऊंगा जी मैं जो हमारे पहले परवारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जहांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलिए सुझेंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ा राजस्तान के नए प्रभारी सुखजिंदर सिंग रंधावा जी मेरे साथ फोन लाइन पर हैं सुखजिंदर जी स्वागत है आपका न्यूस एटिंग राजस्तान पर अब तो आपका राजस्तान आना जाना होता रहेगा बदा ही ले सबसे पहले मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फादर राजस्तान में ही रही है तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो राजस्तान की कॉंग्रेस के बारे में कॉंगर्स पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंगर्स है जो कॉंगर्स का वर्कर है जो कॉंगर्स की बैक पून है क्योंके मेरी थर्ड जनेशन कॉंगर्स में है सौ साल से मेरा परवार कांगरस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कांगरस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रूप के साथ हूँ, कहाँ हूँ, मेरा एक ही टार्गट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूँ और कॉंग्रस की सरकार तबारा हुए कॉंग्रेसीं सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रही थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सी एम से बात कर रहे हैं तो उन्होंने कहा आपने कहा था कि नहीं आप कॉंग् मैंने बिलकुल मैं कॉंगरसी और मेरे फादर भी PCC प्रेजेंट रहे हैं मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं पॉल इंडिया कॉंगरस की मेटी के इसलिए मेरे खून में कॉंगरस है मेरे दिल में कॉंगरस है मेरे दिमार सुखिंदर जी देखिए यहां राजस्थान मे भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे तो देखे अगर अगर एगो शोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी की जो है पीशे नहीं जाती अगर एगो इस्ते के हैं हम तो फिर पार्टी का नुकसान होता है मेरे खाल में ये अपनी एगो अपना जे के मैं बड़ा हूँ मैं चोटा हूँ वो बाते छोड़ कर कॉंग्रेस की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी, कॉंगर्स को कभी, कॉंगर्स का वरकर नहीं हराता है, जब भी हराता है, कॉंगर्स को लोग नहीं हराते है, जब भी कोई हराता है, कॉंगर्स के लीडर ही एक दूसरे की टांग खीच कर उसको बस वही तो स्थिती राजस्थान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कांगर्स के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और कांगर्स को मजबूत करेंगे यह कोई बात नहीं है जिन्मा जी मुझे बात बताए कि आप जो दो नाम राजस्थान से सबसे ज़्यादा सामने रहते हैं उनसे आपके पसनल रिलेशन्स हैं पहले से यह सिर्फ एक कांगर्स के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए नए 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 देखे गैलोड साब जब जूट कांगर्स में थे तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इन चार्ज थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फेमिलेशन है तो रिजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे उनके रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं कि संत्रोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल भी यह कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूं तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपिरियंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बादचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुगजंदर जी यह लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने यह कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर या आरोप लगे कि वो किसी एक अबर्स पार्टी का वर्कर दमाग से नहीं हूं मैं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूं जो दमाग से कलाएगा वो को अस वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं हम जो दिल से बाद करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हम ऐसे और ऐसे चुलाबा अगर चालाना है, फिमली की बात है, यह स्ट्रिक्त तो होना पड़ेगा. आपको तुष्टली हमने खड़े होते दिखा है, में मरेंदर सिंह कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे? आपने दिक्के, मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ, मैं सबसे बड़ा का अमरेंदर सिंग का supporter भी था जब मैंने देखा कि मरिंदर सीन Congress का नफसान कर रहा है सब से पहले मैंने उनके cabinet में मैंने उनको resign कर दिया था कि जी लो आपनी उठाओ मैंनी आपका Minister रहाऊंगा तो ऐसी बार नहीं है जो दिल से Congress के बात करेंगे गे कांगर्स को आगे लिका जाएंगे और कांगर्स को पुझ में राजस्ताम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ें पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में दूसरी पार्टी से आगर दूसरी पार्टी में आजए उन आदमें के लिए चैलेंज होता जो कांगर्स के पदाशी हैं उनके लिए कोई चैलेंज दी पार्टी आपके तो ब्लेड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पे पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहा है तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है देखे देखे टाइम तो लगाना पड़ेगा मेरे को भी देखना पड़ेगा और देखना पड़ेगा करेंगे देखे वाई गुरू करेगा करेगा मैं भी वहां से हूँ जहां से कुरुनानिक साहब 18 साल रहे हैं डेरबा बाबा नानिक से करतारपुर साहब वहीं कॉरीडर है और गुरुनानिक साहब की किरपा से हम परेंगे यह पर राजस्थान में जिस तरह के अलात हैं बहुत जादा की ज़रुनानिक साहब की लिए आपको बहुत कम समय नहीं तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे जो हमारे पहले परबारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त हैं और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलि सुग्जिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाई लें और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बातचीत हो कि अब तो इलेक्शन से मिलेंगे मिलेंगे हर रोज मिलेंगे जब रहेंगे चलि सुग्जिंदर जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका कल राजु का मर्डर राजस्थान के नए प्रभारी सुग्जिंदर सिंग रंधावा जी मेरे साथ फोन लाइन पर है सुग्जिंदर जी स्वागत है आपका न्यूस 18 राजस्थान पर अब तो आपका राजस्थान आना जाना होता रहेगा बढ़ा ही लें सबसे पहले मैं नया नहीं हूँ मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नया नहीं हूँ क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो दाजस्थान के कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो कॉंग्रस की बैक पून है क्योंके मेरी थर्ड जिनेशन कॉंग्रस में है सौ साल से मेरा परवार कॉंग्रस में है पहल सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस के साथ हूं कहा हूं मेरा एक ही टार्गट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूं और सुखजंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रही थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहें तो उन्होंने कहा था कि आप कॉंग्रेसी से बात कर रहे हैं हाँ बिलकुल मैंने विलकुल मैं कॉंगर्स ही और मेरे फादर भी PCC प्रेसिजेंट रहे हैं मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं All India Congress Committee के इसलिगे मेरे हूं में कॉंगर्स है, मेरे दिल में में कॉंगर्स है । लिकान शुक्जेंदर जी चुटोडे, तो पाइटी की बात करे तो फिर कभी पाइटी की जो है पे… पीशे नहीं जाती अगर है तो फिर फिर पाइटी का नखसान होता है, मेरे खाल में, यह अपने ए-गो अपना, ज्य all individ कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वर्कर नहीं हराता जब भी हराता है कॉंगर्स को लोग नहीं हराते जब भी कोई हराता है कॉंगर्स के लीडर ही एक दूसरे की टांग खीच कर उसको बस वही तो राजिस्थान उसने होी है तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जह Allan है वही चैनल देखिए एसी बात नहीं है हम काउग्रस के लिए कठT काम करेंगे है और जो पहले बरवारी हैं मैं उनसे भी मिलूंगा और जो लेड़े हैं के मीटिंग करेंगे और कांगरस को मजबूत करेंगे अशी कोई बात नहीं है राजस्तान जी मुझे बात बताए कि आप जो दो नाम राजस्तान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं उन से आप आपके पसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कांगरस के तौर पर उन से जान पहचान है और आज नहीं जिए यह हमारे जब में टूट में टूट में टौजन्ट सेविंटीन की एलेक्शन हुई तो यह हमारे इंचार्ज थे हां तो इनके साथ ही मेरा बहुत फैमिलेशन है जो और जेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे हम उनके रमा जी हैं उनक मेंसेज, उनके मेरे मदर की, मेरे फादर, मुझे सबी हम, रिजेश पाइलेट जी, लोग जानते हैं कि संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्याद था. बिल्कुल. ये कॉंगरस एक परवार के रूप में चलती है. ये पीडी दर पीडी जो हम चल रह प्रभारी भी राजस्थान को मिला है, जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ, तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा, क्योंकि आप किसान है. ये, मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपिरियंस से बता रहा हूँ, मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बाचीत में भी. मैं आपसे एक सवाल सुगजंदर जी ये लेना चाहता हूँ कि देखिए, इससे पहले जो दो प्रभारी रहना, अजय माकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूँ, और उससे पहले जो प्रभारी थे, उन पर या आरोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं, इसलिए उनको हटाया किया. अब एक न्यूटरल परस्नेलिटी आई है, जो दोनों को जानती है, लेकिन वो ऐसी परस्नेलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है, तो वो बोल भी देती है, बिना जिचके, बिना सामने वाले का कट देखिए ने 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 पाटी कॉंगर्स पाटी का वरकर दमाग से नहीं हो, मैं दिल से पाटी को चलाना चाहता हूं, जो दमाग से चलाएगा, वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं, जो दिल से बात करेगा, उसका सभी के लिए प्यार और सथकार बना रहे हैं, मैं तो ऐसे अगर कड़ाई की जुरूद पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिस्प्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है जा कोई घर चलाना है कोई फैमली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तुछिवी हमने खड़े होते देखा है आप अमरंदर सिंग के खिलाफ जब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं मैं पार्टी के लिए बोलता हूँ मैं सबसे बड़ा क्या माने अ मृन्दर सिंह का स्पोर्टर भी था जब मैंने दे आगे लिका जाएंगे और कॉंगर्स के पिंज में गाजस्ताम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ में पता चैलेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है उन आदमियों के लिए चैलेंज होता है, जो कॉंग्रस के पदाशी है, उनके लिए कोई चैलेंज दी पार्टी. आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीज है रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहा है तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है देखे ताइम तो लगाना पढ़ेगा मेरे को भी और देखना पढ़ेगा करेंगे देखे तुआ हम करेगा करेंगे राजस्तान में जिस तरह के आलाथने बहुत ज्यादा करिपा की ज़रूरत बड़ेगे पिसकोल कोई नहीं है, बिल्कुल ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, पंजाब में बहुत थे, तो ऐसे आते हैं, अगर चैलिज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे? लेकिं 2023 के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है, नहीं कोई पूरा समय है, ठीक करने के लिए तो यह नितास्तिम में ठीक हो जाता है, कोई ऐसी बात नहीं है, तो अभी जो राजस्तान में भारत जुड़ो यात्रा चल रही है, राहूल गांधी की, क्या हम यह एक्सप सुखजिंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बधाईल है और बहुत बहुत शुक्री अपना समय निकालने के लिए, आगे भी आपसे कई बार बातचीत होगी, अब तो इलेक्शन से नहीं है, मिलेंगे, हर रोज मिलेंगे, जब रहेंगे, चली है, सुखजिंदर जी, मैं निया नहीं हूँ, मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था, तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए निया नहीं हूँ, क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर र रही है, तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी ख़बने तो आप वैसे भी सुनी रहे हैं, देखी रहे हैं? उसको, उसका जो मिलना चाहिए, जो सद्कार मिलना चाहिए, भू उन सबी को दिया जएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी, ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस क्रुप के साथ हूं कहा हूं मेरा एक ही टार्गट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूं और कॉंग्रस की सरकार तबारा हूं मैं कॉंग्रेशर, जी मैंने बताया हमारे रपोर्टर से मेरी बात-जीत हो रही थी, कि आपın-गgensे मेरे ऐक बार मीडिया ने पूछा था आपकी कुछ समय पहले की बात कि क्या हम फूर प्याला के से बात-खर नही께, ऐन्हीं आपको है। मैं कॉंगरसी और यहाँ राजस्थान में जो enthusiती और उस में आप भी एक सैन्टर नेम थे हाँ देखिए अगर ego डिटर को ego छोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी की जो है पीशे नहीं जाती अगर ego ills टेक है हम तो फिर फिर पार्टी का नुकसान होता है मेरे खाल में यह अपनी اego अपना जे मैं बड़ा हूं मैं ठोटा हूँ वो बाते छोड़कर की बात करनी चाहिए तो कॉंगरस कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगरस को कभी कॉंगरस का वर्कर नहीं इहराता जब भी हरता है कॉंगरस को लोग नहीं इहराता है झो पो जब भी कॉई हराता है तो leftover के Leader एक दूसरे की टांग खीज कर उसको बस वही तो इस्तिती राजस्तान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कांगरस के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो लेडर हैं उनके मीटिंग करेंगे और कांगरस को मजबूत करेंगे ऐसी कोई बात नहीं है आप जो नाम राजस्तान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं उन से आपके पर्सनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉंगरेसी के तौर पर उन से जान पहचान जितनी होनी चाहिए नहीं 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 देखे गेलोड साब जब जूर कॉंगरेस में थे तो मेरे फादर उस टाइम प्रेजिडेंट थे हैं अचा हाँ हाँ तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिलेशन है जो रिजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे उनके जमा जी हैं उनके मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितन रहे हैं हम कभी कॉंगर्स का नुक्सान नहीं करेंगे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूं तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं यह मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरियंस से बता रहा और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहा है इसलिए उनको हटाया किया अब एक नीट्रल परसनलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परसनलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी दे दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूं जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जूरुत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी की अपनाएंगे उनिक राड़ जो अजो तो कि पार्टी घिसिप्लन लाने के लिए चाहि कॉमेंट चलाने है जहां कोई घर चलाना है, कोई फैमिली की बात है, स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा. आपको तुस चुली हमने खड़े होते दिखा है, अमरेंदर सिंग के खिलाब जब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे. आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको? अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ेंगे पता चैलेंगी, लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है? उन आदमेंगे लिए चैलेंज होता है, जो कॉंगरस के पदाशी ही है, उनके लिए कोई चैलेंज दी पार्टी. लेकिन देखिये, चुकि कॉंगरस, आपके तो ब्लड में कॉंगरस है, आप जानते हैं कि कई चीज़ों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है, तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिदी पे पहुँच गए, कि ल अंदास कर रहा कि भाई सारी पोस्टे भरतें लेकिन पोस्टों पर कोई आखर बैड़ ही नाहीं नहीं सामने आ रहे हैं, देखे, टाइम तो कोई हलाप नहीं है, हलाप बिल्कुर ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, पंजाब में बहुत थे, तो ऐसे आते हैं, अगर चैलेजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे? लेकिन 2023 के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है? नहीं कोई पूरा समय है, ठीक करने के लिए तो यह नितास्टिम में ठीक हो जाता है, कोई ऐसे बात नहीं है, तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, राहूल गांधी की, क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे, उससे राजस्तान के नए प्रभारी सुखजिंदर सिंग रंधावाजी मेरे साथ फोन लाइन पर है, सुखजिंदर जी स्वागत है आपका न्यू सेटीन राजस्तान पर, अब तो आपका राजस्तान आना जाना होता रहेगा, बदा ही ले सबसे पहले, तैंक्यू मेर्बानी, मै मैं नया नहीं हूँ, मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था, तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए नया नहीं हूँ, क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर रही हैं. तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जोड़ी सारी ख़बने तो आप वैसे भी सुनी रहें, देखी रहें? देखो दाजेस्थान के कॉंगरस के बारे में इपनक पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंगरस है जो कॉंगरस का वरकर है जो कॉंगरस की बेक पून है क्योंके मेरी थर्ड जनेशन कांगरस में है सौ साल से मेरा परवार कांगरस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कांगरस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर leader मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मेरे मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस ग्रफ के साथ हूँ, कहां हूँ, मेरा एक ही target होगा कि मैं Congress हूँ, और Congress की सुभकार तबरारा है अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रहे थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम future CM से बात कर रहे तो उन्होंने का नहीं आपने कहा था कि नहीं आप कॉंग्रेसी से बात कर रहे हैं बिलकुल मैंने बिलकुल मैं कॉंग्रेसी और मेरे फादर भी PCC प्रेजिजेंट रहे हैं मेरे फादर परभारी भी रहती रहे हैं पॉल इंडिया कॉंगर्स कमेटी के इसलिए मेरे खून में कॉंगर्स है मेरे दि के अगर अगर ego छोड़े तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी ऑन कि जो है पीशे नहीं जाएती अगर ego इसते के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुखसान होता है मेरे कहाल में अपनी ego अपना जे मैं बड़ा हूँ मैं छोटा हूँ वो बाते छोड़ कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वर्कर नहीं हराता जब भी हराता है तो कॉंगर्स को लोग नहीं हराते हैं, जब भी कोई हराता है, कॉंगर्स के लीडर ये एक दूसरे की टांग खीच कर उसको गिर देए. बस वही तो इस्थिती राजस्थान में बनी हुई है, तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा. अब और लोग अदेखे, देखे, एसी बात नहीं है, हम कॉंगर्स के लिए कठे काम करेंगे, और जो पहले बरबारी हैं, गज्स। अब आपके पसनल रिलेशन्स हैं पहले से, या सिर्फ एक कॉंगर्स की तोर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए है? नहीं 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 देखे गैलोड साब जब जूट कांगरस में थे तो मेरे फादर उस टाइम प्रेजिडेंट थे मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज नहीं यह हमारे जब में 2017 की एलेक्शन हुई हुई तो ऩह हमारे इन चाल थे हाँ तो इनके साथ भी मेरा बहुत फेमिले रेशन है रिजेश पाइलिट थे हुई जो मेरी शादी कितना प्यारता बिल्कुल यह कॉंग्रस एक परवार के रूप में चलती है यह पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कॉंग्रस का नुक्सान नहीं करेंगे यह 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 एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो यह कहेगा कि मैं किसान हूं तो उसको लोग मैं आपसे एक सवाल सुगजंदर जी यह लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजयमाकन जी ने यह कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया किया अब एक नीटरल परसनेलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परसनेलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाले का कट देखे तो चिके मैं के मैं का पार्टी का का वर्कर दमाग से नहीं हूं मैं दिल से पार्टी को चलना हो जो दमाग से चलाएगा वो उसके वेस्टестоं होते हैं लेकि जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सतकार बना रहِए रहे है मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी दिसिप्लन लाने के लिए चाहे कॉमेंट चलानी है जा कोई घर चलाना है कोई फैमली की बात है स्ट्रिक्ट तो होना पड़ेगा आपको तुस्ट्रिक हमने खड़े होते देखा है आप अमरेंदर सिंग के खिलाब कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे आप ने देखे मैं पार्टी के लिए बोलता हूं मैं सबसे बड़ा का मरेंदर सिंग का स्पोर्टर भी था जब मैंने से कांगर्स के बात करेंगे कांगर्स को आगे लिका जाएंगे और कांगर्स को पुछ ने गाजसाम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहाँ से यहाँ पर आने के बाद तो और भी चीज़ेंगी लेकिन महां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है ने चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता है जो निया पॉलिटक्स में हो चैलेंज उसको लगता है जो इसने पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से आकर दूसरी पार्टी में आजाए उन आदमें के नजर अंदास करती है तो वह नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पर पहुंच गए कि लोग खुद कर बोल रहा है परभारी होते हैं अगर वह इंपार्शल होकर पार्शेलिटी नहीं करेगा तो वह सबी के साथ एक चैसा चरेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वह चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे भर हैं लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है देखे देरबा बाबा नानक से करतारपुर साथ वहीं कारीडर है और गुर्णानक साहब की किरपा से हम पर राजस्तान में जिस तरह के अलात हैं बहुत ज्यादा की ज़रुपा की ज़रुद पढ़ेगी तो कोई नहीं है अलात बिलकुल ठीक हैं ऐसी कोई बात नहीं है पंजाब हमें बहुत थे तो ऐसे आते हैं अगर चैलिज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगी दोज़ए तेईस के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है नहीं कोई पूरा समय है ठीक करने के लिए तो यह नितास्तिन में ठीक हो जाता है कोई आसी बात नहीं है तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे मैं मैं आऊंगा जो हमारे पहले परबारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त है और सभी से बाठ करकी एक कादी दिन में आऊंगा चली सुड़ेंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे आपसे कई बार बाचीत होगी अब तो इलेक्शन सब्सक्राइब होग बता ही ले सबसे पहले मैं निया नहीं हूँ मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और नाइंटिन कॉंटी वान में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए निया नह क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर डाजस्तान में ही रही है तो हलिया राजस्तान की क Κॉंगरस से जूड़ी सारी खबने तो आप वैसे भी सुनी रहे देख ही रहे क्योंके मेरी थर्ड जिनेशन कॉंगर्स में है सौ साल से मेरा परवार कॉंगर्स में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कॉंगर्स का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सद्कार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा और हर लीडर मेरे लिए वो मेरा भाई है और हर आदमी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं होगा कि मैं मेरे में वो बात नहीं रहेगी कि मैं किस गुरुप के साथ हूं कहां हूं मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूं और कॉंग्रस की सरकार्त बारा मैं कॉंग्रसी ह से बात कर रहा है तो उन्होंने कहा था कि नहीं आप कॉंघavyसी से बात कर रहा है diplomimana केल और मेरे फादर भी पेसी सी प्रेजिएंट रहे हैं मेरे फादर पर्भारी भी रहती रहे हैं तो धिल्मेरे कोंग्रस् 1 मेरे दिल कि अगर अगर एगो शोड़ दे तो पार्टी की बात करे तो फिर कभी पार्टी की में जो है पीशे नहीं जाती अगर एगो इस्ते के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में यह अपनी एगो अपना जे मैं बड़ा हूं मैं चोटा हूं वो बाते छो कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वरकर नहीं हराता जब भी हराता है तो कॉंगर्स को लोग नहीं हराते जब भी कोई हराता है तो कॉंगर्स के लीडर ही एक दूसरे की टांग हीच कर उसको बस वही त के मीटिंग करेंगे और कांगरस को मजबूत करेंगे यह कोई बात नहीं है यह जिन्माइजी मुझे बात बताए क्या आप जो दो नाम राजस्तान से सबसे ज्यादा सामने रहते हैं उन से आपके परस्नल रिलेशन्स हैं पहले से यह सिर्फ एक कॉंगरस के तोर पर उससे ज जब में 2017 की एलेक्शन हुई तो ये हमारे इंचार्ज थे तो इनके साथ भी मेरा बहुत फैमिली लेशन है जो रजेश पाइलेट थे जो मेरी शादी में भी आये थे उनके जमा जी है उनके मेसेज उनके मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सबी हम रजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिल्कुल बिल्कुल ये कांग्रस एक परवार के रूप में चलती है ये पीडी दर पीडी जो हम चल रहे हैं हम कभी कांग्रस का नुकसान नहीं करेंगे ये ये हमरे एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान है ये मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपीरेंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आपकी बातचीत में भी मैं आपसे एक सवाल सुगजंदर जी ये लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजयमाकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर या रोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहा है इसलिए उनको हटाया किया अब एक न्यूटरल परस्नेलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परस्नेलिटी है कि अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो बोल भी देती है बिना जिचके बिना सामने वाले का कट देखें कॉर्ट का वर्कर दमाग से नहीं हूं मैं दिल से पार्टी को चलाना चाहता हूं जो दमाग से चलाएगा वो उसके इंटरेस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरुद लाने के लिए चाहे कामिट चलाना ही है, जहां कोई घर चलाना है, फेम ली की बात है, हुट एम निन खड़े लिखा. और तुम आपको कि कोई कुछ बहु कर नहीं सकता था तब आप बोलते थे? आप नहीं, पे मैं पर्टी के लिए बोलता हूं, मैं सबसे बड़ा कही है, इसरी बात नहीं है, जो दिल से कॉंघर के बात करेंगे, कॉंघरस को आगे लिकर जाएंगे और कांघरस के पुछ समें मुझबूत होगी. तो क्या अभी अब जाते है यहां फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ में पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है ने चैलेंज मेरे को तो कोई नहीं लगता है जो निया पॉल्टक्स में हो चैलेंज उसको लगता है जो इसमें पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से आकर दूसरी पार्टी में आजाए उन आदमें के लिए चैलेंज होता है जो जो कॉंग्रिस के पदाशी ही है उनके लिए कोई चैलेंज दी पार्टी आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पर पहुँच गए कि लोग खुल कर बोल रहा है तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बरें लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठी नहीं रहा है नाम ही नहीं सामने आ रहा है करेंगे तो करेदेकर करेंगे कंगे करेगा करेगा हुँआ कर राजस्तान में जो तरह का रहा है कि भूई कोई फहाला नहीं है एस बिलकूर थीक है ऐसी कोई बात नहीं नियुदां में बहुत थे तो ऐसे आते हैं तो अगर चैलिज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे लिगे दोज़ए तेरीस के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है तो अभी जो राजस्तान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है राहूल गांधी की क्या हम यह एक्सपेक्ट करें कि आप राजस्तान आएंगे उससे जुड़ेंगे जो हमारे पहले प्रभारी रहे हैं उनसे बात करूँगा जो जांके चीमनिस्त है और सभी से बात करकी एक आदे दिन में आऊँगा चलिए सुगजंदर जी एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाई लें और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए आगे भी आपसे कई बार बाचीत हो कि अब तो इलेक्शन से निकालने के लिए मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नियाद नहीं हूँ क्योंकि मेरे क्रेंट फाजर राजस्थान में ही रही है तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें देखी रहें देखो दाजस्थान के कॉंग्रस के बारे में कॉंग्रस पहले भी बहुत मजबूत रही है और जो प्राणी कॉंग्रस है जो कॉंग्रस का वर्कर है जो गांग्रस की बैक्पॉन है क्योंके मेरी थर्ड जिनेशन कांगरस में है सौ साल से मेरा परवार कांगरस में है पहला मेरा सबसे काम होगा कि जो कांगरस का वर्कर है उसको उसका जो मिलना चाहिए जो सदकार मिलना चाहिए वो उन सबी को दिया जाएगा हर लीडर मेरे लिए वह मेरा भाई है और हर आज्मी की सुनी जाएगी ऐसा नहीं ऊगा के मैं किस करोफ किस के साथ हूँ कहां हूँ मेरा एक ही टारगट होगा कि मैं कונगरस की सरकार जबारा कुनली को मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मैरी बातजीत हो रही। कि आप से एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ सामय पहले की बात है कि की हम future cm से बात कर रहे हैं तो उन्होंने कहा था कि नहींewupa आप Congress P.C.C. से बात कर रहे हैं वाहा बिलकुल मैं कॉंगरसी और यहां राजस्थान में जो इस्थिती है उस तरह की इस्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रेस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हां तो देखे अगर अगर यगो खोड़े तो पार्टी की बात करें तो फिर कभी पार्टी की जो है पीशर नी जाती अगर इगो है के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुक्सान होता है मेरे खाल में ये अपनी एगो अपना ये मैं बड़ा हूँ मैं चोटा हूँ वो बाते छोड़ कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी कॉंगर्स को कभी कॉंगर्स का वरकर नहीं हरा जब भी कोई हराता है कॉंगर्स के लीडर ये एक दूसरे की टांग खीच कर उसको वही तो इस्तिती राजस्थान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कॉंगर्स के लिए कठे काम करेंगे और जो प के पसनल रिलेशन्स हैं पहले से या सिर्फ एक कॉंगर्स के तौर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए है नए ने ने डेके गैलोड साब जब जूट कांगर्स में थे तो मेरे फादर उस टाइम पी सिसी प्रेजिडेंट थे अचा हाँ हाँ मेरा इनके साथ भी बह पाइलेट थे तो मेरी शादी में भी आए थे उनकी र्दमा जी है उनके मेसेज उनके मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सभी हम रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं कि संतोक सिंग्रंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यार था बिल्कुल बेगर्स एक एक ऐसा प्रभारी भी राजस्थान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ तो उसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान है ये मैं अपने अब तक के परसनल एक्सपिरियंस से बता रहा हूं मैंने देखा है आप में वो किसानी वाला अंश आ लेना चाहता हूं कि देखिए इससे पहले जो दो प्रभारी रहना अजय माकन जी ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर या आरोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया गया अब एक न्यूट्र वो उसके वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सतकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जूरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई का को भी अपनाएंगे निक राड जो दिखे स्ट्रिक्ट तो पार्ट मैं तो ऐसी बात नहीं है जो दिल से कॉंगर के बात करेंगे. कॉंगरस को आगे लिकाज़ाएंगे. और कॉंगर्स के पुरिंस ने गाजस्ताम में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ में पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है ने चैलेंज मेरे को तो कोई ने लगता क्योंकि चैलेंज वह सादमी को लगता है जो निया पॉल्टक्स में हो चैलेंज उसको लगता है जो इसमें के पहली बात किसी पार्टी का दूस्री पार्टी से आकर दूस्री पार्टी में आ जाए उन आदमें के लिए चैल latch होता जो कॉंग्रस के पढ़ािशी हैं उनके लिए कोई चैल जी पार्टी ने लेकिन देखिए छोकी कॉंग्रस आपके तो ब्लड में कॉंग्रेस है, आप जानते हैं कि कई चीजों को पार्टी सोच समझ कर भी नजर अंदास करती है, तो वो नजर अंदास करने का नतीजा यह रहा कि राजस्तान में आज इस इस इस्तिती पे पहुंच गए, कि लोग खुल कर बोल रहा है, जो परभारी हो होते हैं, अगर वो इंपार्शल होकर, पार्श्यलिटी नहीं करेगा, तो वो सभी के साथ एक चैसा चरेगा, तो कोई प्राउल्म नहीं आएगी, तो आप समझाएंगे कैसे, अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारी करता है, वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई मैं भी वहां से हूँ, जहां से कुर्णानिक साहब बठारा साल रहे हैं, डेरबा बाबा नानिक से करतारपुर साहब वहीं कोरीडर है, और गुर्णानिक साहब की किरपा से हम प्रेंगे, पर राजस्तान में जिस तरह का आलात हैं, बहुत ज्यादा करिपा की ज़रुत आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहे हैं? मिलने के लिए, आगे भी आपसे कई बार बातचीत होगी, अब तो इलेक्शन से होगी है, मिलेंगे, मिलेंगे, हर रोज मिलेंगे, जब रहेंगे, चलिए, सुगजिंदर जी, बहुत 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 शुक्रिया, आपका कल राजु का मर्डर राजस्थान के नए प्रभारी सुगजिंदर सिंग रंधावा जी मेरे साथ फोन लाइन पर है, सुगजिंदर जी स्वागा थे आपका न्यूस 18 राजस्थान पर, अब तो आपका राजस्थान आना जाना होता रहेगा, बदा ही लें सबसे पहले, मैं नया नहीं हूँ, मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्थान शोड़कर अपने गाउं पंजाम आना पड़ा था, तो इसके मतलब मैं राजस्थान के लिए नया नहीं हूँ, क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर रा तो हालिया राजस्थान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें, देखी रहें। है, उसको, उसका जो, मिलना चाहिए, जो सत्कार मिलना चाहिए, ह। हुँ, वो उन सबी को दिया जाएगा, हर लीडर, मेरे लिए वो मेरा भाई है, और हर आदमी की सुनी जाएगी, ऐसा नहीं होगा के मैं, मेरे में वो बाद नहीं रहेगी कि मैं किस गुरुप के साथ हूं, कहां हूं, मेरा एक ही टार्गेट होगा कि मैं कॉंग्रसी हूँ और कॉंग्रस की सरकार तबारा हूं मैं कॉंग्रसी सुखजिंदर जी अभी मैंने बताया हमारे रिपोर्टर से मेरी बात जीत हो रही थी कि आपसे एक बार मीडिया ने पूछा था भी कुछ समय पहले की बात है कि क्या हम फ्यूचर सीम से बात कर रहे हैं तो उन्होंने कहा था कि नहीं आप कॉंग्रसी से बात क स्थान में जो स्थिति हैं उस तरह की स्थितियां पंजाब में भी कॉंग्रस के लिए बनी थी और उसमें आप भी एक सेंटर नेम थे हां देखे अगर इगो छोड़ दे तो पार्टी की बात करें तो फिर कभी पार्टी की में जो है पीशे के हैं हम तो फिर फिर पार्टी का नुकसान होता है मेरे ख्याल में आपनी इगो अपना फीर मैं बढ़ा हूं मैं चोटा हूँ, वो बाते छोड़कर कॉंगर्स की बात करनी चाहिए, तो कॉंगर्स कभी पीशे नहीं जाएगी, कॉंगर्स को कभी, कॉंगर्स का वर्कर नहीं हराता, जब भी हराता है, कॉंगर्स को लोग नहीं हराते, जब भी कोई हराता है, कॉंगर्स के लीडर ही एक दूसरे की टांग खीच कर उसको बस वही तो इस्थती राजस्थान में बनी हुई है तो ये बड़ा चैलेंज ने हो जाएगा देखे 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 ऐसी बात नहीं है हम कांगर्स के लिए कठे काम करेंगे और जो पहले परबारी हैं मैं उनसे भी मिलूँगा और जो कांगर्स के तोर पर उनसे जान पहचान जितनी होनी चाहिए है नए ने ने देखे गेलोड साब जब जूद कांगर्स में थे तो मेरे फादर उस ताइम प्रेजिडेंट थे अचा हाँ हाँ मेरा इनके साथ भी बहुत पराना रिलेशन है और आज ने ये हमारे जब में भी आये थे उनके दमा जी है उनके मेंसेज उनके मेरे मदर की मेरे फादर मुझे सबी हम रिजेश पाइलेट जी लोग जानते हैं के संतोक सिंगरंदावा और रिजेश पाइलेट जी का कितना प्यासा बिलकुल ये कांगर्स एक परवार के रूप में चलती है ये पीडी प्रवारी जो हम चल रहे हैं हम कभी कांगर्स का नुकसान नहीं करेंगे ये एक ऐसा प्रभारी भी राजस्तान को मिला है जब वो ये कहेगा कि मैं किसान हूँ तो इसको लोगों को बिलीव करना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसान हैं ये मैं अपने अब तक के परसनल एक ने ये कहा कि अब मैं अनिच्छुक हूं और उससे पहले जो प्रभारी थे उन पर यारोप लगे कि वो किसी एक गुट के साथ हो रहे हैं इसलिए उनको हटाया किया अब एक नूट्रल परसनलिटी आई है जो दोनों को जानती है लेकिन वो ऐसी परसनलिटी है कि अगर उस के वेस्टेड इंटरस्ट होते हैं जो दिल से बात करेगा उसका सभी के लिए प्यार और सदकार बना रहे हैं मैं तो ऐसे चलूँगा अगर कड़ाई की जुरूत पड़ेगी तो आप कड़ाई को भी अपनाएंगे निक राड़ जो देखे स्ट्रिक्ट तो पार्टी डिस है कोई कुछ बोल नहीं सकता था तब आप बोलते थे लिए ने पार्टी के लिए बोलता हूँ मैं सबसे बड़ा कैठिकर हमरेंदर सििंग का सप्टर भी था जब मैंने देख है केमरेंदर सिंग का कंगर्स का निकान करा है सबसे पहले मैंने उनके Конечно में मैंने उनको रài में मजबूत होगी तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है आपको ऐसे अभी फिलाल वहां से यहां पर आने के बाद तो और भी चीज़ में पता चलेंगी लेकिन वहां से देखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या लगता है ने चैलेंज मेरे को तो कोई नही हो चैलेंज जो इसको लगता है जो इसमें पहली बात किसी पार्टी का दूसरी पार्टी से आगर दूसरी पार्टी में आजाए उन आदमें के लिए चैलेंज होता है जो जो कॉंग्रस के पदाशी ही है उनके लिए कोई चैलेंज दी पार्टी तो आप समझाएंगे कैसे अब जैसे ग्राउंड लेवल का जो कारे करता है वो चार साल से इंतजार ही कर रहा है कि भाई सारी पोस्टे बने लेकिन पोस्टों पर कोई आकर बैठ की नाम ही नहीं सामने आ रहे हैं और किरपा करेगा हैं मैं भी वहाँ से हूँ यहां से गुरु नानिक साहब 18 साल रहे हैं अजिर वहीं करीडोर हैं और गुरुनानिक साहब की करपा से हम करूंगे तन पर ज़िस तरह के हलात हैं बहुत ज्यादा की जुरुथा की जरुरत पढ़े ही एक हो कोई हलाद नहीं है, हलाद बिल्कुर ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, पंजाब में बहुत थे, तो ऐसे आते हैं, अगर चैलेज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे पॉर्टक्स कैसे चलेगे? लेकिं 2023 के लिए आपको बहुत कम समय नहीं मिल रहा है, नहीं कोई पूरा समय है, ठीक करने के लिए तो यह नितास दिन में ठीक हो जाता है, कोई ऐसी बात नहीं है, तो अभी जो राजस्थान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, राहूल गांधी की, क्या हम यह एक्सप सुखजिंदर जी, एक बार फिर आप मेरी तरफ से बढ़ाईल है, और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए, आगे भी आपसे कई बार बाचीत होगी, आप तो इलेक्शन से नहीं मिलेंगे, हर रोज मिलेंगे, जब रहेंगे, चलिए सुखजिंदर जी मैं निया नहीं हूँ, मेरे ग्रेंट फादर जो थे वो कोटा में हमारे पहले जमीन भी थी और 1921 में हमें फिर राजस्तान शोड़कर अपने गाउं पंजाब आना पड़ा था, तो इसके मतलब मैं राजस्तान के लिए निया नहीं हूँ, क्योंकि मेरे ग्रेंट फादर र तो हालिया राजस्तान की कॉंग्रेस से जुड़ी सारी खबरे तो आप वैसे भी सुनी रहें, देखी रहें